बहुत से बच्चों को ये दिक्कत आती है कि idioms और phrases पढ़ते तो बहुत हैं लेकिन कुछ ही time बाद भूल जाते हैं या दो options में confused हो जाते हैं आज की class पे आपका idioms का ये डर और confusion हमेशा के लिए दूर हो जाएगा क्योंकि हम बहुत ही interesting way में idiom पढ़ेंगे क्या आपने कभी notice किया है कि हिंदी के मुहावरे तो आप कभी नहीं बूलते और ना ही कोई confusion होता जैसे बोला जाए कि दाल में कुछ काला है तो ना तो दाल होती और ना ही कुछ काला होता हम समझ जाते हैं कि कुछ गड़बड की बात हो रही है है जैसे नाच नजाने आंगन टेड़ा ठीक है ना नाच होता है ना आंगन होता है हम समझ जाते हैं क्या कि ऐसे person के लिए बात हो रही है जो खुद उस काम को efficiently नहीं कर सकता तो वो system में कमी निकाल रहा है क्योंकि हम Hindi के native speaker है इसलिए हम इन मुहावरों को बहुत easily समझ जाते हैं English हमारी language नहीं है इसलिए इडियम को सीखने के लिए हमें कुछ innovative methods apply करने होंगे और वो method है इडियम को origin से याद करना आज के class में हम देखेंगे कि इडियम बने कैसे है उनकी पीछे का origin क्या है उनकी पीछे की कहानी क्या है और इस तरह से जब आप इडियम सीखेंगे तो आपको हमेशा याद कोई confusion नहीं होगा इडियम को याद करने में दिकत इसलिए आती है क्योंकि उसका मीनिंग लिट्रल नहीं होता जैसे फॉर एग्जांपल या तो आप बोलो या कुछ नहीं यानि कि आपके पास में कोई choice नहीं है इसका origin इसका origin है होपसन नाम का एक person था जिसके पास में 40 horse थी ठीक है उसका stable था तो जब भी कोई इंसान उसके पास horse लेने आता तो वो क्या करता पास stable के door के पास एक horse रख देता और बोल देता या तो ये horse ले जाओ या कोई horse नहीं है याने आपके पास कोई choice नहीं है आप गए हो कि हाँ मैं अपनी choice से horse लेके आऊँगा तो वहीं से hobsons choice क्या बना जब आपके पास कोई choice ही नहीं होती है clear और दूसरा example देखते हैं जैसे throw in the towel throw माने fank ना, towel माने तोलिया, लेकिन meaning है to accept defeat, ये कैसे जैसे boxing में क्या होता है जब दो competitor आपस में fight कर रहे होते हैं तो एक जब हार मान लेता है कि अब मुझसे और नहीं लड़ा जाएगा मैंने defeats विकार कर ली है तो जहाँ वहाँ जो coach या उसका teammate होता है, वो ring में एक towel डाल देता है, वो एक sign होता है कि सामने वाले ने defeat को accept कर लिया है throw in the towel, याने accept defeat आपको इस class को end तक देखना है और आप यह notice करेंगे कि origin से idiom सीखना best method है और इसके अलावा भी कोई idiom जिसमें आप problem phase कर रहे हो, आप comment section में बता देना, हम आगे की class में उसको जरूर डिसकस करेंगे look the devil is beating his wife देखो, हमारे यहाँ मैंने बच्पन से सुना है आपने भी सुना होगा कि जब धूप होती है और उस धूप में sun तो चमक रहा है sun is shining और उसके बीच में ओरी है बारिश ठीक है, अच्छे बारिश हो रही है और सूरज भी चमक रहा है generally क्या होता है, बारिश होती है तो सूरज नहीं होता है सूरज छिप जाता है, ठीक है लेकिन सूरज भी अच्छे से चमक रहा है और बारिश हो रही है उस सिच्वेशन को हमने तो ये बचपन में सुना था क्या कि भूत भूतनी की शादी हो रही है तो हमारे जो भी लोग थे, हमसे, जो हमारे दादा, दादी और जो भी लोग पुर्वस जो थे, हमारे उन्होंने हमें ऐसे ही बोला कि भी ऐसा तभी होता है जब किसी भूत और भूतनी की शादी हो ठीक है, तो हमें लगता है कि हाँ भी, भूत भूतनी की शादी हो रही है वैसे, वहाँ जो इंगलिश में, जो इंगलिश के पीट रहा है तो जो उसका गुस्सा है जो उसका एंगर है ठीक है जो जिस चीज से वो पीट रहा है वो तो उसकी तलवार है और उसका जो गुस्सा है वो क्या है सूरज की तरह चमक रहा है that is shining like a sun मतलब उसका गुस्सा है fire है आग है वो राइट वो क्या है student आग है राइट तो उस आग के अंदर जो अपनी वाइफ को पीट रहा है, वो पीटाई की वज़े से वाइफ रो रही है, उसके आजसु आ रहे है, टीर्स आ रहे है, ठीक है, तो वो टीर्स क्या है स्टुडेंट्स, वो है रेन, वो क्या है बारिश है, ठीक है, समझ में आया, क्या, कि जो ड यो वाइफ है वो पिटाई खाने की वजह से रो रही है उसके आलसु आ रहे है वो क्या है बारिष है तो क्या मीनिंग सॉन इज alattar is shining youse, rains, clear है समझ में मज्जों !! सबी को मज़ा आ Здесь मज़ा आ है , तो piace करेंगे बूत बूतनी की शादी वाला किस-किस ने सुना हुआ है बच्पन में मुझे कॉमेंट करके बताएंगे किस-किस ने सुना है ठीक है यहां देखो वैन इट रेंस वाइल दसन इज शाइनिंग सूरज चमक रहा हो तब बारिश हो रही हो टॉफी नोज्ड आसे देखें गे इसका मतलब यह नहीं कि टॉफी लगी हुए नोज के उपर ठीक है जो खाने वाली टॉफी नहीं है खाने वाली टॉफी तोफी करने हो भी जब बच्चे खाते है पार चोकलेट कहते नांग पर लग जाती है वो नहीं है यह, ठीक है, वो नहीं है, देखो, कैसे, जो भी academic जो achievement होता है, जब कुछ इनुवर्सटी में degree complete होती है, तो इस type की cap देते है, ठीक है, इस type की जो hat बोल सकता है, ठीक है, यह जो इसमें यह golden color का, यह जो धागा लटका हुआ है, ठीक है, इसको बोलते थे tuft, ठीक का जो गुच्छा है, उसके लिए tough word आता है, ठीक है, ठीक है, जो लोग जिनके पास में academic achievement हुआ, होता था, तो वो यह टोपी पहनते थे, तो वो अपने आपको दूसरे लोगों से better और better consider करते थे, तो वहां से, यह tough से क्या बना, tough किसके लिए आता है, higher social class के, ठीक है, higher social class, तो यहां से क्या बना, toughy-nosed, toughy-nosed क्या हुआ, people who are toughy-nosed, consider themselves to be better than other people, especially that people of a lower class, ठीक है, तो जिसके पास में यह cap होती थी, यहां से उन higher social class के लोगों को क्या बोला जाने लगा, tough, और toughy-nosed, ठीक है, एक ऐसे people, जो toughy-nosed हैं, जो अपने आपको consider करते हैं better than any other people, in your birthday suit, birthday suit में होना, ज्यादा तर बच्चे answer कर रहे है, birthday celebration, birthday के दिन जो suit पहनते हैं, वो D, आप जिस दिन पैदा हुए थे, जिस दिन आप पैदा हुए थे, तो आपने कोई suit पहना था, क्या, नहीं पहना था ना, और जब भी कोई बच्चा पैदा होता है, तो वो कैसा पैदा होता है, कैसा पैदा होता है, बताओ, कोई कपड़े नहीं पैने होते, थीक है, तो क्या होगा, not wearing any clothes, Alice अन्सरी, क्या होँ बिटा, आजो, आजो, थीक है, Alice बताएगी आपको, Alice बताओ, जब कोई बच्चा पैदा होता है, तो कैसा पैदा होता है, तो यह cries हिनाको, तो क्या बलते हैं? उसटो बोलते हैं बताब बता उजली नंगूपुंगूगू नंगूपुंगूगू, एलीस भी बोल रही है नंगूपुंगू ठीक है? Catspo, बहुत ही अच्छा बहुत ही अच्छा ये कहानी है अगर आपने सुनी हो little meaning तो cat के पंजे है ना और पंजे से attack करती है यह नहीं होता idioms में सबसे बड़ी चीज यह है यह नहीं होगा देखो यह कहानी है cat और monkey ही ठीक है यह cat है और यह है monkey monkey ने क्या किया monkey ने किया कि जैसे chestnuts से है यह कहाने हम पीनट्स से देखते हैं, पीनट्स थे, ठीक है, तो उनके ओनर ने क्या किया, यहां पर आग में कुछ पीनट्स डाल दिये, ठीक है, ताकि वो वहां रोस्ट हो जाएं, और रोस्ट होकर खाने के यूज आ जाएं, अब मंकी की इच्छा हुई, कि मुझे यह पीन जाएगा, ठीक है, मुझे अपना हाथ नी जलाना, लेकिन मुझे खाने है, यह पीनट्स, अब पीनट्स तो मैं खाना चाता हूँ, हाथ मैं जलाना नहीं चाता हूँ, तो उसने क्या किया, कैट के उपर निशाना साधा, कैट को फ्लैटरिंग करने स्टार्ट के, क्या, पंचे इसी चीज के लिए बने कि तुम बहुत ऐजली किसी चीज को खीनच के ला सकती हो, ठीक है, यह तुम्हारे पॉस-पीशली बने इस चीज के लिए ह, ऐगा बहुत चने की जाड पे चड़ गई, कैट हाँ, मैं यह कर दूँगी, कैट ने क्या किया, यहाँ से पंजा लिया और वो पीनट को ऐसे अपने पंजे से खीच के लाने की कोशिश की पंजे पर आग लगी और पंजे के जो बाल होते हैं वो हट गए दर्द हुआ फिर उसने नहीं तुम कैट कर सकती हो फिर कैट ने निकाला वहां से एक पीनट निकाल के दिया किसको किसको मंकी को मंकी ने पीनट खा लिया फिर ऐसे दूसरा पीनट निकाला दूसरा पीनट दूसरा ही मंकी ने खा लिया तीसरा इस तरह कैट तो वह पीनट को निकालती चली गई और मंकी है वह एजिली खाता चल तो क्या समझ में आया कि जब कोई भी इंसान किसी दूसरे को यूज करता है कि इसी भी डेंजरस situation डेंजरस टास्क के लिए दूसरे को यूज करता है उसके लिए क्या आता है cat's paw ठीक है a person who is used by another to carry out an unpleasant or dangerous risk ठीक है यहां देखो a person used as a tool by another Copenhagen की जो battle थी उस battle में क्या हुआ था कि जो Royal Navy की लडाई चल रहे थी ठीक है Royal Navy की लडाई में जो British force का जो Admiral था उस Admiral को लगा कि हम लोग अभी हार रहे हैं ठीक है अपनी force को क्या दिया रिट्रीट की वापस चलो भई अब हम नहीं जीत पाएंगे उस टाइम क्या हुआ होता था कि वी देखो बहुत सारे अलग लग जगए हैं तों को मैसेज कैसे दिया जाए तो मैसेज देते थे फ्लाइग से जंडा ले रहा थे और फिरosition को टयलसकोप अंसे दूर्भी इनसे देख लेते थे कि भAmerica उसलम घं De Haouda जंडा यह कोई for example यहारा जंडा है मतलब आगे चलो red जंडा है मतलब रुखना है या इस तरह कि कोई वो symbol create करते थे flags related white flag है तो ऐसा करना है red है तो ऐसा करना है ठीक है तो उसने flag का signal दिया कि हमें वापस जाना है ठीक है उसमें से कुछ ships ऐसे थे जो आगे निकल चुके थे अब वो कुछ ships जो आगे निकल चुके थे वो retreat करना उनके लिए बहुत ही मुश्किल था जो ships आगे चले गए थी ठीक है तो जो flags flag का signal आ गया कि ठीक है वापस चलना है लेकिन पीछे जाना भी मुश्किल हो रहा था तो जो एक शिप थी जिसका captain जो captain था वो एक आंख से अंदा था ठीक है तो उसने क्या किया कि जो टेलेस्कोप जो दुर्बीन है उसको अपनी उस आंख से देखा जो आंख क्या थी जिस आंख से वो अंदा था याने कि उसने जो signal कि मुझे तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा मुझे तो कुछ दिखाई दी नहीं दे रहा सब सही है और उसने अपने वो रिट्रीट नहीं किया वो आगे बढ़ता गया आगे चलता गया ठीक है तो यही से मतलब यही से यह origin बना turn a blind आया मतलब जो information जो information undesired है undesired है उस information को ignore कर देना क्या कर देना ignore कर देना मतलब उसके साथ वालों ने तो बोला था कि यह flag है पर उसने क्या किया कि अब यह तो नहीं बोल अब यह बात आई कि भी ठीक है कि उसने जो admiral है जो British force का उसका हुकम क्यों नहीं माना तो उसने तो बोला भी मेरे को तो दिखाए नहीं दिया जबकि इस आगे इसको अगर मैं बताओं तो उस बंदे का जो डिसीजन था वो बिल्कुल सही रहा वो जीता था वो बैटल जो जो कैप्टन था उस शिप का बलकि उसको बहुत ज्यादा प्रेज भी किया गया उसमें गलती कि उसने वह बात उसका order न है वो क्या हो जाती है turn a blind eye cash 22 इसके लिए situation यह है कि जैसे पहले क्या होता था कि for example वर्ड वर्ड यह बात बतारी हो मैं आपको वर्ड वर्ड सेकिंड के टाइम ठीक है तो जो पाइलेट है उनको जिसनको वर में जाना नहीं होता था वो वर में नहीं जाना चाहते थे ठीक ह है वर्ड में नहीं जाना है तो मालो थोड़ी बहुत दिक्कत है उनको छोटी मोटी कोई problem है तो एक लेटर लिखते थे और लेटर में लिखते थे कि मेरा जो mental क्या बोलते है mental ability मैं mentally ठीक नहीं हूँ थोड़ा insane फील कर रहा हूं इंसेन होता है जो थोड़ा पागल मैं अच्छा फील नहीं कर रहा हूं मेरा जो mental aptitude जो है वो सही नहीं काम कर रहा है इसलिए मुझे चुटी दी जाए और मैं नहीं जा पाऊंगा फिर वो जो लेटर है वो सामने जब गया तो वहां पर जो लोग है उन्होंने ये बोला कि भई तुमने ये लिखकर भेजा है क्या कि मेरा mental work नहीं कर रहा है मैं mentally sound नहीं हू तो इसी चीज से ये पता चल रहा है कि तुम mentally sound हो ठीक है इस चीज से क्या पता चल रहा है कि तुम mentally sound हो तब भी तुमने ये letter लिखकर बेजा है अगर तुम mentally sound नहीं होते तो तुम ये letter लिख ही नहीं पाते है विल्कुल सही अगर वो बंदा ये बोलता है कि हाँ मैं mentally sound हू तब भी उसको वर में जाना पड़ेगा और अगर वो ऐसा बोलता है नहीं मैं mentally sound नहीं हूँ तो तुमने यह letter कैसे लिखा ठीक है तो ऐसी difficult situation में फस जाए इंसान जिसमें कुछ भी progress possible नहीं हो मतलब progress in the sense कि वो कुछ नहीं कर पाए ठीक है वो कुछ नहीं कर पाए ऐसी particular situation में फस जाए जहां हां बोले तो भी गया ना बोले तो भी गया तो ऐसे phrase को नाम दिया गया cash 22 hobson's choice एक ऐसी choice होती है जिसमें choice दिखती है लेकिन actual में कोई choice है ही नहीं ठीक है and apparently free choice where there is no real alternative अब देखो इसको समझेंगे कैसे hobson एक आदमी था जिसका stable था stable मतलब जहां horse रखते है ठीक है उसके पास 40 horse थे कितने 40 ठीक है उसके पास कोई भी आदमी आता आके बोला अरे hobson मुझे यह horse चाहिए hobson क्या करता जो स्टोल की बिल्कुल पास एक horse खड़ा कर देता बोलता यह ले जाओ या तो यह लेके जाओ या कोई horse नहीं है याने आप आप कैसे गए आप चालीस में से मैं अपनी मन पसंद का एक गोड़ा लेकर आऊंगा है ना लेकिन hobson ने क्या गिया यह या तो यह है या नहीं है याने कि चोईस ही नहीं है आपके पास में चोईस दिख रही है बड़ चोईस एक्चुल में है ही नहीं hobson क्या करता था वो पहले डिसाइड करके रखता था यह गोड़ा दूंगा भई लेना तो लो नहीं तो मत लो वैसे चौईस चालीस में से यह लेना है ऐसा वो क्यों करता था बेचारा ऐसे इसलिए करता था कि जो बिचारे बैस्ट होर्स होते थे उनको तो बार-बार वह बार जाएंगे फिर जो बिचारे बैस्ट नहीं है वो तो रही जाएंगे इसलिए वह अपने हिसाब से गोड़ा रख देता था तो वही से hobson के नाम से ही क्या बन गया यह hobson's choice hobson जिस तरह से गोड़े का वेफण करता था उसी थे वो options choice बनेगे आप देखो a choice of taking what is available or nothing at all या available है वो ले लो या फिर कुछ नहीं मिलना bring home the bacon bacon होता है जो मास होता है meat जो specially जो sewer की peat का जो मास होता है उसको बोलते है bacon तो घर पे लाना bacon लाना देखो इसका answer जो है इधर चलेंगे यह देखो answer है इसके दो मिनिंग दोनों लगबक same ही है bring home the bacon का मतलब होता है कोई success achieve करना या कोई material support को supply करना supply material support या achieve success ठीक है I have to go to the I have to go work because it brings home the bacon मुझे तो काम पे जाना ही पड़ेगा भई काम पे नहीं जाओंगा तो घर पे में material support कैसे कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा चीक है हम अभाते हैं इसकी कहानी पे ध्यान से सुनेंगे नहीं कहानी भाई ध्यान से सुनेंगे बाई यह ध्यान से इंग्लेंड में एक गाउं था ठीक है इंग्लेंड में एक ऐसा विलिज था जहां पर ऐसा एक गोशना थी कि जो भी इंसान शादी के, man और woman, दोनों की शादी हुई ठीक है, दोनों की शादी होने के बाद में, एक साल एक दिन कितना? एक साल और एक दिन शादी होने के एक साल और एक दिन के बाद तक ठीक है अगर उन दोनों ने कभी भी ये नहीं सोचा हो कि यार इससे शादी क्यों हो गई मेरे को इससे शादी नहीं करनी चाहिए थी ठीक है एक दिन के लिए भी आपको ये प्रूव करना होता था कि आपनी जो एक साल और एक दिन की शादी है उसमें आपने कभी भी ऐसा नहीं बोला कि मेरी इस इंसान से शादी क्यों हो गई या नहीं होनी चाहिए थी मुश्किल है ठीक है तो अगर आपने ऐसा प्रूव कर देते थे तो आपको एक बैकन दिया जाता था एस रिवोर्ड आपको बैकन दिया जाता था और वो एक सक्सिस को आपके अचीवमेंट को बताता था और फिर इनसान उसको अपने ऐसे अपने उपर ऐसे लटका कर लटका कर लेके आता था और यह दिखाता था कि ये प्राइज मुझे मिला है और मैंने अपने शादी के एक स साल और एक दिन तब एक दिन के लिए भी नहीं सोचा यार यह बीवी क्यों मिल गई थीक है तो वह क्या होगा स्टूडेंट ब्रिंग हों समझ में आया तो टेक फ्रेंच लीव लीव विदाउट एनी इंटिमीशन बिना इंटिमीट किये बिना इंफॉर्म किये बिना पर् वह ऐसा सोचते थे कि जो फ्रेंच जो सोल्जर्स हैं इंग्लिश के लोग ऐसा सोचते थे कि जो फ्रेंच सोल्जर्स हैं वह जब भी बैटल फिल्ड की में जब जाने की बात आती थी युद में जाने की जब बात आती थी तो वह बिना बोले चुपचाप अनॉथोराइज ले लेते थे क्योंकि उनको ऐसा मानते थे कि French जो हैं वह by nature बतलब दर्पोग होते हैं और इस वज़े से क्या करते थे युद में नहीं जाना जाते थे और बिना कुछे छुट्टी ले लेते थे तो वही से French लोगों क्या बन गया French leave बिना permission के बिना permission के बिना कुछें चले जाना दूसरा एक और reason इससे ये माना गया है कि French जैसे हमारे यहां जब भी कोई party में किसी function में आप जाते हो तो आप सबसे गए आप host से मिले जिसके गर party है जो host है ठीक है अब जब आप निकल रहे हो last में जनरेल लिए कि हम उस host को बोल कर जाते हैं कि भई हम जा रहे है ठीक है मों पूछता है जो भी हमए intercepts हम देचुके और हम निकल रहे हैं तो हम जनरली उस host को inform करके जाते हैं वह और french लोगों में यह system होता था कि वो host को बिना inform किये ही निकल जाते थी तो वहां से भी French leave को अशोशेट करा है कि बिना बताए चले जाना यह देखो बिना बताए party से अपनी सेंडल उठा के मैम जा रही है यह मैडम जी जा रही है तो इसको हम क्या बोलेंगे French leave बोलेंगे Lock, Stock and Barrel Lock, Stock and Barrel को आप यहां से समझो Musket जो पहले क्या होता था Rifle से पहले जब soldiers को जो दी जाती थी बंदू जो ठीक है उसको Musket बोलते थे यह Musket है students ठीक है तो इस Musket में यह जो wooden वाला यह पीछे की तरफ यह जो wooden वाला पार्ट है न ठीक है इस पार्ट को तो बोलते थे Stock ठीक है जहां से Lock होती थी बंद गरते थे इस तरह से उसको बोलते थे Lock और यह जो आगे जो Barrel Cylindrical Shape जो आप देख रहे हैं इसको इसको बोलते थे students इसको बोलते हैं Barrel ठीक है तो क्या है जैसे for example किसी भी इंसान के पास में Musket है ठीक है Musket है उसको तीन पार्ट से मिलकर बनी है Lock, Stock और Barrel अब मेरे मेरे पास Musket है और उसका Lock खराब हो गया Lock खराब हो गया तो मैं बोलते हैं Lock दे दीजिए मेरी Musket का Lock चाहिए ठीक है Lock चाहिए ठीक है तो Lock बनी जाएगा Stock चाहिए Stock मिल जाएगा Barrel चाहिए Barrel मिल जाएगा लेकिन अगर ऐसा बूला जाए कि मुझे तो Lock भी चाहिए मुझे Stock भी चाहिए और मुझे Barrel भी चाहिए ठीक है सिरफ Lock माग घरी हूँ तो मतलब एक Lock चेंज होगा ठीक है partial है वो ठीकिन मैं बोल जो भई मुझे तो स्टॉक भी देदो लोग भी देदो बैरल भी देदो तो आप क्या समझोगे भई फिर तो एक पाट नहीं चाहिए तीनों पाट से मिलकर बनी है वो तीनों ही चाहिए तो क्या बनाए क्या हुआ इसीडियम का मिनिंग लॉक्स टॉक एंड बैरल मेंज कम्प्लीटली समझ में आया क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स कम्प्लीटली गोडियन नोट देखो गोडियस एक जगे थी तर्की के अंदर ठीक है वहां पर क्या हुआ था कि और एकल जो भविश्यावानी करते और एकल ने बोला था कि जो बंदा इस किंग्डम में ओक्स काट पर आएगा वही वही इस एंपायर का राजा बनेगा तो वहां पर ओक्स काट पर आया था गोडियस ठीक है जिसका बेटा बना था मिडाज मिडाज टच मैंने थ्री आर्स की वीडियो में भी कराया कि जो जिसको भी टच करता था सोने का हो जाता था ठीक है तो उसके बाद क्या हुआ कि उसका बेटा जब राजा बना मिडाज तो उसने उस ओक्स काट के को अपने गेट के उपर फा हुआ कि जो भी इन गाट को नोट माने की खोलेगा वह एस्या को रूल करेगा मैं यह इस्या का रूलर होगा में तो सिकंदर जब वहां पहुंचा तो उसको जब वह नोट खोलने के लिए कहा गया तो उसने थोड़ा try किया try किया लेकिन वो note नहीं खुली फिर सिकंदर ने ये चीज बोली Alexander ने ऐसा बोला कि खोलने से मतलब है कैसे भी खोला जाए जैसे neon approach आपको सिखाती है कि question solve करना है सही solve करने से मतलब है आप उसको लंबी calculation से क्यों कर रहे है उसको neon approach से करो तो वैसे ही सिकंदर ने क्या किया कि जब मेरे पास में तलबार है तो मैं क्यों इसमें time खराब कर रहा हूँ उसने तलबार से उस note को काट दिया ठीक है और उसने एशिया को rule भी किया भी आगे भी गया वो ठीक है difficult problem थी ना कि different problem यहाँ पर आपको misguide करने के लिए आपका ध्यान अपनी तरफ आकरशित करने के लिए एक ऐसे red herring जैसा option भी दे देते हैं तो यह difficult problem है students ना कि different problem तो right answer होगा a difficult problem tenterhooks क्या है क्या होता था पहले जो woolen cloth बनाते थे तो woolen cloth को बनाने के बाद में और उसमें उसको screech out करने के बाद में उसको जब सुखाने की बात आती थी तो सुखाने के लिए ऐसे wooden का एक frame लेते थे ठीक है उस wooden frame का नाम होता था tenter ठीक है उसको बहुत ही अच्छे से फैला कर उस पे सुखाना होता था और hooks लगाते थे ठीक है hooks पे इस तरह से लगाना होता था ताकि वो कहीं से भी श्रिंक ना हो जाए इसलिए उसको बहुत कस के उस पे लगाया जाता था तो उसका नाम टेंटर था hooks के लिए क्या आज जाता tenter और hooks tenter hooks बना और जब तक वो सूकता नहीं था तब तक दिमाग में जो बचारे बनाने वाले हैं उनके tension रहती थी वो बहुत anxious फील करते थे कि पताने कैसे हो गई कहीं ये shrink ना हो जाए कहीं कुछ गडबड ना हो जाए फिर हम क्या सेल करेंगे तो तब तक जब तक वो सूकता नहीं था तब तक वो दिमाग में क्या रहती थी चिंता रहती थी तो उस tenter hooks से ही ओन tenter hooks क्या बन गया anxious clear है कभी नहीं बूलोगे ये देखो ये ऐसा ठीक है इस तरह से ये wooden का frame होता था इस तरह से उस wooden क्रोथ को इस तरह से कस्के और उस पर लगा देते थे ताकि वो कहीं से shrink ना हो और बहुत अछे से लग जाए ताकि जब वो dry हो तो बहुत अच्छा सा बने तो जब तक वो नहीं सूकता था जब तक वो नहीं ready होता था तब तक चिंता बनी रहती थी तब इसे युदियूम क्या बन गया on tender hooks वा कि सेंटल अमेरिका के अंदर कुछ ऐसे छोटे गरीब देश होते गरीब देश थे जिनकी पूरी economy ठीक है जिनकी पूरी की पूरी economy banana के export पे banana या एक दो कोई छोटे मोटे minerals के export पे dependent थी ठीक है और वहाँ पर जो banana की जो companies थी ठीक है वो ज्यादा dominant dominated थी क्योंकि वह वहाँ जैसे मालो ऐसे तो Republic है ऐसे तो क्या है Republic है वहाँ ठीक है परधानमंत्री भी है लेकिन उस परधानमंत्री के पास में वह powers नहीं होते थे जो powers थे वह किन के पास होते थे उन बनाना कंपनीज के पास होते थी ठीक है क्योंकि उस देश की उस देश की उस कंट्री की एकनमिक इस पर डिपेंड करती थी उसके एक्सपोर्ट पर बनाना के एक्सपोर्ट पर डिपेंड करती थी ठीक है एक्सपोर्ट पर इसलिए वहीं से यह इडियम का औरीजन हुआ और क्या बन गौवेंट है लेकिन एक्षिल में कहने को तो गावर्मेंट है लेकिन एक्षिल में वह गाव्रमेंट है ही नहीं वह सिरफ गौवर्मेंट का नाम दिया गया है वागी जो भी पावर होनी चाहिए गौवर्मेंट की जो भी गलत चीज़े हो रही है उनको हटाना करना वो कुछ पावर नहीं थी वहाँ पर जो पावर थी वो सारी किस के पास थी companies के पास थी जो बनाना को export करती थी तो याद रखेंगे banana republic क्या हुआ a small or poor country with a weak government small or poor country जो क्या है जिसकी government क्या है weak है to sleep with fishes को समझेंगे to sleep with fishes का मतलग क्या होता है always in a dream world नहीं होगा to make absurd excuses नहीं होगा to sleep peacefully नहीं होगा इसका answer होगा to be dead जिस तरह आपने movies में देखा होगा कि किस तरह कि कई बार किसी इंसान को मार कर और उसको पानी में fact देते हैं ठीक है पानी में fact देते हैं पानी में क्या होता है मचलियां होती है तो वो मचलियों के साथ सो रहा है इसका मतलब क्या है किसी को मार देना और उसका पता ना चले कि वो कहा है उस चीज से छुपाने के लिए ठीक है उसको पानी में फैक्ट देने के लिए क्या आता है उसके घुटने याने के उसके बोडी के जो हम जो एमिल है हमारे बॉडी में जो हुमारे पाइंड हैं लैक्साच घुटने है हम उसको दिन है कर सकते हैं बट वहीं स्टे गई होते ही इंग आपने इसा कोई पार्ट है जिसको हम बोले के भीका के यह पाट Ferguson का घुटना है तो ऐसी चीज जो exist ही नहीं करती ऐसी चीज जो exist ही नहीं करती याने इतनी ज्यादा high quality की इतनी ज्यादा perfection में कोई चीज है जो हम यह बोले कि ऐसा होई नहीं सकता मतलब वो अलगी हो ठीक है तो उसके लिए क्या idiom use होने लगा दबीज नीज clear as students अब बताओ क्या answer होगा similarly इसके जैसा ही एक और idiom जो meaning same देता है जैसे cat pajamas ठीक है तो cat का pajama ठीक है तो अपने app में ही जो चीज exist नहीं करती जो possible ही नहीं है ठीक है उसके लिए यह idioms use होने लग गए the bees knees the cat pajamas पहले कि अगर आप देखोगे तो और भी मिलेंगे monkeys eyebrows ठीक है answer क्या होगा students extraordinary कहानी याद रखेंगे पीछे answer आजाएगा अपने आप clear यह देखो इस bees के knees to be excellent or of an extreme high standard बहुती excellent high standard की चीज जो मतलब next impossible है उसके लिए क्या EDM आने लगा bees knees बहुत extraordinary बहुत ज्यादा extraordinary higher quality की जो चीज है excellent जो है वो क्या हो गया bees knees ठीक है like a shag on a rock rock पर एक shag ठीक है क्या हुआ रोग पर एक shag इस shag जो है वो एक bird है bird ठीक है American word है यह और यह bird generally क्या होता है कि चटान या किसी भी जगे पर अकेला बैठा रहता है जुन्द में जाना इसको इतना पसंद नहीं है याने के अब इस meaning अब आपको समझ में आही गया होगा यह देखो अकेला बैठा हुआ है यह अकेला तो अकेले से यह देखो अकेला पन यहां यह अकेली बैठी हुई है तो like a shag on a rock का मतलब क्या है completely alone देखो चर्च में आपने movies में देखा होगा अगर real life में भी आपने किसी Christian friend की शादी अगर देखी हो तो लग चर्च में वो जो table होती है उसके आगे वो जो खड़ा होता है priest और फिर वो दो लग आते हैं और वहां पर उनकी शादी होती है right होती है ना तो किसी को वहां तक लेकर जाना altar तक लेकर जाना to lead to the altar वो 5 साल से relationship में थे 5 साल से उनकी बाते हो रही थी finally वो उसको तहां ले गया altar में ले गया altar में ले गया तो देखो एक तो आप देखो की ग्रेवगार शिफ्ट को इस तरह से रिलेट करो कि जैसे किसी कंपनी में आपको late night काम करने का मोका दे late night काम मोका तो क्या होगा वो थोड़ा सा प्रैशर है कि late night काम करना पड़े early morning late night night duties होती है तो night shift में क्या रहता है कि आपको आसपास ज्यादा crowd नहीं दिखता एक दो लोग आपको दिखाई देते हैं वो सेम वैसा ही महोल है जैसा महोल एक कब्रिस्तान में होता है जहां दूर दूर कोई भी दिखाई नहीं देता तो इससे याद कर लेंगे आप graveyard shift a work shift that runs through the early morning hours क्या हो जाएगा graveyard shift अगर हम और बात करें तो graveyard shift पहले क्या होता था देखू जो कॉफीन होती थी उसमें क्या होता था कोई आपने भी ऐसा कई बड़ देखा होगा कि किसी इंसान को डेड़ गोशित कर दिया कि यह मर गया अग्मी लेकिन फिर भी वो अर्थी जारी होती है और वो उड़ जाता है तो ऐसा भी आपने देखा होगा ठीक है इवन पहले तो बहुत ज्यादा ऐसा होता था जब मेडिकल साइंस ने इतनी तरक्की नहीं की थी तब तो बहुत ज्यादा होता था लेकिन अब भी कि कोफीन के अंदर बैल लगा देते थे कि अगर कोई आदमी कोफीन में है दबाया हुआ और उसके बैल है यानि बैल बजेगी तो इसका मतलब वह आदमी जिन्दा है तो वहां एक आदमी है जो ड्यूटी जिसके ड्यूटी है कि वह यह देखता था कि कोई आदमी यहाँ पर जो नाइट ड्यूटी होती है, लेट नाइट शिफ्ट जो है, अरली मौर्निग जो शिफ्ट से उनको ग्रेवियार्ड शिफ्ट बोलते हैं क्योंकि उस टाइम में ज्यादा पर यादा लोग आस्-पास होते नहीं है ज्यादा लोग दिखाई नहीं देते हैं तो बहुत ही kitty corner का origin की बात करें तो बहुत ही interesting size का origin है ठीक है? kitty corner को समझेंगे आप लोग देखो French में French में word है word था q-u-a-t-r-e ठीक है? 4 जैसे हम हिंदी में English में 4 लेते हैं 4 तो 4 के लिए French में word था q-u-a-t-r-e अब इसका pronunciation भी बिल्गुल different है इसका pronunciation है cat क्योंकि R को pronounce नहीं करते है French में तो 4 के लिए लेते थे वो ये cat word और इसका एक c-a-t-r-e या c-a-t-e-r भी बोला जाने लगा catter ठीक है हम catter बोलते हैं बड़ फ्रेंच में इसका pronunciation क्या था? cat q-u-a-t-r-e ठीक है? तो 4 के लिए यूज करते थे q-u-a-t-r-e French में 4 के लिए यूज करते थे q-u-a-t-r-e जब इस word को English language में इस तरह से include किया गया कि 4 जो होता है 4 में क्या होता है? कि जो लोग ताश खेलते थे game ठीक है? dice और यह जो games खेलते थे उनमें जो 4 होता है 4 इसमें देखो आप यहां यह जो 4 dots होते हैं आपने dice की image देखो उसमें इस तरह से 4 dots मिलेंगे और यह जो है यह diagonally क्या होते है? यह dots एक दूसरे के opposite होते है इस तरह से यह किस में possible होता है? 4 में ठीक है? 4 में क्या होगा? यह चारों क्या होगी? यहां से diagonally एक दूसरे के opposite होते है तो आज के game में भी अगर आप देखोगे 4 आएगा तो वो इस तरह से आता है 4 की बात करेंगे तो ठीक है? तो वहां से kitty corner ठीक है? kitty corner क्या बना? जो things एक दूसरे के diagonally opposite होती है ठीक है? diagonally opposite है वो क्या बना? kitty corner देखो lemon lemon word lemon देखो एक तो lemon जो नीम्बू है उसको बोलते ही है और lemon का North American में एक meaning एक useless सी चीज के लिए आता है जो बहुत ही useless चीज है useless thing है जिसका कोई जो काम में नहीं आती है useful नहीं है जो function उसको करना चाहिए वो function प्रॉपर नहीं कर सकती है उसके लिए lemon word आता है और इसी context में इसका synonym dud भी हो जाता है DUD ठीक है? तो यहाँ से समझे to buy a lemon to buy a lemon का मतलब होता है कोई ऐसी useless सी चीज खरीद लेना जिसको खरीदने के बाद आप पश्ताते रहो जैसे for example हम कई बार ऐसी second end गाड़ी खरीद लेते हैं जिसको हम बाद में खटारा बोलते हैं बोलते हैं लेमेन लेंगवेज में यार यह खटारा है तो खटारा जो है वो लेमन है कि खटारा खरीद लिए इस पर रोजाना कभी 200-500-2000 रुपए लगाते ही रहना पड़ता है फिर भी यह सही नहीं चलती है ठीक है तो वो उस situation के लिए इडियम यूज होता है क्या टू बार लेमन यह नहीं होगा पर्चेश एंसिग्निफिकेंट धी विच विच वेंचुली बिकम्स वेरी यूजफुल यह नहीं हो सकता बाइंग अल्ली हाफ द रेसिपी विल नहीं होगा राइट आंसर होगा पर्चेश अ वीकल यह वीकल गरीड लेना जो पर्बलम क्रेट करता रहे यह वीकल के लिए यूज़ होता है नेक्स वेट पिहाइंड द इयर्स देखो इसका और इजन यहां से है कि जसे जो बच्छडा पैदा होता है काफ तो जो गाय है वो जब वो पैदा होता है तो उसका पूरी पूरा बोरी जो लिप्टा रहता है फ्लीड से उस फ्लीड को चाट चाट के वो पूरा साफ कर देती है लेकिन कान के पीछे वो साफ नहीं कर पाती है तो कान के पीछे वो गिला रहता है याने कि जो अभी संसार में आया है जो मैचौर नहीं है जिसके पास experience नहीं है उसके लिए येडियम यूज़ होता है wet behind the ears याने के lacking experience और भी immature immature है जिसके पास में experience नहीं है क्या बनेगा wet behind the ears तो बी यंग and without much experience जो यंग जिसके पास ज्यादा experience नहीं ये देखो कैसे कर रहा है क्या हो जाएगा wet behind the ears अनुभाव की कमी from the way the soldier handled the gun everyone could tell that he was wet behind the ears जिस तरह से उसने ये गन पकट रखी है उससे साफ पता चल रहा है कि वो यहाँ experience उसको experience अभी नहीं है not very experienced the sword of Damocles इसको Damocles भी बोलता है कोई student पर ये Damocles है sword of Damocles rare artifact authentic sword and impending threat impending threat हो सकता है impending danger हो सकता है impending disaster हो सकता है ये collocations है poignant weapon क्या होगा बताओ कहानी है Dionysius एक राजा था जिसके दरबार में एक कोटियर था कौन? Damocles Damocles हमेशा राजा को बोलता था कि खुशी के बारे में बताता था कि बिटून तो राजा हो तुमारे तो सब कुछ अच्छा है ठीक है और वो पूरा टाइम चापलूसी भी करता था और राजा उससे परिशान हो गया था कि उसको सिर्फ कि खुशी ही दिखाई दे रही है उसकी लग्जरी लाइफ दिखाई दे रही है कि लग्जरी लाइफ है आराम से बठा है आदमी तो सीहासन के उपर कराऊं ठीक है? तो उसको फिर राजा ने सबक सिखाने के लिए डाइनसिस ने सबक सिखाने ले क्या किया? उसको राजा की जैसे राजा की वहाँ बठा दिया उसके सामने खाना रखा और सब लोग जो है उसको एस एक टिंग ट्रीट कर रहे थे वो बहुत ही खुश था फिर राजा ने उसको बोला कि अपने उपर देखो उपर देखा तो एक हैवी सी तलवार को हैवी सी तलवार को बिल्कुल जो क्या बोलते हैं बाल से हेर से बांद कर उसके उपर लटका रखी थी याने कि बहुत ही भारी तलवार को एक बाल से बांद के लटका रखी ती जैसे ही उसने उपर देखा उसकी खुशी जो है वो गायब हो गए डिसापियर हो गए उसकी खुशी डिसापियर तो होनी थी क्योंकि उसने वो सिरफ राजा का कौन सा पार्ट देख रहा था तो यहाँ स्वोर्ड यदर स्वोर्ड ओव डेमकलीस का मतलब क्या हो गया है यूस्टू राफर तो एन एक्स्टीमली प्रिकेरियस सिचुएशन जो सिचुएशन बहुत ही खतरनाग है impending thread मतलब जो कभी भी हो सकता है तो वो धागे से लटका हुई तलवार है वो कभी भी गिर सकती है जब पिक्स उडे क्या कभी पिक्स फ्लाइ कर सकते है क्या पिक्स फ्लाइ कर सकते है मुझे बताओ क्या पिक्स फ्लाइ कर सकते हैं, क्या ऐसी situation हो सकती है जिसमें पिक्स उडने लग जाएं, ठीक है, ऐसी situation नहीं हो सकती है, यह practically possible नहीं है, कुछ जगह आप देखेंगे, imaginary situation है यह, कहानियों में या कई जगह इस तरह से यूज किया गया है, लेकिन वो imaginary है, वो realistic नहीं है, practically जो चीज पसिबल ही नहीं है, ठीक है, अब time that will never come, ऐसा समय जो कभी भी नहीं आ सकता, ठीक है, जो possible नहीं है, impractical है, that is not practical, क्या होगा, when pigs fly, clear students, something that will never happen, ठीक है, जो चीज कभी भी हो ही नहीं सकती, pigs कभी उड़ ही नहीं सकते, ठीक है, तो क्या आगया, when pigs fly, pigs might fly, a flying pig, clear students, अब देखो, example भी कितना funny सा है, I asked my boss, मैंने अपने बोस से पूछा, if I could go on a two month vacation, कि क्या मैं दो महीनों की छुट्टी में जा सकता हूँ, बोस से आप दो दिन की छुट्टी मांगोगे, तो भी उसको लगेगा, चुट्टी मत मांग, और कुछ भी मांग ले, तो जब उससे आप दो महीनों के छुट्टी मांगोगे, तो वो क्या कहेगा, he said yes, ठीक है, he said उसने yes बोला, कब कि जब क्या होगा, कि pigs fly करेंगे, तो pigs तो कभी fly करेंगे नहीं, तो वो situation कभी आनी ही नहीं है, ठीक है, it is raining usually hard, अब इसकी मैं आपका origin मैं आपको बता देती ह हूँ, ताकि आप जो है, इसको अपनी लाइफ में कभी नहीं भूलो, उसके वो काम मैं कर देती हूँ, है न, cat's and dog, अजीब लग रहा है कि बारिश में कुत्ते विल्ली बरस रहे है, ठीक है, देखो, इसका origin क्या है, इंग्लेंड में around 1600, सोल भी सताबदी की बात हो रही है, उस टाइम पे क्या हुआ, क्या था कि वहां की जो सडके थी, वो बहुती नारो थी, प्रॉपरल ऐसे बनी वे नहीं थी, और पानी निकलने का रास्त भी तरीकी, वो सब सही नहीं थे, ठीक है, तो क्या हुआ, कि बचरा भी उन पानी उस गलियों में बहरा है, ठीक है, उन सडकों पे पानी हो गया, जो इसके से छोटे अनिमल्स लाइक, कैट्स, डॉक्स है, वो बिचारे किसी जोंपडी के उपर अराम से सोय हुए है, बारिश आई, बारिश आने से क्या हुआ, वो फिसलन होई, स्लीप तो जब बाहर आके देखते हैं, तो ऐसे लगता कि बिल्ली कुत्ते बरस रही है, यानि बारिश में जो पानी आ रहा है, उस पानी के साथ बिल्ली कुत्ते भी आ रहे है, यानि बहुत ज्यादा जो मुसलाधार बारिश है, हैवी रेनफोल है, उसको क्या नाम दे दिया गय Jump on the band wagon, jump भी हो सकता है और climb भी हो सकता है, jump या climb, क्या होगा, देखो America में, इसका origin समझेंगे, America में क्या होता था, कि जैसे wagon है, band आप सभी जानते है, group of musician होता है ठीक है, तो कोई भी चीज है, जिसमें जो band है, वो प्ले कर रहा है, wagon में जा रहा है, wagon एक तरह की जो गाड़ी है, तो वो attract करती थी स्पेशली ये सरकस के पहले इस तरह का musician का band रखते थे, जो कि सरकस उस टाइम 19th century में बहुत famous हुए थे तो politician को लगा कि हाँ, ये चीज हमारे काम आ सकती है, तो उन्होंने क्या किया, जो अपनी release होती थी उन release में भी इस तरह का wagon जिसमें musician perform कर रहे हैं, वो लाना start कर दिया जहाँ पर भी उनके भाशन होते थे, वहाँ पर उनको band wagons को लाते थे, लोग उनको music को सुनते, उनसे attract होते, ठीक है, उन्हों dance करते, उसके उपर चड़ने की भी कोशिश करते ठीक है, तो ऐसे जो बीड बढ़ती जाती और जहाँ बीड दिखती उतना वहीं लोग जो है, वो उस बीड में शामिल हो जाते समझ में है, जैसे हमारे यहाँ पर भी, जो आप देखेंगे, रेलीज होती है, ठीक है, तो रेली में गाओं में जा रहे हैं, तो वो ट्रैक्टर, खुले-खुले से ट्रैक्टर है, उसमें DJ लगाया हुआ है, डान्स हो रहा है, लोग डान्स कर रहे हैं, पार्टी हो रही ह है समझ में आया यानि कि जो चीज सक्सेस्फुल होने जा रही है जो आगे जैसे बोलते ना चड़ते सूरिय को नमस्कार करना बहती गंगा में हाथ दोना तो जो चीज लग रही है कि सक्सेस्फुल होगी उसी में क्या हो गए है इन वॉल हो जाते हैं तो उसके लिए क्या ही है कि यह एक्टिविटी सक्सेस्फुल होगी तो उस एक्टिविटी में इन वॉल्व होना क्या हो जाएगा जंप ओन दा ब्लैंड वैगन तो इन डटावल अब देखो आपने मैं आपको एक जिप दिखाती है यहां से आपको शायद समझ में आ जाएगा इसको देखेंगे अच्छे से देखो बॉक्सिंग में क्या होता है कि जब कोई बॉक्सिंग रिंग में जब दो कॉम्पिटीटर आपस में लड़ रहे होते हैं तो fight कर रहे होते हैं sorry boxing कर रहे होते हैं तो उस case में जब कोई एक person accept कर लेता है कि भी मैं हार गया हूं अब मुझे आगे continue नहीं करना है ठीक है उस case में वहाँ पर जो coach होता है या जो teammate होते हैं वो एक autowel को गिरा देते हैं इसका मतलब है कि अब आप आगे continue नहीं कर रहो क्योंकि हमने हार को स्विकार कर लिया है हार को स्विकार कर लिया है और हार को स्विकार कैसे करते हैं इस टowel को गिरा कर इस टowel को यहां गिरा कर हार को स्विकार कर लेते हैं ठीक है तो वहीं से यह idiom बना है through in the towel क्या हो जाए अब बोरे अब आप सोचोगे मैं की बोरे को हिट करना और नींद का क्या रिलेशन है इसका रिलेशन यह है कि पहले टाइम में और अभी अभी तो अब देखो मैट्रस बहुत ज्यादा चेंज हो गए बहुत पहले जाओ आप यह जो घास होती थी उनको बोरू में भर कर वो एक इस सरय का अपने लिए जगय बनाते है जिस पर वह सो थे तो बहुत की अब हो आप पृत पहले घाओं में हर जगए ठीक है तो वहां से यह idiom बना hit the sack का मतलब क्या हुआ go to sleep to go to bed जब भी चोराया होता है यह यहां पर बीच में है सर के लिए है अब आप जो है वो गाड़ी से जा रहे हो मेरे ड्राइंग बहुत अच्छी नहीं है मैं इसको गाड़ी समझ लेना मेरे उच्छे है ना तो यहां से एक तो आप जाओ यू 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 करके आपको इधर जा करके आपने सीधा यहां से उठे और सीधा यहां पहुंच गए यह जो पाट था आपने उसको complete नहीं किया मतलग जो system से rules को आपने follow नहीं किया short तरीगे से आप यहां पहुंच गए याने कि आपने क्या किया cut the cut कर दिया इसको corners को याने अब देखो investing in MNC नहीं होगा ठीक है stitching clothes नहीं होगा cutting the edges to make it small and round नहीं राइट आंसर होगा doing something poorly in order to save time or money time और पैसा बचाने के लिए अगर आप कोई काम कर रहे हो कोई action कर रहे हो उसके लिए क्या आता है cut the corners ठीक है यहाँ पर देखो यह तो यहाँ to do something in the easiest or cheapest or quickest way often by ignoring rules क्योंकि rules तो क्या है इस तरह से जाना यह rule है आपने rule को follow नहीं कि आप सीधा ऐसे चले गई ठीक है rules को ignore करते वे or leaving something not किसी काम को जल्दी से जैसे तैसे बस फटा-फट कर देना क्या होता है cut the corner apple of discord की कहानी क्या है देखो apple of discord की कहानी है iris से iris जो greek goddess है जिसको goddess of strife लडाई का वो मानते थे ठीक है disagreement लडाई तो यहाँ पर क्या हुआ था iris goddess के साथ में जब palais और 30s palais और 30s की शादी थी ठीक है 30s is the mother of achilles palais और 30s की जब शादी थी 30s इन दोनों की शादी में iris को नहीं बुलाया गया iris को गुसा आ गया कि मेरे को कैसे invite नहीं किया तो उसने क्या किया एक golden apple एक golden apple थो कर दिया उस party में पार्टी में golden apple को थो कर दिया और उस पे लिख दिया for the most beautiful for the fairest for the most beautiful अब किसी पार्टी में जब जहां पर एक से ज़्यादा ब्यूटिफुल एक से ज़्यादा लड़कियां भी है चाहे वो ब्यूटिफुल हो या नहीं हो लेकिन जब फिर बात आ जाती है competition की rivalry हो जाता आपस में कि नहीं मैं ज्यादा सुन्दर हूँ वो ज्यादा सुन्दर है या वो ज्यादा सुन्दर है तो सभी अपने आपको सुन्दर समझती है ठीक है तो वहां पर हेरा एफ्रोडाइटी और एथीना इन तीनों के बीश में जब वह एपल आया तो इन तीनों के बीश में लडाई हो गई जगडा हो गया कि उस न वह बोलती है यह पर मेरा है क्योंकि मैं सबसे सुन्दर हूँ थिक है तो उन तीनों में जुए जो लडाई हुई किसकी वज़े स यह देखो इस एपल की वज़े से तो यह एपल जो बना वो क्या बना जगड़े की जड़ जगड़े की जड़ बना लास्ट में जूस को जो किंग ऑफ गोड है उसी को यह लड़ाई सही करवानी पड़ी मतलब समझोता करान आपके लिए उसने क्या किया कि पैरिस सुना होगा आपने ट्रॉय में जो पैरिस है उसको बोला था कि विपतुई बता इन तीनों में से कोन वो है तो उसने जो है वो डिस एग्रिमेंट जगडा लडाई डिस्प्यूट क्वैरल तो उसका जड़ कौन बना था उसकी जड़ एपल बना था और एपल कैसे बना था है क्योंकि एरिस ने बना दिया था उस एपल को जगडे की जड़ अब यहाँ पर क्या आ जाएगा सम्थिंग डाट कोज़ फ् जिसके अंदर फूड या डिशो या कपड़े रखे जाते हैं उसको बोलते हैं कबर्ड राइट कबर्लव क्या होगा देखो जो इसका जो एट से है Cat जो है, वो उस इंजान के पड़ती Affection Show करती है, प्यार शो करती है जो उसको खिलाता पिलाता है जो उसको दूध पिलाता है, उसको food items जो देता है उसके पड़ती, Cat प्यार दिखाती है या उस कबड के पड़ती, जिस कबड में उसका खाने का समान रखा हुआ है जिस कबड में उसके खाने का समान रखा है उसके लिए वो प्यार दिखाती है क्यों? क्योंकि उसको वहाँ से खाने को मिलेगा तो ऐसा प्यार जो एक तरह का मतलब से जुड़ा हुआ है जो originally love नहीं है जो किसी मतलब से जुड़ा हुआ उस प्यार को बोलते हैं कबड लव जैसे चोटा बच्चा है ठीक है उस बच्चे को खाने पीनी चीजों का बहाने देकर उस कपड़ों का टॉइस का बहाना देकर आप बोलोगे तुझ से टॉइस अभी तो आपसे बहुत कुस्ता हो रहा है जैसे बोलोगे यह टॉइस है मेरे पास यह चॉकलेट है मेरे पास तो आपके परती बहुत affection शो करेगा बहुत प्यार आपको दिखाएगा और जैसे आप वो चीज आप उसको दे दोगे तो प्यार ब्यार भाग जाएगा ठीक है तो ऐसा प्यार जो किसी reason से जुड़ा हु अपत किए प्यार करना की किसी से कुछ प्राप्त करने के लिए जो प्यार है उसको क्या बोलेंगे covered लव बिल्कुल सही है मतलब भी प्यार मतलब भी प्यार ही बच गया इससार में हैं सिर्फ मा गा प्यार ऐसा है जो जिस्व जिशन मतलब से नहीं जुड़ा होता बाकी त love नहीं होता है उसका affection that is faint in order to obtain something ठीक है ऐसा affection ऐसा जो दिखावा कर रहा है कि कुछ जो दिखावा है actual में क्योंकि उसे कुछ मिल जाए तो वो जो प्यार है उसको बोलते हैं covered love ठीक है I believe it's just covered love that holds them together मैं यह मानता हूं श्वास करता हूं कि यह सिरफ covered love है जो उन दोनों को साथ में रखा हुआ है ठीक है she loves the security he provides she को तो चाहिए security जो उसको ही दे रहा है और he loves her great cooking और he को क्या मिल रहा है she से cooking मिल रही है और she को he से security मिल रही है ठीक है तो बस यह जो प्यार है जो किसी चीज से जुड़ा हुआ है उसको क्या बोलेंगे covered love CGL Pre 21 में आया बहुत latest question कोई इंसान है जिसको चोरी करने की आदत है ठीक है चोरी करने की आदत है उसको पकड़ने के लिए उसको पकड़ने के लिए जैसे मालो 500 रुपीस का नोट है उसको हमने उसको target किया कि हां इसको यह पैसे यहां दिखेंगे तो जरूर इसको चोरी कर सब्सक्तकी हिसले कि दूने अगा है जल्किंदस सोशे लिए जो सब्सक्ने इसको चुखेंगे उसको पकड़ने की आखने सक्याएगा हां पैसे के वो क्या कर सकता है असको पैसे कई सकता है तो कि ज्यदोर अटे और इसको हम जो आदत होती है मैनया होता हुसक मिद्धा है क्लाप्टो मैनया चोरी करने की जो एक mental aberration हो जाता है उसको भी क्या वलता है.. क्लाप्टो मैनया ठीक है इंक्लाइनेशन और प्रोपेंसिटी टू स्टील चोरी करने की प्रवर्थी ठीक है पे लिप सर्विस जनरली देखो क्या होता है कि जो स्टूडेंट्स होते हैं स्टूडेंट्स में भी हम गल्स और बॉइस को अलग कर देते हैं गल्स अपना रूम बहुत सब्सक्राइब रखती हैं न बॉइस कर रूम तो भगवान भर उसे ठीक है कि अगर्शी भूइ सब्सक्राइब बॉइस में में रहा है दोस्ट फ्रेंड एक रूम शेयर कर रहे हैं आज मेरा बापू आएगा ठीक है बापू आएगा तो यह सारा ताम जहम समेट देना अच्छे से साफ कर देना ठीक है बोलके वह विचारा टूशन चला जाता है और वह उसका जो फ्रेंड बोलता है हाँ बाई बिलकुल तू आएगा तो एक दम साफ मिलेगा तेरा भाई है चिंता मत कर तो इतना अच्छे से प्रेटेंड करता है कि बई कुछ करना है तू टेंशन ही मतले मैं कर दूँगा तो और वह आपको भी पता है कि एक्च्छल में वह करना नहीं वह करेगा नहीं तो जो प्रेटेंड करता है ठीक है प्रेटेंड करता है कि मैं ऐसा कर दूँ रहा है lips से दे रहे बाकिज एक्च्छल सर्विस है वह नहीं दे रहे तो यहां से यहीं बड़ा है पे हिलिप सर्विस सिर्फ उसको उसने क्या किया मुञा दिया होट हीलाने कई काम किया वही सर्विस दी गट और कोई अगर उसमें mix हो जाएंगे तो वो समझ में ही नहीं आएगा, बहुत ही क्या हो जाएगा, confusing हो जाएगा, incomprehensible or confusing mix, incomprehensible or confusing mix क्या होता है, alphabet soup होता है, पहले क्या होता था, कि जो soup बनाते थे, उस soup में, देखे इस तरह, ये जो इसमें vegetables डालते थे, उनको letters की form में कट करके डालते थे, creativity के लिए, letters की form में, ऐसे pasta वो भी, ऐसे alphabet pasta भी बनता है, जिसको letters की form में कट करके डालते थे, तो वहीं से, उसका जो origin है, वो क्या हो गया, incomprehensible or confusing language, typically containing many abbreviations, और simple, बहुत जादा symbols होना, बहुत जादा abbreviation होने से, कोई भी चीज जो है, जिसको read नहीं किया जासके, जिसको comprehend नहीं किया जासके, वो क्या हो जाएगी, alphabet soup, और यह कई बार आपको alphabet pasta के नाम से भी मिल सकता है, दोनों का meaning same है, carry a chip on one shoulder, chip यहाँ पर, piece of wood के लिए आया है, piece of wood, piece of wood यहाँ पर है chip, याने कि जब कोई इंसान, किसी चीज से गुसा होता था, पहले की बात कर रहा है यह, जब किसी इंसान, किसी चीज का पहले की बात का, उसके मन में गुसा है, एंगर है वो, इंगरी है, और उसके मन में गरज है, उसके साथ में कुछ गलत हुआ तो वो अपने शोल्डर के ऊपर एक वुड का टुकड़ा लेकर घूमता मतलब एक लकडी टुकड़ा इंदसेंज बहुत लकडी लेकर घूमता था यह चीज यह शो करती थी कि इसको क्या है गुसा है किसी चीज से रिलेटेड और दूसरा में ऐसी घटित हुई जिसकी वज़े से उसको गुसा है जिसकी वज़े से क्या है गुसा है अब परसीवड सेंस ओफ इन्फीरियर्टी परसीवड सेंस ओफ इन्फीरियर्टी क्या हो जाएगा have a chip on your shoulder entertaining a grudge over a past year grudge का मतलब grudge के साथ में generally against preposition आता है past में कोई बात गलत हुई उसकी वज़े से आपके मन में जो गुस्य की feeling है उसके लिए क्या word आएगा grudge ठीक है donkey's ears मुझे उससे मिले हुए donkey's ears हो गए है बहुत लंबा time हो गया उससे मिले हुए मुझे उससे मिले हुए मैं उसको बहुत लंबे time से जानता हूँ तो उसके लिए क्या आता है donkey's ear a very long time ठीक है very long time के लिए क्या आता है donkey's ears अब इसका ears के साथ में इस donkey के कान के साथ में भी relation है क्योंकि rhyme क्या है ear ear दोनों को जो pronunciation है ears ठीक है यह जो origin है वो इस तरह से लगाया गया है कि जैसे donkey के कान बड़े होते हैं donkey के कान क्या होते हैं बड़े होते हैं तो वहीं से donkey's ears से बना donkey's ears सालों में very long time here my phone is donkey's ears old now I need a new one मेरा phone बहुत बहुत पराना हो गया है अब मुझे नया चाहिए donkey's ears के लिए एक और reason भी एक अनुमान लगाते हैं कि donkey का जो life span है वो 25 से 30 साल का होता है long-lived animal है donkey ठीक है long-lived animal है कौन donkey इस वज़े से भी donkey's ears बना याने बहुत लंबा time very long time देखो जो छोटे बच्चे होते हैं जब वो पैदा होते हैं तो बिलकुल pinky pinky से होते हैं जो बच्चा healthy होता है वो कैसा होता है pinky किसी के चहरे पे बहुत अच्छा glow होता है pinkish glow बहुत अच्छा लगता है कब आता है वो glow जब वो इनसान perfect health में होता है जिसे अगर कोई इनसान बिमार है तो उसका चहरा बिलकुली सुस्त पढ़ जाएगा पीला पढ़ जाएगा डाक हो जाएगा है लेकिन जो वो इनसान बिलकुल fit है तो उसका blood circulation है body में वो बढ़ जाता है और उसके चहरे पे कै से आता है कैसा color आ जाता है बिलकुल pink color उसकी skin पे आता है और वो इस शो करता है कि वो इनसान कितना healthy है ठीक है तो pink dress नहीं है ठीक है right answer है in good health अच्छी health में होना अपनी best health में होने के लिए आएगा in the pink रोम को एक दिन में नहीं बनाया गया याने के कोई भी चीज जो की क्या है कोई achievement अगर हमें चाहिए life में तो उसके लिए time लगता है एक दिन में नहीं होता है ठीक है तो यहाँ देखो student a b c d में से क्या आएगा a it takes time to create great things clear यह देखो कितना सुंदर है रोम कितना भव्य है ठीक है used to say Rome was not builder day used to say that a complicated task will be take a long time and should be should not be rushed हमें इसके लिए जल्दी नहीं करना चाहिए कोई भी complicated task है तो उसको थोड़ा time लगेगा complicated है या कोई great achievement है तो उसके लिए time तो लगेगा ठीक है example don't expect immediate outstanding earnings from your new business अभी तुमने नया बिजनस स्टार्ट ही किया है और तुम यह expect कर रहे होगे मुझे बहुत ही outstanding earnings मेरी कमाई हो जाए बहुत ज्यादा तो ऐसा नहीं होता है अभी तो तुमने स्टार्ट ही किया है तो इट विल टेक सम टाइम सम कुछ टाइम तो लगेगा तो क्या एक्जामपल दिया है रोम वोज नौट बिल इन अ रोम को आज तो हम बोलते हैं इतना भव्य है यह है वह है लेकिन वह एक दिन में नहीं बनना है तुक्क विल ऑगेट अगर आप इसको लिट्रлан दीखिएंगे कि बार काया होता और इसको समझतु हैं कि वाल टीकेट होकर मारना इसको समझेंगे औरीजिन को समझ आगे तो आप के लिए याद रखना वबहुत ही आसान हो जाए कि कैसे हुआ एक पर्सन है कोई पर संसu साइड करता है रसी लगाता है उपर से किसी भी चीज से वो अपने को बांधता है, तो नीचे टेबल, चेर, कोई ना कोई supporter वो लगाता है, जिसको जब उसको suicide करनी होती है, तो उस support को अपने पैर से खटा देता है, तो उस support में जब कोई person बाल्टी रखता है bucket, ठीक है, तो मरने के लिए उसको क्या करना पड़ेगा उस बाल्टी को ठोकर मारना पड़ेगा सपोर्ट को हटाना ठड़ेगा ठीक है तो उस सपोर्ट को जब वो हटाएगा तब वो मर जाएगा क्लियर तो क्या मीनिंग हो गया to kick the bucket to die यहां पर यह परसन है यह बाल्टी ठीक है यह इसने बाल्टी को ठोकर मार दी to die यह जो है यह इसके जुल्फें है यह कोई तोता नहीं है यह इंसान ही है clear the old man kicked the bucket a few hours ago old man की death हो चुके कुछ time कुछ दिर पहले step up the plate का मतलब होता है किसी चीज की जिम्मेदारी लेना take a responsibility ठीक है यह देखो यहां पर यह जो गेम है baseball American game है ठीक है और इसन जो जहां से हुआ baseball game से इसका origin है जब कोई batter जब कोई batter क्या करता था home plate में लब यहां चला गया है वो ठीक है उसने command संभाल ली है उसने अपनी party अपने team की जो victory है जो जीताना है team को उसने संभाल लिया है कि हाँ अब मैं आ गया हूँ और अब जीत जाएंगे याने कि home plate पे ना step up the plate इस plate के लिए ठीक है similarly cricket में जैसे बोलते है ना crease संभालना ठीक है वही यहां पर है ठीक है तो take action in response to an opportunity or crisis जब कोई मुश्किल हो मुश्किल समय हो तो अपनी जिम्मेदारी लेना कमान संभालना क्या होता है step up to the plate left handed का मतलब होता है देखो हमारे दो हैंड लेफ और राइट तो ऐसा comment जैसे for example कोई इंसान बहुत ही मोटा है आपका cousin बहुत ही मोटा है और बहुत अच्छी से shirt पैन किया है है shirt तो अच्छी है लेकिन उसका पेट इसके तोन इतनी ज्यादा है कि वह बटन खुल रहे है और आप उसको बोलते और यार तुम तो बहुत स्मार्ट लग रहे हो ऐसे लग रहे हो तो एक्षिल में आप उसको सही कमेंट कम्प्लिमेंट नहीं दे रहे हो ठीक है आपका जो कम्प्लिमेंट है वो सही नहीं है सही किस वे में आप उसके इंसल्ट भी कर रहे हो और उपर से कमेंट कर रहे हो ठीक है तो ऐसे कमेंट के लिए आता है लेफ्ट हैंडर कमेंट कमेंट comment नहीं compliment in sincere इसका जो और इजन है वो और इजन एस टूडेंट वाइल एनिमल से ठीक है जो एनिमल्स होते हैं जो हम जो हमन है तो फाइट करेंगे तलवार है धनूश है और बहुत सारी चीजें है गन है जिससे लड़ाई करते हैं हाथों से भी लड़ाई करते हैं ठीक है जो फाइल एनिमल्स होते हैं वो किसी भी चीज को लड़ाई करना फाइट करना तो किस से कर सकते हैं उनके पास दो ही हथियार होते हैं उनके दो ही वैपन होते हैं एक उनके टूथ और डूसरा नेल ठीक है उनके क्या थियार होते हैं टूथ और नेल उनका हथियार होते हैं मतल फोर्स लगा देते हैं तो उसके लिए क्या आता है फाइट टूथ है नेल टू ट्राइब वेरी हाड टू अचीव सम्थिंग किसी चीज को अचीव करने के लिए अपनी पूरी एनरजी पूरा फोर्स सब कुछ लगा देना क्या हो जाएगा फाइट टूथ है नेल पेपर टा हाइग जास का देख्राइगा लेकिन जैसी है लेकिन जीसा के पावर्फुल लग रहा है बंट एकुल अच्छ फीर ठीक है सुजाता का बिल्कुल सही है पर यह अव्यसित है नहीं है ज्यासे हम भी हिंदी में घर पे भी हमें बोलते है कि तो काग जी पहलवान है तो पहलवान है लेकिन काग जी का बना हुआ है ठीक है तो वैसे ही person or organization that appears powerful but actually is not लग रहा है powerful है but actual में वो powerful नहीं है that is paper tiger go against the grain grain क्या होता है grain का मैं हमने तो एक meaning सुना है अनाज बिल्कुल सही बात है grain का एक meaning होता है अनाज बिल्कुल ठीक है और grain का एक meaning होता है natural direction natural direction किसी भी चीज की natural direction natural direction of something किसी भी चीज की एक natural direction होती है बालों की भी एक natural direction होती है कोई animal है कोई भी अनिमल है तो उसकी जो बाडी पे जो hear है ठीक है उनके बीध डारेक्शन है आप उस डारेक्शन में जिस डारेक्शन में है आप ऐसे हाथ फिरा होगे जिस डारेक्शन में तो आपको स्मूथ लगेगा आप जैसे उसका opposite जाओ आपको कैसा लगेगा रफ लगेगा तो किसी भी चीज की जो natural direction है उस direction को बोलते है grade जैसे लकडी होती है इसका origin है इस idiom का wood से ठीक है wood से इसका origin है जैसे लकडी है तो जो लकडी में भी direction होती है और उसी को use करते हैं कारपेंटर उसको काटता है ठीक है क्योंकि जहां पर उसकी वो लकीरे बनी हुई है जो grains बनी हुई है और grains के साथ उसको वहां से काटेगा तो उसके लिए आसान रहेगा उसको ठीक है और उसके against जाएगा मतलब विपरीत जाएगा तो उसके लिए मुश्किल होगा वो चीज ठीक है Go against the grain याने कि जो natural है जो normal है जो fair है जो एक standard set हो गया है कि ये सही है उसके विपरीत जाना उसके विपरीत जाना क्या होगा एक भी बच्चे का सही answer नहीं आ रहा है राइट answer देखो यहां से समझो ये लकडी है ठीक है इसके जो grains बनी हुई है उस direction में उस direction में कुछ करेंगे तो वो क्या होगा grain के साथ होगा लेकिन उसके opposite जाएगे तो वो क्या हो जाएगा against याने के जो चीज नॉर्मल है ethically सही है morally acceptable है उसके flow में करना आसान होता है और उसके against जाना मुश्किल होता है यहां देखो how to accept जिसको accept करना मुश्किल हो और do something as it is against our rules जो हमारे rules के जो हमारे system है हमारे morals है उसके against है इसलिए उसको accept करना क्या हो रहा है थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है वो होता है against the grain जो बहाव है जो system है उसके विपरीत जाना clear वो इसके लिए आता हिंदी में उल्टा जाना ठीक है जो चल रहा है उसके एकदम उल्टा चला जाना क्या होगा go against the grain याने something in conflict with one's value system back in saddle क्या होता है जो एक leather की seat होती है जिसके उपर कोई जो जो horse के उपर बैठते है जो की and all वो जो बैठते है उसके उपर जो seat है उसको क्या बोलता है student saddle कैसे याद करेंगे इसका इसके पीछे क्या है कि जैसे देखो जो भी जो की होते थे जो race में जा रहे है race में गए गुर सवारी की race में गए तो वहां इसी race में मालो hurt हो गए कहीं पर चोट लग गई चोट लग गई तो कुछ दिन तक तो riding नहीं करेंगे वो horse ride नहीं करेंगे लेकिन जैसे ही ठीक हो जाएंगे वापस कहां आ जाएंगे सेडल में आ जाएंगे याने वापस अपनी ड्यूटी को रिजूम कर लेंगे सेडल पे वापस आ जाना याने अपनी ड्यूटी को जॉइन कर लेना वापस जॉइन कर लेना रिजूम कर लेना Red Letter Day, Rose Day, यह तो बच्चों को लड़कों को खूब याद होगा कि Rose Day कौन सा है, Chocolate Day कौन सा है, Teddy Day, Hug Day, सब याद होगा क्यों? Rose Day, Holiday, Birthday, Red Letter Day, देखो कालेंडर में क्या होता है कि बाकि सारे जो भी कलर में लिखे हो लेकिन जो कोई memorable day होता है उसको red color में लिखा जाता है आपके फोन में देखो, जो भी छुट्टी का दिन होगा, जो भी memorable day होगा, उसको कैसे लिखेंगे? Red से, तो Red Letter Day क्या हो गया? A important day or day that you will remember because of something good happened then, क्या हो जाएगा? Red Letter Day, जब युद हुआ, उस युद में वहां उसका जो सैनापती है, सैनापती मारा गया सैनापती के मारे जाने से, सैनापती के मारे जाने से, थोड़ा सा क्या हुआ? कि उसे ना पती ने क्या किया जो उसका खजाना था इस ओर जो ट्रेजर था उसका जो अंगे कहीं पर च्पा दिया अलग अलग खजाने भी ओते थे ठीट है तो एथिंस वाले अथिंस जो थे तो इसी किसी ऑब कली का छ gwीट стать देलफी के पास गए ठीक है जो आगे बताता था यह बहुत फेमस था जिसके पास में अलेक्जेंडर के फादर फिलिप भी गए ठीक है और एकल ओफ डेलफी के पास गए पुछने के लिए कि भी कहां छुपा हुआ है वो खजाना बताओ तो उन्होंने बुला कि जितने भी पत्थर यह प Вहीं उन्हों सभी पत्थरों को पलट पलटной के देखना है जह जाना है वह उसी में किसी प्त्थर के नीचे क्लियर उसी उनमें से किसी पत्थर के नीचे है मतलब यहाँ से उन्होंने फिर लेट जो इडियम है नो स्टोन अंटर्ड हर संभव परियास करना अपने ऐसा बहुत बार मुवीज में देखा होगा कि किसी मुवी का ऐसा सीन होगा कि हीरो या हीरोईन है वो किसी से बात कर रह है बहुत अच्छे से वो गाइड कर रहा है किसी जंगल में गए या किसी ऐसी जगह चले गए है रास्ता भटक गए है और एक परसन मिलता है जो बहुत अच्छे से बात कर रहा है बहुत आपको अच्छे से एंटेटेंड कर रहा है आपकी है चीक है और आपको लग रहे है कि हाँ यार यह तो बहुत अच्छा इंसान है और ठीक है लिकिन आप जैसे ही उसके पाउं के तरफ देखते हो और आप उसके पाउं उल्टे दिखाई दिते हैं उल्टे है ना आप वहां से भाग जाते हो क्योंकि आपको पाउं देखते हैं क्या लगता है यह तो चुड़ा ऐसे ठीक है वो इस तरह के होते हैं तो वहां से क्या पता चोलता है कि जो आदमी हमसे बहुत नाइसली बात कर रहा था उसके पीछे उसका कुछ इविल इंटेंशन था ठीक है तो जैसे यह जो यूज है क्लोवन हूफ का वो भी इस तरह से है कि कोई इंसान जिसके कुछ ब इंटेंशन थे ठीक है तो राइट आंसर होगा इविल इंटेंशन आज दो फ्लाइज देखो आप सोचोगे कि मैं क्रोव फ्लाइज को किस तरह से यह इडियम है स्टूडेंट पहले क्या होता था जब नेविगेशन नहीं था तब क्या था कि कहां जाना है किस टरेक्शन म तो बहुत दूर चले गए हैं जाते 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 सब तरफ समुदर है पानी है तो वह क्या करते थे शिप के अपने साथ में बहुत सारे क्रोव लेकर जाते थे ठीक है उन क्रोव को वह लेकर जाते थे और जब भी उनको नेविगेट करना होता था कि कहा सबसे नियर्बाय लेंड कहा होगी जैसे मालो वो भी पानी के बीच में उनको दिख रहा है कि चारो तरफ पानी है लेकिन नियरबाय जैसे मालो कोई इंसान है ठीक है वो ये पानी के अंदर है पानी के अंदर वो यहां है अब उसको यहां भी पानी दिख रहा है सब तरफ पानी दिख रहा है और यहां पर क्या है लेंड है यह क्या है लेंड है अब यह लेंड उसको नहीं दिख रही है clear तो वो क्या करता था यहां से उड़कर के सीधा लेंड पे जाता था जो shortest route निए तो इससे उनको बहुत help मिलती थी ये find करने के लिए कि भी नियरस लेंड कहां है जहां पर हम अपने जहाच को ले जा सकें टो यहां से ही से लियम का और इजन क्या बना दा शॉर्टेस रूट एक ये भी है और स्ट्रेट लाइन के लिए भी इसको यूज करते हैं ठीक है इनस्ट्रेट लाइन जो होता है उसके लिए क्रो कि जो and crow का जो fly है उसको किस लिए बिल्कुल स्ट्रेट लाइन के लिए जैसे हमने मेक बी लाइन किया था या देना वो भी लगबग इससे मिलता जुलता एडियम था कि डारेक्ट वहीं उस पॉइंट पे चले जाना जहां एकडम जो जरुद की चीज़ा है या डारेक्ट सीधा व जरुट है उसके तो तीन ही है बट जगर देखें बाइरोड देखें तो क्या है पांच दा मदर इन लो डेलीप्रेटली मदर इन लो ने जान भूज के रेंड ओन दा न्यू ब्राइड प्रेड वेंड शी आस हर तो चेंज दाड्रेस ओफ हर चॉइस आप लोग शादी में जाते हैं ठीक है शादी में जो जैमाला का टाइम है स्टेज पर जाने का टाइम है उस टाइम पे जो ब्राइड ब्राइड की एंट्री हो रही है अब ब्राइड की एंट्री हो रही है और ब्राइड जो है वो चल के जाने वाली है अपने जो ग्रूम है उसके पास जारी है तो ठीक है दुले के पास जारी है अब क्या हुआ अब क्या होना था मैम अब यह हुआ कि बारिश हो गई जो ब्राइड आ रही थी पीछे वीचे उसके पूरे लोग उसकी सहेलिया उसके लोग उसको लेकर आते हैं बहुत सारी ऐसे जो डोल वाजा एंड ओल सब कुछ है है न बैंड बाजे के साथ में ब्राइड आरही है और स्टेइस पर जाने की तरहिश पी रहे है उसी ठाइम पर बारिश हो गुए बहुत तेज तेज तो ब्राइड को तो छोड़ चाळ के साब भग जाएंगे जो एक मोमेंट था जो एक लड़की प्रच्पन से ही माबाप बोलते हैं बड़े बरतन में मत खाओ, तो तो बच्चा छोड़ देते हैं, तो बच्चा छोड़ देते हैं, नहीं खाऊँगी, मेरी शादी मुझे बारिश नहीं चाहिए पर आज कुल जो ट्रेंड के अकॉर्डिंग तो बहुती गाडन्स होते हैं, बड़े बड़े गाडन्स होते हैं, नहीं बेश आदियोते वो ओपन होते हैं, ठीक है, पूरा स्टेज अंड और सब कुछ ओपन होता है, तो फिर वहां पर अगर बारिश होगी तो पूरा कुछ भी चल रहा है, उसमें अगर बारिश हो जाएगी, ठीक है, अगर बारिश हो जाएगी तो क्या होगा, वो सारे जो भी लोग कठे करके लाए हैं, ठीक है, वो सारे क्या होंगे भाग जाएगे, तो काम जो है, खराब हो जाएगा, very good to spoil a moment, किसी moment को spoil कर देना, spoil somebody's pleasure, किसी pleasure को spoil कर देना, किसी की खुशी को pleasure को spoil कर देना, खराब कर देना, जैसे mother-in-law, जो famous होती है, सास की वो अपनी जो दुलन बहु है, वो कैसे कपड़े पहने, क्या करे, उस पे बहुत ही orthodox type की होती है, ठीक है, initially I thought I could participate in the international scholars contest, but when I saw the preparatory material, I filling the blank, sentence बोलना चाहता है, कि initially, शुरू में, initial मैंने सोचा था, कि मैं international scholar contest में भाग ले लूँगा, मतलब participate करूँगा, but क्या हुआ, जब मैंने preparatory material देखा, तो मैंने क्या कर दिया, I, क्या, इन में से कौन सा idiom यूज होगा, इन चारों में से, miss the bot, miss the bot का मतलब होता है, किसी opportunity को miss कर देना, किसी opportunity को उसका lab उठाने में थोड़ी late कर देना, किसी opportunity को grasp करने में थोड़ी late कर देना, वो होता है, miss the bot, hit the bull's eye, hit the bull's eye होता है, बिल्कुल सही जगह पर, बिल्कुल center में निशाना लगाना, चीक है, hit the bull's eye, clear, हो सकते हैं कि युदोनों, नहीं हो सकते, क्या हो सकते हैं, फिर देखो, get got cold feet, या made a scene, made a scene, made a scene का मतलब होता है, publicly, noise create करना, चिलाना, ठीक है, angry हो जाना, ठीक है, वो होता है made a scene, हम बहुत बार, आपने सुना भी होगा, लोगों को बोलते हुए, कि यार scene create मत करो, ठीक है, लोग देख रहे हैं, scene create मत करो, तो वो क्या है, make a scene, right answer will be got cold feet, cold feet का मतलब होता है, कि जो situation, जैसे कोई decision लेना है, कोई decision, कोई चीज planned हो गई है, और last moment में आप उसको छोड़ देते हो, आप डर जाते हो, कि मुझे ऐसा नहीं करना है, आप डर के वो काम करना छोड़ देते हो, last moment में भाग लेते हो, वो क्या है, cold feet, cold feet का origin जो है, वो military phrase से है, military phrase में जो soldiers बैटल में नहीं जाना चाते थे, तो वो एक excuse देते थे, उनका excuse यह होता था, कि मैं इसलिए नहीं जा पाया, क्योंकि मेरे पाउं जो है, वो ठंडे पड़ गए थे, इसलिए मैं आ नहीं पाया, इसलिए मैं जा नहीं पाया, ठीक है, तो वहाँ से उन्होंने क्या बोला, कि ठंडे पड़ गए, actual में वो डरकर, उस युद में जाने से, बैटल में जाने से डरकर, यह ऐसा बोलते थे, तो वहीं से यह cold fit का मतलब क्या हुआ, कि आप दरकर भेभीत होकर, आप किसी situation में last moment पे भाग जाते हो, तो क्या हो गया, cold fit, fit as a fiddle, देखो, healthy and strong answer होगा इसका, आपने देखा होगा, in the pink मैंने पहले करवाया, वह idiom, in the pink, जब इंसान अच्छी health में होता है, जब इंसान अच्छी health में होता है, तो उसकी जो skin का जो color है, वो क्या हो जाता है, पिंकिश लगता है, उसकी चेहरे पे glow जो पिंकिश दिखता है, वो किसकी वज़े से, क्योंकि वो अपनी अच्छ a year में है, तो वैसे ही, fit as a fiddle, fiddle, kya है, violin? violin के tar, जो और पूरे अच्छी से, अगर fit है, तभी वो, अच्छे sound produce कर सकते है, तो अगर वो अच्छे से, अगर fit नहीं है, तो अच्छे sound produce कर सकते है, तो अगर वहीं से बना कि बिलकुल सही, violin जतना fit है, याने के बिलकुल strong है, healthy है clear इसको आप इस image से बहुत अच्छे से relate कर सकते हो इस फिट का मतलब यहां सिर्फ fitness से नहीं यहां पर boiling के जो wires है जो strings है वो fit है अच्छे से तो वहीं से idiomatic form में बन गया कि बहुत ज़्यादा strong healthy out of the woods wood माने लकडी होता है यह आप लोगों ने सुना होगा लेकिन ऐसे बहुत सारे idioms है जिन मैं सोरी ऐसे बहुत सारे noun है जिनका meaning s लगने से change हो रहा है जैसे quarter और quarters मैंने quarter quarter और quarters आपको पहले भी बता है quarter माने one fourth होता है quarters मतलब रहने की जगया हो जाती है simply wood जो है wood माने लकडी होता है और woods जो क्या woods किसके लिए यूज होता है छोटे जंगल के लिए यूज होता है तो जब किसी जब कोई इंसान किसी जंगल में चला जाए जब कोई इंसान जंगल में हो तो कैसा महसूस करेगा वह ऐसा महसूस करेगा कि पता नहीं कब शेर आ जाए कब भालू आ जाए कब चीता आजाए और मेरी जिन्दगी से मैं हाथ दो बैठा हूँ मतलब वो ऐसी परेशानी में फस जाता है यहाँ पर चारो तरफ ट्रबल ही ट्रबल है और वो कैसे भी करके उस situation से बाहर निकलने की कोशिश करता है ठीक है और जब वो उस situation से बाहर आ जाता है जब वो वो वोड से बाहर आ गया, जंगल से बाहर आ गया तब वो रहत की सांस लेता है कि हाँ भई मैं ट्रबल से बाहर आ चुका हूँ तो वही से इसका मीनिंग क्या हो गया है कि अब मैं ट्रबल में नहीं हूँ No longer in trouble snail होता क्या है यह होता है बच्चे snail ठीक है एक small animal होता है जो बहुत ही धीरे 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 चलता है जो बहुत ही धीरे धीरे चलता है उस animal को बोलते हैं उस animal क्या है snail कई जगे पर snail को खाया भी जाता इवन ठीक है तो इस animal उस snail की pace कैसी है उस snail की pace क्या है student बहुत ही क्या है जिंगा तो शायद prone को बोलते है न हिंदी word तो ठीक है कुछ snails को खाया भी जाता है तो जो वो दीरे दीरे चलते हैं वैसे ही very slowly यहां से आ गया है ट्राफिक है शोट टो स्नेयल पेस कई पर हम देखते हैं कि बहुत ही धीरे धीरे चलता ट्राफिक तो डू सम्थिंग वेरी स्लोली कोई चीज को बहुत धीरे धीरे करना तो गिव सम्वन दा कॉल शोल्डर यह भी आपका झाना इसवाज oh shit गरम इसरी ऊच्पन लुक्रोल इस हिए जाना घाप । हम घर कोई बहुत परम सा खाना को परोश्टे हैं कि हमारे किस्टम लेंग इसे Minowxo oh अटीथी चेंश शोरा उनल ह्पते हमें और आएशपन होता है अश्क्याजने राज़िन बहुत हो हम तो उन लोगों ने क्या कि आसे गैस्ट जो नहीं चाहते हैं हमारे घर आए उनको फ्रिज से निकाल कर थंदा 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 फ्रिज से निकाल कर थंदा थंदा खाना प्रोज दिया यानि अगर आपके साथ में ऐसा कोई ट्रीट करें जब आप किसी के घर जाओ, तो आप दुबारा जाओगे क्या, अगर आप में थोड़ी सी भी, थोड़ी सी भी self-respect है, तो आप वहाँ नहीं जाओगे, आप समझ जाओगे कि मुझे इग्नोर किया जा रहा है, याने किसी को इग्नोर करवा दिया, ठीक है, इग्नोर कैसे किया ठंडा शोल्डर पर उसके, तो क्या बना, टू इग्नोर समवर, बी लाइन, इसका औरीजन इस तरह से है, कि जो हनी भी होती है, जब उसको पता चल जाता है, नेक्टर को फाइंड कर लेती है, जब हनी भी नेक्टर, जो एक स्वीट लिक्विड होता है, ठीक है, जो स्वी अपने हाइव में जाती है, अपने हाइव में जा करके, दूसरी हनी बीज को जो वैगल डांस करके, ये सिगनल देती है, कि मुझे क्या मिल गया है, नेक्टर मिल गया है, तो वो जो सिगनल वो डांस करके देती है, उससे समझ में आ जाता है, दूसरी बीज को, और वो उसक तो आप बोल रहे हो कि लाइन में खड़े हो जाना, stand in a queue, वो नहीं है, इसका मतलब क्या है, जो आपका main जगह है, जैसे गुड़ होता है, मख्यां सारी उसके उपर आजाती है, आजाती है ना, उसकी काम की चीज़ है, वैसे ही direct उसी तरफ चले जाना, जहां, जितना जल्द उस game में क्या होता था, कि जब दो player खेल रहे हैं, तो खेलते खेलते एक player इतना पीछे रह जाता था, इतना पीछे रह जाता था, कि उसके जीतने के chances ना के बराबर हो जाते थे, तो इस situation को भी लर्च का आ जाता था, जो दूसरा player है, जो पीछे रह गया है, वो अब आगे नहीं जा पाएगा, धीरे धीरे, वो ऐसे situation में हैं, जिससे वो आगे नहीं बढ़ सकता, धीरे धीरे इस idiom को, left in the large, एक game जिसमें दो player है, एक player पीछे रह गया, इतना पीछे रह गया है, कि वो अब जीत नहीं सकता, धीरे धीरे इस word को, इस situation को modify करके, इस sentence को modify करके, किस ऐसे यूज किया जाने लगा, एक ऐसे person के लिए, जो बिचारा helpless condition में है, और आप से support चारा है, और आप उस person को ऐसे condition में छोड़ कर चले जाते हो, तो उस situation के लिए use होता है, left in the large, क्या होता है, left in the large, यानि एक person जो आपके लिए, आपके उपर dependent है, ठीक है, आपसे help के demand कर रहा है, और उसी situation में उसको छोड़ कर चले जाना, क्या होगा, left in the large, अब देखो, be deserted when one is in trouble, of the first water का मतलब होता है, student, क्या, of the best quality, कोई भी चीज जो best quality की है, high quality की है, उसको क्या बोला गया, of the first water, इसका origin, origin ध्यान से समझेंगे, इसका origin इस तरह से है, इसका origin diamond trade से है, diamond की, diamond जो है, उसकी quality को किस से assess किया जाता था, उसके color से, याने कि जो diamond, जो diamond जितना पानी के color का होता, वो उतना ही क्या होता, अच्छी quality का होता, superior quality का होता, ठीक है, तो of the first water का मतलब क्या होता, बिल्कुल, जो अच्छी quality का है, diamond, वो बिल्कुल first water है, धीरे, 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 क्या होगा, कि उसकी, जो quality है water की, वो दुंदली होनी start होरी है, तो वो second, third पे चला जाएगा, और जो color वाला है, वो तो सबसे lowest category का हो जाएगा, Got my point? तो जो diamond, सबसे अच्छी quality का है, वो कैसा हुआ, first water, clear? इसको किस से चेक किया, water के साथ, समझ में आया? और अभी, पहले तो ये diamond के लिए use किया गया, बट अभी इसको कोई भी person thing के लिए भी use किया जाता है, जो best quality का है, ठीक है, best quality का कोई भी चीज़ है, उसके लिए क्या use कर रहे है, of the first water, इसका origin समझेंगे, फिर आप खुदी answer कर देंगे, क्या होता था, कि Roman Catholic Church की हम बात करने हैं, उस time क्या हुआ कि, जैसे for example, जो भी पादरी होते थे, ठीक है, जो भी पादरी है, जो भी वहाँ चर्च में लोग हैं, जिनोंने अच्छा काम किया है, ठीक है, अच्छा काम किया है, तो उस इंसान को आगे, जब वो मर जाता था, जब उसके death हो जाती थी, तो उसको संत की उपादी देते थी, ठीक है, जैसे आप हिंदी आप देखो, Mother Teresa को भी उपादी मिली है, तो जो इंसान जिसने अच्छा काम किया है, उसकी death के बाद में, उसको संत की उपादी देना, जिसको canonization बोलते थे, ठीक है, अब उस process में क् कि उस process को fair करने के लिए, उस process को उसमें कोई fault नहीं हो, कोई flow नहीं हो, तो उसको fair करने के लिए, क्या किया जाता था, जैसे, जैसे आप देखो, जो भी इंसान है, किसी पर भी अपराद, किसी ने कोई गलती किया है, ठीक है, तो क्या होगा, एक आदमी बोलेगा, इसने ग argument देगा, होता है न, चीक है, वैसे ही, चर्च में एक परसन को अपॉइंट किया गया, जिसका नाम दिया गया, devil's advocate, लेटिन में यह है, advocators, diabetes, जो है, devil के लिए, यूच हुआ है, एक ऐसे परसन को अपॉइंट किया गया, जिसका नाम था, devil's advocate, तो devil's advocate क्या करता था, बात conversation क को आगे बढ़ाता था, just for the, like, और ज्यादा discussion बढ़े, और ज्यादा information पता चले, wrong statements देता था, ताकि कोई उसको justify कर सके, बिल्कुल ठीक है, right answer होगा, A, पीजन होल, पीजन होल तो जानते ही होंगे, आप इस तरह से ही जो shelf में, पीजन को रखा जाए, ठीक है, इसको पीजन मान लो आप, ठीक है, shelf में, जो पीजन को रखते थे shelf में, right, पीजन होल को जिस तरह से shelf में रखा जाता था, वैसे ही post office में, जैसे कोई letter है, letter आया, जिसको कहीं post करना है, कहीं पर deliver करना है, right, तो उसको, उसकी एक broad category के रूप में, जैसे for example, यह जैपूर का letter है, तो जैपूर में तो बहुत सारी जगह होंगी, ठीक है, अब जैपूर के shelf में उसको डाल दिया, यह डली का है, यहाँ, ठीक है, जैपूर के पास tonk का है, इसमें, tonk में भी तो particular होगा, तो उसको, उसके बारे में detail में information जाने बिना, detail में information जाने बिना, पहले से ही एक बस idea लगा कर, जस्ट देखकर उसको fit कर देना, ठीक है, जैसे देखो, यहाँ पर देखो, यह जो पीजन इस तरह से रहते थे थे ना, पीजन, ठीक है, to decide that someone or something belongs to a particular type or group, specially without knowing much about them, जादा उनके बारे में, जादा उनके बारे में जाने बिना, जादा उनके बारे में बात किये बिना, जादा उनके बारे में सोचे बिना, ठीक है, just क्या कर दिया, कि उनको एक चाप लगा दी उनके उपर, तो उसके उपर एक चाप लगा दी, जैसे आप देखो, कि कुछ-कुछ actors होते हैं, जो पहले initially किसी movie में जैसा भी role play करते हैं, तो उनको आगे भी वैसे ही role मिलते हैं, जो romantic roles में आता है, तो आगे उसके उपर एक चाप लगा देते हैं, कि यह तो romantic में चलेगा, ठीक है, comedy में तो चली नहीं सकता, ठीक है, तो इस तरह से एक चाप लगा देना, उसके लिए योज होता है, to piece and whole, to type cast someone की एक ही तरह की उसकी category को बना देना, एक ही तरह से उसको, कि यह इस type का है, इस part का है, उसके लिए क्या आ जाएगा, to type cast someone, to piece and whole, Romans और Greeks जो है, वो यह मानते थे, कि जो गर्मी के दिन होते है, क्योंकि गर्मी के दिन, क्यों आते हैं, क्योंकि जो एक serious, जो star होता है, dog star serious, जो सबसे brightest star होता था, वो अर्थ के बिल्कुल पास हो जाता था, ठीक है, तो वो अर्थ के बिल्कुल पास हो जाता था, उस वज़े से बहुत ही गर्मी रहती थी, ठीक है, एक तो यह थे, तो सूरज के साथ ही उगता था, और उसी के साथ ही छिपता था, तो वो जो period था, वो क्या हो गया, बहु क्या हुआ जल्دी बताओ डूग के से लिया है जो डूग स्टार शीरियूस के पास जब हमारी अरस आ जा जाती है उस वजह से जो गर्मी होती थी कहां से वर्ड लिया डूग और वह ऐसा इसलिए करते थे कि उनका यह मान जिससे फसल अच्छी हो कि अगर हम डोग की बली चढ़ाएंगे डोग का सेक्रिफाइज़ करेंगे तो अच्छी फसल होगी क्यों कि वो यह मानते थे कि जब ज्यादा गर्मी हो जाती है तो गर्मी की वजह जैसे जो डोग्स होते हैं वो बहुत ही खुंखार हो जाते हैं फेरोशियस हो जाते हैं बहुत ज्यादा ठीक है तो बहुत ज्यादा फेरोशियस जो डोग हो जाते हैं तो इसलिए उनकी बली दे देते हैं कि भी ठीक है अच्छी फसल हो जैसे रेबीज को रोकना है तो भी ड रोट ज्यांदा होगी यानिके बहुत महेंगा बॉंभ ऐसा तो नहीं हर किसी के पास में बोम बनाना बहुत क्या है महिंगा पड़ता है तो जब हम किसी चीज के लिए बोलते हैं कि यह ची isומे लिए बोहत महिंगी है यह मेरे लिए क्या है cost a boom clear very expensive to cost a lot of money बहुत ज्यादा पैसा खर्च करना देखो two cents की बात करें two pennies की बात करें तो बहुत ही छोटा सा amount होता है बहुत ही छोटी सी value होती है तो इसका development इस तरह से समझेंगे इस area को कि जब हम किसी situation में अपनी को राय देते हैं तो राय देने का तरीका क्या होता है एक तो थैं और यह की ठीक है मेरा कि मतलब कि बहुत ही छोटी है मतलब बहुत ही नगणिया इसको बificial सकते small amount किया है कि आप इसको consider करो तो करो नहीं करो तो कोई बात नहीं ठीक है तो मेरी just एक छोटी सी राय है यह तो उसके लिए use होता है my opinion my two cents किसके लिए हो जाएगा my opinion के लिए ठीक है समझ में आया जैसे कि for example इसका अगर हम Bible में देखें तो इसकी जो कहानी है वो इस तरह से थी कि जीजस ने जैसे मालो कोई मंदिर बनवाना है तो यरुसेलम में मंदिर बनवाना है तो जो wealthy वहां के लोग थे wealthy patrons थे उन patrons को उनने बहुत सारा पैसा दिया बहुत सारा पैसा दिया ठीक है और दान में और जो एक विडो थी बहुत एक्स्रीमली पूवर विडो थी उसने जस्टू सेंट्स दिये तो जीजस ने उसका बहुत फेवर किया और उसने बोल दूसरों को लगा या इसका इतना फेवर क्यों जीजस ने कहा कि तुम्हारे हो तो बहुत सारा पैसा था और तुमने उसमें इसमार बहुत सारा दे दिये तो क्या हुआ। कि लिए बहुत बचा के रखा लेकिन उसने थी चरीनि थी सेंट्स ते स wrapiest है तो इससने पैसे देकर कियい एक्ष्वल में क्या हिआ टिया उसने पैसे ले कर उसमें राय में स्कि राय दी कि मेरी राय है कि हां ऐसा होना चाहिए तो टू सेंट्स का मतलब क्या हो जाता है student's opinion आपकी opinion clear यह हो गया 2 cents, 2 coins बोल सकते हो, 2 cents बोल सकते हो, 2 pennies बोल सकते हो, पैसा होता है बच्चे once opinions or thoughts just to add my 2 cents but I believe changing the design will be a better idea ठीक है मैं जस्ट एक अपना राय दे रहा हूं मानो नहीं मानो छोटी सी राय है तुम्हारी च्वाइस है ठीक है कि यह जो design को अगर आपन चेंज कर लेंगे तो यह बेटर आइडिया यह बैटर आइडिया होगा हाँ you snooze you lose इसका origin मैं आपको बताती हूँ क्या हुआ था जिस तरह से हमारे यहां पर mattresses के ads आते हैं advertisement आते हैं जैसे sleep well है कि वो बहुत अच्छा mattress है आप उस पर बहुत comfortably बहुत time तक और अच्छी नीद आपको आएगी sleep well खरीद हो है ना ऐसा आता है ads हाँ वैसे ही 1968 में अमेरिका में एक mattress का एड आया था उस mattress के ad में क्या था कि उन्होंने एक ऐसी situation दी जिसमें कि एक person जो मानलो कोई competition हो रहा है औलम्पिक का या कोई भी competition हो रहा है रेस का उस रेस के competition में वो person participate कर रहा है और जैसे ही participation शुरू होने वाला होता है तो उसको बीच में वहाँ पर नीद आ जाती है वो सो जाता है ठीक है और उसके साथ के जितने भी competitors होते हैं वो रेस करते जाते हैं और वो आगे निकल जाते है वो जब नीन से जागता है तब यह देखता है कि वो यह बोलता है कि क्या मैं जीत गया तो उसका जो referee होता है वो बोलता है कहां तुम कहां जीतोगे नो वे कोई possible ही निया है कि तुम जीतो तो वहां पर वहां से उन्होंने ad को आगे बढ़ाया और उन्होंने बोला कि अगर यह अच्छे mattress पे सोता रात को तो आज इसको इस टाइम पर जबकी नहीं आती अब वो जबकी आई यह स्नूज स्नूज मतलब छोटी सी जो नींद होती है उसने स्नूज ली इसलिए क्या हुआ कि वो लूज कर दिया उसने ठीक है आपने देखा होगा कुछ जैसे वो होते हैं मंदिर होते हैं या कोई ऐसी स्पिरिच्वल संस्थाएं होती है जैसे ब्रह्म कुमारी है तो वहाँ पर मुझे आज भी याद है बचपन में जब हम सुबह उठते थी तो वहाँ एक गाना हमेश्या चलता रहता था जो सोवत है सोखोवत है जो जागत है सोपावत है ठीक है आपने भी सुनी होगी चीजे और बचपन से हमारे पेरेंट्स भी बोलते हैं कि भी जो सोएगा वो खोदेगा ठीक है वहीं सी एडियम क्या बना यू स्नूज यू लूज मतलब चीजों को हमें लाइटली नहीं लेना चीए है अगले एक रिच्टी नहीं होगा रइट आंसर होगा एं डोंट टेक इ Viel है नुयोग सटी में दो नीवीश्पेपर थे जिन दो नीउश पर थे वो सर्फ two cents में आते थे एन्यन टू सेंड्स जो बहुत ही छोटा सा अमाउंट है ठीक है वह वह अमाउंट लेते थे निउस पेपर के लिए तो यहां पर जो परसंथा जोसेफ पुलिटचर जोसेफ पुलिटचर इस परसंद ने क्या स्टार्ट किया इस इस परसन ने नियूस पेपर में जहां पर पहले टू सेंट्स में पहले जहां टू सेंट्स में चार पेज आते थे इस परसन ने उसकी क्वांडेटी बढ़ा कर आठ से बारा पेज कर दी याने कि उतने ही पैसे में उसने नियूस पेपर के पेजेज को बढ़ा दिया दूसरा उसने क्या किया कि जो करप्शन था करप्शन के लिए भी उसने लिखना स्टार्ट किया करप्शन के लिए भी ऐसे ब्रश्टा चार फैल रही हो रहा है तो गौर्वर्मेंट के लिए भी लिखना स्टार्ट किया गौर्मेंट के अगेंस्ट भी लिखना स्टार्ट कि यह तीनों चीज़ें तो positive थी क्या क्या कि उसने quantity को बढ़ाया ठीक है उसने करप्शन के लिए लिखा उसने कार्टून्स इन्वाल कि यह सारे काम उसने किये ठीक है अब चोथा काम उसने क्या किया कि sensational ठीक है जैसे होता है कि आप देखते हो मीडिया वाले कोई भी खबर होती है उसको चोटी सी खबर होती है लेकिन उसको बहुत sensational सा बना देते हैं किसी ने साइड की तो कि यह सुसाइड नी था या मर्डर था क्या था इस तरह से भी उसने लिखना स्टार्ट किया ठीक है तो इस बंदे ने तीन अच्छी चीज़े की और यह भी सेंसेशनल तरीके से उसको न्यूस को भी उसने स्टार्ट किया तो वहां उसके संडे को क्या होता था न्यूस्पेपर में कार्टून जैसे यलो किड नाम से एक कॉलम था जिसमें वो कार्टून करेक्टर्स जैसे होता है न वहां तो वो उसका जो परसन था जो यह आते हैं इनकी आपस में खिंचाता नहीं रहती है आपस में यह वह competition इनका रहता था तो वहीं से कि yellow journalism words अब यूज होने लगा ठीक है yellow journalism किसके लिए यूज होने लगा ऐसी writing newspapers में that try to influence people's opinion जो लोगों के opinion को influence करने की कोशिश करें by using strong language and false information यानि संसनी sensational sensational बना दे जो है उसको बहुत बड़ा चड़ा कर ठीक है उसके लिए क्या आने लगा yellow journalism long and fish long and fishes के कि plural fish भी को भी plural में consider कि a fishes me ठीक है different varieties का concept यहां लगता है ठीक है यहां पर right answer होगा material instruments बहुतिक जो संसादन के लिए जो लालसा है ठीक है बहुतिक लाब जो है उसके लिए क्या आता है laws and fish या laws and fishes ठीक है इसका origin समझें laws and fish का origin के बीचे जो कहानी है वो यह है कि Jesus जब कही जा रहे थे किसे town में गए तो Jesus को देखके उनकी पीछे बहुत सारे लोग हो गए ठीक है उनको follow करने लगे उनके पीछे चलने लगे इस तरह से शाम हो गई और अब उन लोगों को खाने का इंतजाम करना था ठीक है तो जो लोग थे वो 5,000 थे कितने थे 5,000 तो जो Jesus के पीछे जोर उनके शिश्य थे उन्होंने बुला कि अब इतने लोग है इनको खाना कैसे खिलाएंगे तो बोले अपने पास क्या है इनको खिलाने के लिए तो उन्होंने बोला गिए अपने पास तो पांच तो ये है ब्रैड जो लोज है ठीक है और ये दो हमारे पास में फिश है ठीक है इससे 5000 लोग कैसे खाना खाएंगे तो जीजस ने उपर देखा क्योंकि वो तो भगवान थे उपर देखा और वो इतनी मल्टिपल्स म खाना खतम ही नहीं हुआ फिर यहां से यह एडियम आया कि जो लोग थे वो जीजस के परवचन सुनने के लिए पिछे नहीं हुए थे वो उनको भूख पिछे ले गई थी कि भगवान है इसके पिछे रहेंगे तो खाने को मिल जाएगा तो वहीं से लोग्स एंड फिश का और रोंग साइड ओफ बैड क्या होगा समवन हुए इस हाविग अ हॉरिबल डे वर्किंग आज प्रॉम अबाउट तो एट नौट हाविग नाइट स्लीप तो मूव ब्यांड सम्थिंग यू रोंग साइड ओफ बैड देखो हम तो कैसे भी कहीं से भी बैड से उठे वक्त ज्यादा सोच समझ कि वह अपने बैड से उठते थे वह कहीं लेफ्ट साइड से ना उठ जाए कि उनको ऐसा लगता था कि लेफ्ट साइड से उठने से इंसान क्या होता है उसको ब्याड लग लेकर आता है उसकी लाइफ में बैड लक आता है और कुछ अच्छा उसक having a terrible day listen you need to prioritize सुनो तुम्हें prioritize करना पड़ेगा मतलब क्या तुम्हें पहले करना है क्या तुम्हें बाद में करना है है ना you can't have you can't have your तुम ऐसा नहीं कर सकते हो क्या नहीं कर सकते हो Achilles होता है कमजोर पॉइंट, वीक पॉइंट इसके कहानी मैंने पहले classes में तो सुनाई हुई है अब फिर से बता देती हूँ Achilles जो एक राजकुमार था जिसकी मदर थी 30 जब Achilles पैदा हुआ था तो उसका पूरी बाड़ी बहुती वीक था तो उसकी मदर को किसी जैसे होते है ना लोग जैसे जो महान, संत उसमें से किसी ने बोला था उसकी मदर को कि इसको स्टीक्स जो रिवर है स्टीक्स स्टीक्स रिवर में इसको ले जाओ और वहाँ पर इसको पूरा डुबो दो तो इसका जो पूरी बाड़ी है वो बहुत ही स्ट्रोंग हो जाएगी है ना ऐसा हम महाभारत में भी सुनते है कि दुर्योधन जो अपनी मदर उसकी मदर पट्टी खोलती है तो बोलते ही पूरी बाड़ी स्ट्रोंग हो जाएगी तो में कोई कुछ नहीं कर पाएगा तो वैसे ही उसको बोला कि इसको स्टीक स्रीवर में ले जाओ और वहाँ इसको डुबो देना इसकी पूरी बोड़ी स्ट्रोंग हो जाएगी तो उसके मदर ने क्या किया कि उसको हील वाले पाट जो उल्टा लटका कर हील वाले पाट से पकड़ लिया और पूरा पानी में डुबो दिया उसकी पूरी बोड़ी स्ट्रोंग हो गई बस जो हील का पाट था वो ही कमजोर रहा तो अकिलीस का हील का पाट कमजोर था सबका तो नहीं होता लेकिन वहीं से इडियम क्या बना अकिलीस हील याने कमजोर पोइन्ट वल्नेबल पोइन्ट तभी जो अकिलीस की जो डेथ हुई थी वो उसकी हील पर एरो लगने से ही वी थी otherwise उसको कोई मार नहीं सकता था ऐसी कहानी है अकिलीस हील नहीं हो सकता हीबी जीबी हीबी जीबी क्या होगा हिबी जीवीज होता है नर्वसनेस नर्वसनेस की जो कंडिशन है उसके लिए आता है हिबी जीवीज ठीक है paint the town red का मतलब होता है बहुत ज़्यादा enjoy करना bars में, clubs में जाना बहुत ज़्यादा enjoy करने के लिए use होता है paint the town red clear? right answer होगा finger in every pie तुम सभी pie में अपनी finger नहीं रख सकते हो याने कि तुम बहुत सारे बहुत सारे task एक साथ नहीं कर सकते हो तो इसको prioritize करो भई बहुत सारे task एक साथ नहीं हो सकते हैं इसका origin किस तरह से था देखो कई बार क्या होता है हमारे घर पे बहुत अच्छी अच्छी dishes बनी होती है और जब हम छोटे होते हैं कोई guest आने वाला है बहुत सारे dishes बनी है और ममा ने बोला है कि बिटा अभी इसमें कुछ भी नहीं मिलेगा तुमको guest आएंगे उसके बाद ही तुमें खाना है जो बचेगा लेकिन हम से control नहीं हो रहा जैसे ही ममा इधर उधर होती है और हम कीचन में जाते हैं और साहल के साहल के सारी dishes में से कुछ-कुछ चक्ट्रे लग जाते हैं उसमें से ऐसे ठीक है तो पाई से इस तरह से लिए पाई लाइक जो होती है ठीक है एवरी पाई याने के आपने बहुत सारी चीजों में involved हो गए तो वहां से यी इडियम बना था finger in every pie मतलग हर चीज में अपना interfere करना हर चीज की responsibility लेना ठीक है तो ऐसे नहीं कर सकते हो आपको क्या करना पड़ेगा prioritize करना पड़ेगा clear to be involved in and have influence over many different activities often in a way that people do not approve of to gird up the loins just say loins हम बोलते है यह जो हमारे hips के पास वाला जो पाट होता है यह जो पाट होता है इसको हम बोलते है loins ठीक है gird का मतलब होता है बांधना gird का मतलब क्या फासन करना किसी चीज को तो आपने देखा होगा कि जो लोग lungi या दोती पैनते है तो वो जैसे हम किसी से लडाई करने जाते है तो हाथों को यह कर लेते हैं कि हाँ बस अपनी बाहें चडा लेना और बस कि ठीक है अब लडने के लिए तो यार हो जाना वैसे ही जो जो लोग दोती पैनते हैं तो दोती में या लोंगी में तो लडाई नहीं कर पाएंगे तो उस लोंगी या धोती को यहां पर उपर करके कैसे कर लेते हैं बांध लेते हैं यहां आंसर होगा टू पिर्पेर फॉर हाड वर्क ठीक है हाड वर्क के लिए खुद को तयार कर लेना मतलब अपनी कमर खस लेना कि हाँ अब मुझे बहुत हाड वर्क करना है यह जो पहए यह जो पार्ट होता है इसको लॉइंस बोलते हैं और इसको यहां फासन के लिए गर्ड वर्ड आता है कुछ करने या किसी चीज से निपटने के लिए तैयार हो जाना क्या आएगा गर्ड अप वन्स लॉइंस अब अखरोट जैसे जूलिय सीजर के टाइम पे एक आदमी था सिस्रो वह स्टेट्समें था फिलोसोफर था उसने यह बोला था कि मैं एक ऐसे आदमी को जानता हूं जिसने जो एक बुक है बाइबल जो लगबख 700 पेजिस की है ठीक है उसको क्या किया है उसने एक पेज में ब्रीफ करके नट शेल में एक पेज में ब्रीफ कर दिया याने कि इतना ब्रीफ कर दिया कि वो नट शेल में आ जाए याने बहुत ज्यादा जब हम किसी चीज को ब्रीफ करते हैं उसके लिए आता है इन अट शेल aid मतलब क्या होता है student to help ठीक है abat abat का मतलब होता है to encourage ठीक है और यह encouragement जो करता है वो generally किसी illegal या किसी wrong चीज के लिए use होता है abat मतलब किसी को encourage करना किसी के help करते हुए किसी को encourage करना लेकिन वो जो काम जिसके लिए encourage किया जा रहा है वो somehow क्या है illegal है और क्या है wrong है तो wrong चीजे illegal चीजे करने के लिए किसी को encourage करना क्या हो जाएगा a bat ठीक है इसका जो origin है England में क्या होता था कि जो bear होते थे उनको गड़ा खोद कर उन bear को वहाँ पर क्या करते थे दो तिन हाउंड और यह जो क्या बोलते जो डोग होते हैं बुल डोग उनको ले कर जाते थे तो वह जो bear वहाँ खड़ा रहता था बांदा हुआ उसको वह डोग फाड़ते थे ठीक है तो वहीं से कि इडियम का और इसन हुआ कि मतलब यी जो काम है जो काम वह डोग से करवाते थे वहां के लोग चाहिए वो मनोरन्जन के लिए समझों तो वह काम एक्च्वल में क्या था बहुती क्रूल एक्शन था ना बहुती क्रूलल ना जैसे जो वो गलत कर रहे है ना बालू के साथ में बालू को बांध रखा है और बुल्टोग उसको फाड रहा है हाउंड से ठीक है उसको फाड रहे तो वो एक negative meaning दे रहा है तो वैसे ही किसी इंसान को गलत काम करने के लिए क्राइम करने के लिए उसको help करना और उसको बढ़ावा देना ठीक है उसको बढ़ावा देना क्या बनता है aid and abat clear यह देखो आपने पदमावत मुवी देखी होगी यह ना पदमावत मुवी में क्या था कि अलावदिन खिल जी को यह जो रागव चेतन होता है अलावदिन खिल जी को रागव चेतन क्या करता है help पर करता है और क्या करता है उसको encourage करता है कि वो चितोड पर attack करे रानी पदमावती के लिए वो चितोड पर अटैक करें तो ऐसा करने के लिए जैसे कि मुवी में भी दिखाया गया हमें वो इसको कौन अबैट करता है यहाँ पर रागव चेतन ठीक है तो किसी को कुछ अवैद या गलत करने में मदद करना क्या बना इडियम एड एड आ अबड तो हेल्प समबडी तो डूवी इडियम प्रव यह ऑप यह प्यम से बना ऑपियम जो है वह एक अफीम का जो अफीम होती है एक तरही का जो पाइप होता है इस तरह से जो लेकर लोग अफीम लेते हैं जैसे ठीक है तो उस टाइम क्या होता है कोई भी ड्रॉक्स कोई भी ऐसी एक्टिविटिया करते हैं कोई टोबैको हो जो भी तो क्या होता है माइंड में बहुत सारे इल्यूजन्स बनते हैं उस टाइम आदम जब तक उसमें वो पाइप लिया हुआ है जब तक वो पीम पाइप है उसके पास में वो उसको यूज कर रहे है वो ड्रीम पर ही रहेंगे जैसे ही वो यह नशा उसका उत्रेगा वो जो ड्रीम है वो गायब हो जाएंगे keeps getting repeated होगा loudly होगा that is nearly accomplished होगा या idea जो की possible नहीं है unlikely है जो घटित नहीं होगा वो ड्रीम किसमें है पाइप में है on shanks unten realized shanks analyzing shanks pony pony क्या होता है क्या होता है अभरक कश्मीर गए तो वहाँ पर जो पर जूRP rush होता है us को बोलते है पर ठाश्मीर में एक जगे से दूसरी जगे मतला जैसे आप स्वोन्मक जाओ धाओ गुलमग जाओ ठीक है यह सभी जगह जाने के लिए pony पे जाना होता लिट्रलीन धोक गए थैं टिक है हमारा फुट इस पार्ट को बोलते रहे हैं आपम धे ज जा रहे हैं याने मैं चल रहे हूं मैं यहां से वहाँ चल रही हूं से एबादे element नमबर की गाड़ी same है ठीक है clear as we as we don't have a car I suppose we will have to use shanks where now we don't have a car नहीं है तो हमें कैसे जाना पड़ेगा चल कर जाना पड़ेगा on foot to flog a dead horse यहाँ पर dead horse से यह चीज देखो clear हो रही है generally क्या होता है कि horse है उसको आगे दोडाने के लिए आगे बढ़े आगे चले तो उसको विप होता है जो चाबुक से उसको पीटते है तब वह आगे चड़ता है लेकिन जब वह horse मर ही चुका है ठीक है जब वह horse मर ही चुका है तो आगे कैसे चलेगा ठीक है यह बीट भी हो सकता है और flog भी हो सकता है दोनों case possible है तो flog a dead horse यह to beat a dead horse दोनों का meaning क्या होता है कि मतलब ऐसे चाबुक मारो कितना भी विप से पीटो वो उठकर नहीं दोड सकता है clear? यह देखो to beat a flog a dead horse to waste your effort by trying to do something that is no longer possible जो चीज अब possible है ही नहीं उसके लिए अब इस गोडा जो विचारा गोडा मर चुका है उसको कितना भी पीटो कितना भी विप करो लेकिन वो नहीं उठ सकता है मुर्दे में जान कैसे आएगी मुर्दे में जान नहीं आएगी hornet जानते हैं आप क्या होता है देखो यह मैं दिखाती हूँ इस तरह का एक insect होता है जो बहुत जो डंक मारता है बहुत बुरा डंक जो मारता है उसको बोलते है hornet ठीक है जो बहुत ही एक insect होता है ब्लाक और यलो कलर का जो डंक मारता है वो होता है student hornet और hornet का जो nest है hornet का जो nest है उसमें आप अगर छेड़ छाड़ करोगे stir up stir का मतलब उसको छेड़ना उसको हिलाना अब उसको हिलाओगे उसको छेड़ोगे तो क्या होगा बहुत सारी hornet निकल निकल के आएंगी और क्या करेंगी काट देंगी आप कभी वैसा मत करना है और आप पूर कहीं न कहीं काट देंगी तो वो कैसे situation बन जाएगी बहुती ट्रावल सिच्वेशन बन जाएगी जैसे हमारे यहां हमारे जो लैंग्विज है राजस्तान में तो इस तरह से बोलते हैं कि यार उसको मत छेड़ो वो और नेक नेस्ट है होनेट क लिए लग बोलते हैं मदू makhya का चाता है यह जो लगकी इसको मत छेड़ना clear जैसे हम किसी चीज पर जब नराज होरे होकर घर एठे वहते हैं है ना घर पे बैठे होते हैं और अचानक से हमारे вход मामा जी घर पर आ जाते हैं और इसको क्या हो तो मम्मी बोलती है इसको मचेड़ना भी ठीक है अभी बहुत छोट छेड़ते ही स्टार्ट हो जाएगी प्रोवोक ट्रबल ऑल ओवर हैल्स हाफ एकर इसका मैं औरीजन बता देती हूँ ठीक है अमेरिका में एक जगे थी इदाहो नाम की जगे थी वहां क्या हुआ था कि ज्वाला मुखी विस्फोट हुआ और ज्वाला मुखी फूटा तो ज्वाला जो लावा निकलता है वो लावा बहुत दूर तक बहुत-बहुत मतलब आरांट 40 किलोमेटर से बोलते हैं कि वो बहु वो हो ठीक है तो है लगने लग गई यानि जैसे मानलो कोई इंसान में से जा रहा है और वे जैसे हम जाख रहे हैं कच्चे रास्ते दूप सymphस्ट है और फिर हमने दूर दूर तक कोई दिखनी रासदब तो से लगता है कि यार सब जुगे यह है क्या अब कैसे निकलेंगे इस गंदी इस पन प्लैसेंट सुचुएशन से कैसे बाहा निकलेंगे ठीक है वह है जैसी लगने लग गई तो वही से इस इडियम का ओरीजन हुआ है यह हाफ एकर मतलब जो है तरह से यह फैली हुए थी कहीं पर खड़े हैं कहीं उबढ़ खबढ़ है कहीं ऐसे यह बना हुआ है तो उससे इंसान को ऐसे निकला कि सब जगे यही फैला हो चारों तरफ वही दिखाई दे रहा था वही से इडियम बना all over house half अकर मतलब everywhere क्या बना everywhere up in arms arms हम हारे हाथों को बोलते हैं और arms का एक मतलब weapon हथियार भी होते हैं armor भी होता है क्योंकि जो यह ऐसा मानते जैसे यह हाथ है और इसमें कोई भी weapon पकड़ेंगे कोई भी तलवार पकड़ेंगे तो हाथ का ही extended version है तो इसको भी क्या बोला गया students? Arms बोला गया clear? तो जब आम में गुस्ता है हम हतियार उठा लिए हतियार उठाता है इनसान कब उठाता है? कब जब वो बहुत गुस्ता होता है जब वो किसी चीज का विरोध कर रहा होता है तो उसके लिए इडियम क्या बना? Up in arms समझ में आया Arms किसके लिए यहाँ पर Weapon के लिए, Armor के लिए ठीक है? That is also an extended version of our hands Hands का ही क्या है? Extended version जिसको हम मान रहे हैं तो क्या हो जाएगा? Very angry क्या होगा? Very angry अब देखो That student of yours has such sound values मतलब उस student की बहुत ही अच्छी, sound मतलब यहाँ noise से नहीं है Sound यहाँ positive connotation दे रहे हैं कि उसकी बहुत ही अच्छी sound values है मतलब सच में मैं बहुत हैरान हूँ कि वो कितनी अच्छी उसकी values है ठीक है? She is indeed मतलब वो ऐसी है जो बहुत ही Pain in the neck Pain in the neck कर सकती है क्या वो? Pain कर सकती है क्या वो नेक में? नहीं किसी positive sentence को very occasions में emphasize करने के लिए हम indeed use करते हैं ठीक है? बहुत ज़्यादा intensify करने के लिए very बताने के लिए बहुत बताने के लिए She is indeed a क्या indeed a Pain in the neck Pain in the neck का मतलब हो गया कोई any kind of annoyance कोई trouble कोई grief हो वो तो नहीं हो सकता ठीक है? Port calling the cattle black मतलब खुद किसी चीज़ दूसरे आदमी को ऐसे आदमी को criticize करना जो खुद उस fault में हो याने कि जैसे अपन बोलते हैं मारवाडी में कहावत है कि भैंस अपना रंग तो देख नहीं रही है और काले रंग को देख के डर रही है ठीक है? तो भैंस खुदी काली है तो भी काले को देख कर क्या डरना है? समझ रहे हो? तो खुद तो उस fault में है लेकिन सामने वाले को कुटिसाइज कर रहे है जबकि वो कलती खुद ने की है खुद जूट बोल रहा है सामने वोले कि तुने जूट क्यों बोला तो वही चीज़ हो गई तो यह नहीं होगा बैरल ओफ लाफ बैरल मतलब एक कंटैनर होता है लाफ मतलब हसी होती है तो सोर्स ओफ फन सोर्स ओफ फन सोर्स ओफ अम्यूजमेंट ठीक है फन सोर्स ओफ अम्यूजमेंट क्या हो गया बैरल ओफ लाफ तो यह भी नहीं होगा राइट आंसर होगा ए राइट आंसर क्या होगा ए rare bird, rare bird का मतलब होता है बहुती unique person बहुती unique person जिसके अंदर बहुती अच्छे qualities हो और वो qualities, generally इतनी अच्छी qualities वाला person नहीं मिलता हो उसके लिए क्या आता है? rare bird rare bird, Latin से आया है अहां से आया student? Latin से, ठीक है? Latin में rara avies ठीक है? rara avies rara से बन गया rare और avies से बना bird मतलब ऐसा bird जो बहुत कम दिखाई देता था, बहुती कम ठीक है? तो ऐसे unique और extraordinary person जो कम ही दिखाई देता है उनके लिए idiom use होने लग गया rare bird rara avies wild बाने जंगली जंगली जैसा behavior होना या woolly मतलब बहुती ज्यादा untidy behavior होना उसके लिए आता है wild and woolly ठीक है? इस सही word है या uncouth uncouth का मतलब होता है rude और socially unacceptable socially unacceptable ठीक है? उसको क्या बोलेंगे? uncouth तो बिल्कुल जंगली जैसा रंबे लंबे बालो जैसे वुली सा जो behavior है उसके लिए यूज़ रता है wild and woolly uncouth in appearance और behavior यह जंगली जैसा दिखाई दे रहा है अपनों बोलते हैं यह आदमी क्या है? यह जंगली जैसा दिखी रहा है इसके appearance देखो ऐसे बालों बेकर रखे हैं रजजग ऐसे spin your wills spin का मतलब तो समझते हैं गुमाना wills का मतलब wheel होता है ठीक है? तो spin your wills जब कभी कभी हम किसी कच्चे रास्ते से गुजरते हैं जब किसी कच्चे रास्ते से गुजरते हैं या कोई गड़ा होता है बहुत कीचड है वहाँ पर आप देखते हुए sometimes हमारी गाड़ी का पईया हमारी गाड़ी का पईया जो है ठीक है? वो इस तरह से फस जाता है कि वो बस गोल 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 गुमता रहता है आगे प्रोग्रेस नहीं करता है तो उस सिच्चेशन के लिए वड़ा है? spin your wills मतलब एक ही जगे पर जब आप अपने अपना काम कर रहे हैं और आपके wills को गुमा रहे हैं लेकिन कोई भी result नहीं मिल रहा है कोई भी result नहीं मिल रहा है आप अपने effort डाले जा रहे हैं आप बार बार गाड़ी को start करते हैं race देते हैं race दिये जा रहे हैं लेकिन वो पईया वहीं पर गुमता जा रहा है गुमता जा रहा है आगे तो बढ़नी रहा है तो आपकी energy आपका time आपके efforts ठीक है आपकी energy आपका time आपके efforts क्या हो रहे हैं बिल्कुल ही waste हो रहे हैं तो क्या बना waste your time और efforts वर्ल विंड क्या होता है वर्ल पूल सुनाओगा आपने वर्ल विंड जो बहुत ही बड़ा बवंदर सा होता है हवा का बहुत तेज वेरी स्ट्रोंग जो waves moves करती है बहुत ही fast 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 जो waves moves move करती है उसको क्या बोलते है वर्ल विंड वर्ल मतलग घूमता हुआ इस तरह से विंड इस तरह से गूम रही है ठीक है तो रीप तव वर्ल विंड इसका आरीजन इस तरीके से है ठीक है कि जो हमने बच्पन से सुना है कि जो बोएगा वही पाएगा तेरा किया आगे कि अगर आप हवा बोगे ठीक है सो दा विंड लीप दा वर्ल विंड अगर आप हवा बोगे तो आपको क्या मिले क्या काटोगे आप बवंडर काटोगे मतलब आप जो actions करोगे जैसे आप करम करोगे वैसा ही आपको फल मिलने वाला है जैसे आप करम करोगे फल बिलकुल व consequences as a result of one's action आपने जो action किये है आपने action यह अच्छे नहीं किये है तो आपको result अच्छे नहीं मिलेंगे आपने हवा बोई है तो आपको बवंडर तो मिलेगा ही ठीक है be in the red पहले क्या होता था जो बही खाते और यह सब लिखते थे तो वहाँ पर जो नुकसान को लिखा जाता था debt को debt जो कर्ज है उसको लिखा जाता था red color में किसमें लिखा जाता था red color में और profit को be in the black जो profit होता था उसको लिखते थे black में ठीक है तो black color denote करता था किसको profit को और red color जो है red color की शाही जो है वो किसको बताती थी debt को बताती थी तो right answer हो जाएगा c to be in debt देखो इसका मैं origin आपको बताती हूँ एस जो है एस कार्ड में एस जैसे हम दिखते हैं इकका इकका को बोलते हैं क्या ace यहाँ देखो आप यह देखो जैसे हुकुम का इकका हम बोलते हैं generally वैसे तो यह European culture से आये ये games and all, ठीक है, हम भी ऐसे बोलते हैं कि मेरे पास हुकम का इक्का है, या उसके पास हुकम का इक्का है, क्या हो गया, अभी तो हम बाजी हार रहे हैं, लेकिन हम जीत सकते हैं, क्योंकि हमारे पास में क्या है, हुकम का इक्का है, ठीक है, तो हुकम का इक्का हम कार में क्या मा आते हैं best एक लड़ा शаться आए तरीके से देखा जैए तो थो फैस्ट होता है स्बॉरा Wedश कर तक है यूज तुछ वन्स बैस्ट वेपेन और रिचोर्स अपने बैस्ट वेपन का अपने से सॉर्स मा यूपर ना क्या होता है play once is up against the wall up against the wall कई बार आपको अपकी जगह back भी मिल सकता है ना back against the wall भी हो सकता है अप अगेंस दा वाल भी हो सकता है आपने ऐसी movies तो देखी होगी ना जिस movies के अंदर आप देखते हो कि जो विलेन है वो इतना दूर दूर जाता जाता इतना आगे पहुंच जाता है कि last में वो एक दिवार के पास पहुंच जाता है या तो उसको मरना है या तो उसको मरना है किसे अप वो हीरो से और या फिर वो उसके पास में कोई भी इलाज बचा ही नहीं है और कोई भी इलाज नहीं बचा तो ऐसी situation जिसमें आगे कोई progress नहीं हो, ऐसी situation बन जाए कि अब कोई उलजे हुई situation बन जाए उसके लिए अप against the wall आता है, जैसे यहाँ देखो यह person है, यहाँ पहुंच गया, अब सामने hero है, या तो hero से मरना है, या तो क्या करना है, hero से मरना है, यह decide हो गया है, clear, और या क्या हो सकता है, पीछे तो दिवार है, तो या तो लड़ो, या मरो, क्या हो सकता है, कुछ नहीं हो सकता, तो ऐसी in extricable situation, in great trouble or difficulty, ऐसी situation फस जाए, जैसे विचारी बिल्ली के लिए सोच लो, चुए के लिए सोच लो, चुआ यहाँ पहुंच गया है, और सामने बिल्ली है, या यहाँ बिल्ली है और सामने कुता है, तो उसके लिए ऐसी situation में फस गया है, कि कोई भी ओ, यहाँ से निकल पाना मुश्किल हो गया है, रफल सम्बडी से फैदर, रफल सम्बडी से फैदर, देखो, रफल गया होता है, जैसे एक तो बिल्कुल smooth surface होती है, और एक थोड़ी सी ऐसे, जैसे किसी अनिमल को, किसी बर्ड को आप हाथ लगा, तो उसके बिल्कुल smooth हो, और एक थोड़े से जो उसके hair हो, जो feathers हो, वो इस तरह से हो, बिखरे वे से हो, थोड़े से smooth नहीं लगे, ठीक है, तो ruffle somebody's feather जो है, वो इस तरह से use होता है, जो birds होते हैं, जब आप उनको किसी चीज से परिशान करते हो, कोई चीज जो उनको सही नहीं लग रही है, आप उनको annoy करते हो, या उनक करते हो, तो उनकी जो neck के पास के जो feathers होते हैं, वो रफल हो जाते हैं, ठीक है, तो वो इस चीज साइन करते हैं, कि उनको क्या आ रहा है, वो इरिटेट फिल कर रहे हैं, ठीक है, वो बहुत इरिटेट फिल कर रहे हैं, तो यहीं से eCDM का मतलब हुआ, रफल somebody's feather, क्या रफल a few feathers भी होता है, रफल a few feathers, दोनों के इसमें, इसका मतलब क्या होता है, किसी को एनोय करना, इरिटेट करना, गुस्सा दिलाना, यह देखो, to annoy और upset somebody or a group of people, paper over the cracks, एक तो होता है कि problem को जड़ से हटाना, और एक होता है कि उसको छुपाना, जैसे for example, कहीं पर cracks है, ठीक है, को कोई भी दिवार है, जिसमें धरारे पड़ दी है, तो उसका सही तरीका क्या है, उसको हम repair कराएं, उसको सिमेट डलवाएं, उसको जो भी करवाना है, ताकि वो सही हो जाए, और एक होता है कि उसको छुपा दें, हम उसके उपर कुछ लगा दें, ठीक है, तो वो हमें होगा, वो तो सही करना हुआ, और एक उसको ढख देना हुआ, ठीक है, ताकि वो दिखे ही नहीं, clear, तो उसको बोलते हैं, paper over the cracks, to hide problems, problems को छुपाना, जैसे देखो, यह cracks है, इनके उपर क्या कर दिया है, अगर अपन paper डाल देंगे, paper डालेंगे, तो क्या होगा, paper से वो to try to hide faults, और difficulties, difficulties, faults को छुपाने की जो कोशिश है, उसको बोलते है, paper over the cracks, sleep at the wheel, देखो, अब तो गाडिया हो गई है, गाडी के wheel पे ही सो जाना, steering पे सो जाना, मतलब आप अपनी duty पे, आप attentive नहीं हो, ठीक है, यहने कि आप अपनी duty पे attentive नहीं हो, दूसरा, जैसे पहले जो जहाज होते थे, उनका जो wheel जहाज चल रहा है, तो कोई आदमी उसी पे सो गया, तो कितने सारे लोगों की जान जो है, वो उस पे depend कर रही है, उसकी life जो है, वो कितने सारे लोगों की उस पे depend कर रही है, तो मतलब अपनी duty को अच्छे से नहीं करना, तो not attentive to one's duties, क्या हो जा आप तो बहुत navigation की instrument है, यह direction और सब चीजे बताते हैं, ठीक है, यहाँ से land कितनी दूर है, अगर हम ship पे जाएंगे, तो सारी चीजे बहुत ही well designed और well researched है, लेकिन पहले चलो, पहले time में, जब कुछ यह navigation instruments कुछ थे ही नहीं, और कोई इंसान ship पे गया है, ठीक है, ship में जा है, ठीक है, तो वो बहुत ही dangerous situation होती है, इसमें आदमी जो अगर ship अगर lost हो सकता है, हमेशा के लिए, तो वहाँ पर आपको decide करना होता है, कि भी मुझे इस तरफ left जाओं या right जाओं, अगर मैं right चला गया और वहाँ मुझे land नहीं मिली, तो फिर मैं क्या करूंगा, clear क्यो क्योंकि उस time पर जो भी संसादन है, जो resources होते थे, वो भी बहुत ही limited होते थे, यानि कि C में आकर आप क्या हो गए, वो confused हो कि मैं क्या करूं क्या नहीं करूं, तो lost और confused क्या होगा, feel at sea, to get the ball rolling, तो ball थी, वो अभी तक कुछ काम में नहीं आ रही थी, लेकिन जैसे गेम क्रिकाट होगा, बोल क्या करेगी, रोल करेगी, इदर से उदर जाएगी, उदर से इदर आएगी, चाहे वो cricket हो, चाहे वो volleyball हो, चाहे वो basketball हो, बोल क्या करती है, रोल करती है, यानि किसी चीज को शुरुआत करना, किसी चीज को शुरुआत, नहीं होगा, वर्किंग नहीं होगा यह नहीं होगा किसी चीज को start begin करना start करना किसी भी process को on the horizon ऐसा event जो की जल्दी ही घटित होने वाला है ठीक है जैसे सूरज होता है वो होता तो ही लेकिन हमें दिखाई नहीं देता है लेकिन जैसे ही horizon पर आता है तो हमें लगता है कि हाँ ठीक है शुरू हो गया है कोई भी event जो nearest future में होगा तो happening और appearing in the nearest future nearest future में कोई भी घटना जो होने वाली है उसके लेकिया आता है on the horizon apple of one's eye हम बचपन से सुनते हैं क्या की आंख का तारा ठीक है तो पहले क्या था कि जो अल्फरेट दा ग्रेट जो शायद इंग्लेंड का first king था उस time पे क्या था कि जो हमारी eye है जो eye होती है हमारी ठीक है उसमें जो pupil है ठीक है उसको ऐसे बोलते थे कि यह क्या होती है यह क्या होती है apple shape होती है क्या होती है apple shape होती है ठीक है जो apple shape होती है अगर यह नहीं हो तो हमें दिखाई नहीं देगा तो सबसे प्यारी जो चीज आंख की वह है और वह किस में मानते थे apple shape apple नहीं है यह incorrect है अगर हम आज बोलें कि वह apple shape है तो नहीं है वह apple shape नहीं है वह round है जो भी है लेकिन apple shape नहीं है ठीक है तो वहां से इडियम क्या बना ऐसी चीज ऐसा इंसान जिसको आप ज्यादा पसंद करते हो बहुत ज्यादा प्यार करते हो हिंदी में जिसको हम बोलते है आंख का तारा जैसे बच्चा क्या होता है कि उनकी इस on trumpet trumpet क्या होती है जब band बजाते हैं शादी में के लिए जो बजाए जाए जाए को कि अब नाचने वाले हैं और आम से नाचने यह और जो band वाले हैं वह बजाते किसी दूसरे के लिए लेकिन आप खुद ही उसको बजाने लग जाओ यानि कि आप खुद ही अपनी ठीक है तो यहाने क्या करना फॉलो करना नहीं होगा सैल रिटायर नहीं हो वह प्रीज ठीक है to praise your own abilities and achievement चीकिन का एजक्टिव में चीकिन का अजक्टिव में चीकिन जब क्या होता है एजक्टिव तब इसका मीनिंग क्या होता है not brave not brave cowardly तो चीकिन का adjective meaning क्या है not brave cowardly तो अपने आप के आपको समझ जाना चाहिए कि chicken hutter क्या हो गया alley क्या होता है वो समझना है alley एक जो buildings होती है उनमें बीच में आप कही बार देखते हो छोटी सी गली होती है अब उस गली से कही बार हम shortcut के लिए कही बार किसी गली में गुस जाते हैं आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ होगा कि हाँ यार यार ये short लग रही है इसमें से चलते हैं और जब उसमें से जाते हैं तो आगे हमें देखते कि रास्ता ही बंद है तो मतलब हम ऐसी जगे चले गए हैं जहां में आगे कोई भी हमें desirable outcome नहीं नेलने वाला है कोई आगे progress नहीं होने वाली है कोई situation है उसमें कोई progress जो है वो नहीं है ये देखो हमने सोचा shortcut है चलो चलते हैं चले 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 देखा तो जो गली थी वो अंदर क्या थी? बंद थी तो ठीक है? A fruitless और mistaken course of direction A dead end Dead end को क्या बुलेंगे? Blind LA ठीक है? जो बहुत सारे technologies है जो पहले बहुत अच्छे early promise करते हैं और जो कहां चले जाते हैं Dead end पे चले जाते हैं मतलब उनका wow result नहीं मिलता है A person who comes to meet occasionally एक person जो occasionally मिलता है comes आता है नहीं Taking first step नहीं A step of deep thought नहीं होगा A situation in which no further progress can be made ऐसी situation जहां पर आगे कोई further progress नहीं हो रही क्योंकि वो चीज क्या पहुंच चुकी है Dead end पे पहुंच चुकी है हमें लगा था कि हम जा रहे हैं तो यहां कुछ फाइदा होने वाला है लेकिन आगे जाकर पता चला कि अब कोई फाइदा नहीं है To take the bull by the horns अब जो bull fighters होते हैं रैंचर होते हैं वो क्या करते हैं कि उसको जो भी problem है उस problem का main point क्या है अगर कोई bull है तो उसका main जो चीज जिससे वो हमें नुकसान पहुंच आ सकता है वो क्या है उसके horn है तो horn से लेना मतलब difficulty को बिल्कुल सामने से लेना यहाँ पर देख लो to surrender the enemy नहीं होगा arrogantly घमंड से बोलना नहीं होगा ठीक है murder करना नहीं होगा right answer गोर होगा to handle difficulties यहाँ यह आदमी इसको क्या ले रहा है horn से ही इसको पकड़के इसके खत्रे को सामना कर रहा है तो कोई चीज को बिल्कुल जो difficult है ठीक है उससे उसको सामना करना मतलब किसी भी मुसीबत का साहस से सामना करना क्या हो जाएगा to take the bull by the horns bull माने sand, horns माने यह क्या हो जाएगी इसके see जब किसी से agree होते है जब हम किसी से agree होते है तो उसके आख में आख डालके हाँ ठीक है agree होगे सहमती दिखा दी आख में डालनेगा मतलब कि हमने उसकी तरफ देखा और बोला हाँ ठीक है तो उसके लिए agree मतलब C I to I I to I देखना During the staff meeting there was a lot of ruckus ruckus मतलब commotion commotion ध्यान है noisy condition मैंने first first class में कराया था commotion since many didn't कुछ लोग क्या नहीं थे agree नहीं थे see I to I ठीक है to agree with someone or to have the same opinion as them किसी के साथ में आपकी बिल्कुल same राय होना किसी से agree होना आप में आप मिला कि हाँ ठीक है बिल्कुल ठीक है ठीक है कान उधार मांग रहा है land and ear कान उधार देना याने के कोई बात सुनना ध्यान से pay attention to बिल्कुल ठीक है याने किसी की बात को ध्यान से सुनना किसी की बात को ध्यान से सुनना मतलब पान उधार देना है कि मैं बोल रहा हूं कि अपने कान उधार दे दो मतलब मेरी बात ध्यान से सुनना foot the bill का origin इस तरह से है यह तोड़ा flexible idiom इसको pay for everything pay for something किसी जो दूसरे का खर्च किया वो भी आपको देना पड़े इस तरह से इसको use करते हैं foot the bill का यह मतलब हुआ कि जैसे कोई भी चीज हमने खरीदी यहां उसके rupees लिखे हुए थे last में यहां पर उसका total amount लिखा होता है यहां foot इस जो bill के foot पे foot वाले part पे जो है वो total amount लिखा होता है यहां पर इंसान sign कर देता है मनलब वो pay कर दिया है उसने ठीक है यहांने कि जो यहां पर जो खर्चा हुआ उस खर्चे को पे कर दिया है foot the bill clear हुए सुन तुछा सबको तो क्या होगा pay for everything call a spade a spade spade क्या है अगर आप game खेलते हो ताश का game अगर आपने खेला है तो जिसको हम हुकुम बोलते है चार होते है ना एक तो diamond होता है ठीक है और एक क्या बोलते है उसको heart होता है ठीक है एक club होता है और एक जो इस तरह का होता है यह black color share बनाना था यह black होता है ठीक है इसको spade बोलते है spade एक garden में use होने वाला एक tool भी है वो भी spade है और spade जो है वो एक offensive word भी है क्या है एक offensive word है जो black person के लिए ठीक है sensitive word है जो black person के लिए use करते है यानि जो आदमी काला है उसके लिए भी spade बोल जायेगा ठीक है जैसे negro है तो यह भी acceptable नहीं है तो जब कोई आदमी जैसा है उसको वैसे का वैसा उसके मूँ पे बोल देना मतलब बिना डरे बिना कुछ सोचे क्या है क्या नहीं है बिल्कुल सटीक बोलना ठीक है वो हता है call a spade a spade a reason है इसका वो spade वहीं से आया है जो offensive word यूज किया जाता था black person के लिए ठीक है तो यहां देखो right answer क्या हो जाएगा है आगे सभी का d बिल्कुल say the truth about something even if it is not pleasant अगर वो बात अच्छी है नहीं है कैसी भी है बिना डरे जो सही बात है वो गोल देना fall on deaf ears or turn a deaf ear देखो इन दोनों का difference ध्यान से समझेंगे turn a deaf ear मतलब आपने क्या किया कोई आदमी आपको बोल रहा है कोई बात कि सुनो भाई मेरी बात लेकिन फिर भी आपने क्या किया उसकी तरफ deaf ear कर दिया याने कि आप उसकी बात नहीं सुनना चाहते हो कोई बच्चा चिला चिला कर जैसे बच्चा बोल रहा है लेकिन फिर भी आप उसको नहीं सुन रहे हो कि भई नहीं सुनना है मुझे याने कि आपने क्या कर दिया है उसको neglect कर दिया है यहाँ पर आप क्या हो doer हो आप क्या हो doer एक action जब subject खुद करता है तो वो active होता है और जब subject action को receive करता है तब वो passive होता है ठीक है अब यहाँ पर turn deaf ear में वो खुद ignore कर रहा है neglect कर रहा है ठीक है और to fall on deaf ears to fall on deaf ears का मतलब होता है कि passive बना है यहाँ पर कैसे जिसको ignore किया गया इसको अगर आप याद करना चाहो difference को देखना चाहो तो यह होता है सुनवाई नहीं होना मतलब जैसे for example किसी कंपनी के अंदर किसी कंपनी में वर्कर्स हैं वो यह बोल रहे हैं कि भई हमारी बढ़ाओ ठीक है कोई उनकी demand है लेकिन सारी कि सारी कहां जा रही है fall on deaf ears मतलब उनको ignore कर दिया गया तो fall on deaf ears क्या होगा to be ignored music को face करना देखो military में उसे यह idiom बना है military में जब कोई आदमी युद में या कोई ऐसा disgraceful action कर देता है तो ऐसे disgraced जो लोग होते थे कोई भी ऐसा अच्छा काम नहीं कि आप मान किया ठीक है मतलब अपमानित महसूस कि ऐसा जैसे कि युद में कोई ऐसा भाग गया या कुछ भी ऐसा काम किया जो सही नहीं था graceful नहीं था ठीक है तो उस इंसान को जब विदा करते थे तो क्या करते थे बहुती बैंड बाजा के साथ टन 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 ठीक है तो वो बैंड बाजा इस तरीके से बजाते थे अच्छ कि वो एक तरीके से वो इस इंसान के लिए क्या होता था एक जो message आता था सब में वो क्या होता था कि इस इंसान को criticize किया जा रहा है यह आप उस बैंड बाजे को फेस कर रहे हैं जो एक negative है ठीक है negative terms में इसको use किया गया है तो यहां देको face the criticism यहानि आप किसको फे ठीक है, तो नहीं करके लाएंगे, तो और भी difficult task उसको मिलेगा, और डांट भी पड़ेगी साथ में, ठीक है, क्या पड़ेगी, डांट भी पड़ेगी, तो डांट याने, rebuke का मतलब क्या होता है, criticize करना, डांटना, take somebody to task, याने, criticize somebody strongly for something they have done. रूस्ट क्या होता है, रूस्ट तो देखो, एक तो रूस्ट होता है, रूस्ट का मतलब क्या होता है, एक ऐसी जगे, एक place, जहां पर, जहां पर birds को रखा जाए, a place where birds live, या a place for, place where birds sleeps, ठीक है, तो उस जगे को हम क्या बोलते हैं, रूस्ट बोलते हैं, तो आपने सुना होगा, अगर नहीं सुना हो, तो, रूस्टर नाम, रूस्टर क्या होता है, रूस्टर होता है स्टूडिंट, जो, जैसे जो बाडा होता है, बाडा बोल सकते हैं, आप हिंदी में, जहां पर सारे birds को, जैने chicken को रखा जा रहा है, ठीक है, तो उन chicken में भी, जो सबसे, एक male chicken होता है, जो male adult, जो सबसे बड़ा होता है ठीक है और जो chicken होता है वो rooster बोलता है वो उन सभी birds उन सभी chicken पे अपनी command रखता है उसको वो dominant करता है मतलब वो क्या करता है dominant करता है उसी के according चीजें होती है ठीक है तो उस rooster को चलाने वाला rule the rooster कौन है rooster है यानि कि जो क्या करता है चीजों को dominant करता है जो जिसके according चीजें होती है जैसे for example कि बहुत सारे chicken है छोटे-छोटे और किसको कहां बैटना है कहां उसको बैटना है किसको क्या खाने को देना है क्या नहीं तो वो dominant करता है decide करता है clear तो उसको बोलते हैं इस cdm का मतलब क्या हो गया rule the roast को देखो यहाँ पर हाँ to make all the decisions clear और एक इसका origin है वो है roast से roast तो आप सभी समझते होंगे खाना बनाना specially जैसे fire पर या oven पर जो खाना पकाते हैं उसके लिए क्या word आता है roast generally non-veg के लिए भी लेते हैं बट general है यह word roast ठीक है तो roast kitchen में roast करने का का kitchen में roast करने का का महिलाएं करती थी लेकिन उस kitchen में क्या roast होगा आज क्या बनेगा खाने में क्या बनेगा कितना roast होगा क्या चीज़ बनेगी वो कौन decide करता था grandma, grandma decide करती थी दादी decide करती थी की kitchen में क्या बनेगा तो वही kitchen को dominant करती थी मतलब उनका ही decision होता था कि आज क्या खाना बनेगा क्या नहीं बनना है किसको क्या देना है किसको क्या नहीं देना है तो वो decide कोन करता है थी दादी decide करती थी तो rule the roast, यह roast किसे बना है, roast से, तो roast को rule करने वाला, याने कि जो क्या हो, सारी चीज़ का करता धरता हो, जो सारे decisions जो लेता हो, जो dominant करता हो, जिसके पास सारी power हो decision लेने की, that is, क्या हो जाएगा, rule the roast, clear as students? तो excuse my french, तो यहाँ पर french जो है, वो एक ऐसे words के लिए है, ऐसे शब्द जो swearing है, मतलब जो offensive words, अगर आप कभी use में ले लो, तो उसके लिए जब आप बोलते हो, कि excuse my french, मतलब मुझे इसके लिए माफ करे, ठीक है, तो use to apologize for swearing, मतलब ऐसे कोई words आपने use ले लिए है, जो सही न my french, क्या हो जाएगा, to apologize for swearing, next यह देखो, use to apologize, अगर आपको कही exam में, excuse की जगा, pardon दे देना, तो confuse मत होना, excuse दे या pardon दे, दोनों में, दोनों ही case में meaning same रहेगा, excuse my french, या pardon my french, ठीक है, use to apologize for using offensive language, कोई offensive language हमने use कर दी है, उसकी वज़े से, मतलब, उसके लिए हम माफी मांग रहे हैं, that is, हम क्या कर रहें, apologize कर रहे हैं, उस गलती के लिए, tie the note, हम बोलते हैं, इनका गठ बंदन हो गया है, गठ बंदन हो गया है, मतलब, शादी हो रही है, गठ बंदन होता है, देखा होगा, आपने शादी में किस तरह से गठ किसी चीज का बह जाना बाहर निकल जाना ठीक है बीन्स का बाहर निकल जाना को आप सीक्रेट से राइड आंसर तो इसका पता होगा आपने अच्छा आंसर भी दिये गिवावे सीक्रेट अब देखो इसको समझते हैं अब तो हमारा वोटिंग सिस्टम बिल्कुल लेटेस्ट अब हमारा वोटिंग सिस्टम बहुत एडवांस हो गया है है ना बहुत जादा एडवांस लेकिन पहले क्या होता था ठीक है एंसिन ग्रीक की बात करें तो पहले भी तो लीडर्स बनते थे तो जो भी लीडर्स बनने जा रहे हैं उनको क्या कर दिया फोर एक्जम्पल मालो अगर आप A के फेवर में हो तो इसमें बींस डाल दो आप B के फेवर में हो तो इसमें ठीक है बाद में उन बींस को क्या करते थे काउंट कर लेते थे और जो जादा बींस होते थे उसके वो क्या हो जाता A या B जो भी है वो लीडर्स बन जाता वो secret reveal हो जाती कि ये जीत रहा है या ये जीत रहा है समझ में आया याने secret को क्या कर दिया है reveal कर दिया है disclose कर दिया है सब के सामने वो क्या हो जाएगा spill the beans hold your horses, अपने horses को hold कर लेना अपने horses को hold करके रखना, क्या होगा keep the horse chain intact, holding and keeping things by yourselves give time to other for some rest to tell someone to stop and consider carefully hold your horses, यह देखो hold your horses का मतलब है किसी moment का इंतजार करना slow down करना, थोड़ा सा patience रखना ठीक है, जैसे कि जो horse rider होते है वो horse की rein को, लगाम को क्योंकि खीच के रखते हैं उसको पकड़ के रखते हैं otherwise horse क्या होता है, आगे जाने लग जाता है याने के उस moment को क्या आगे लेके जाना है नहीं लेके जाना उस time पे उसको slow down करना, उसको रोखना क्या होता है, hold your horses ठीक है, इसको अगर हम वैसे देखें तो हम दिमाग से भी देखते हैं जैसे हम बोलते भी हैं कि अपने दिमाग के गोड़ों को मत तोड़ाओ, थोड़ा सा रुको जैसे किसी भी action में जब हम बहुत ज़्यादा रेप्लाय करके कोई ideas देने लग जाते हैं, जो सही नहीं हो तो बोलते हैं slow down करो, याने अपने दिमाग के गोड़ों को थोड़ी लगाम दो, ठीक है wild goose chase, goose क्या होता है, goose एक तरह का bird है ठीक है, बतक जैसा होता है, large bird जो है, वो होता है goose chase का मतलब होता है, पीछा करना, ठीक है एक इंसान जो किसी direction में चल रहा है, उसके पीछे बाकी लोग भी उसके पीछे चल रहे है, उनको यह नहीं पता है कि कहा जाना है, क्या करना है, क्या सर्च है, क्या नहीं है नहीं, बस उसके पीछे पीछे चले जा रहे है, यानि के futile, मतलब useless search, useless search को क्या बोलते है, wild goose chase under the weather, idiom बिमार होने के लिए, बिमार हो जाना, sickness के लिए use होता है, under the weather आप weather के नीचे हो, यानि के आप ship हो, एक उनकी तबयत है उस नहीं है क्या आप weather के कॉंटेक्ट में हो, यानि वैदर के counter- में under the weather हो और आप बिमार होगे हो, right, तो क्या करते थे उस को ऐसे बस्क्राफनको जो बिमार हो जाता ठीक है बिमार फिल गर रहे हो आप ट्री शैट दियर लीज अंडर दा वैदर नहीं हो सकता रीना वोगिंग ओन दा लो अंडर दा वैदर तो बिमार के लिए लॉन में वोग कर रही है ये भी नहीं होगा राइट आंसर होगा सी शी मिस्ट दा एक्जाम उसने एक्जाम पर जो बोर्टे पास है वहा आदवी तरह मैसूस नहीं करें उसकी तबीद खरब है तो इस souvent अगेर्शन के उसको lower deck में भेज़ देते थे, call it a day, जब हम कहीं काम कर रहे हैं, ठीक है, तो जो day है, वो चाहिए कभी भी complete हो, लेकिन हमारा काम जब day का जो काम है, वो complete हो जाए, तो हमारे लिए आज का दिन complete हो गया, आज के दिन की salary आ जाएगी, आज के दिन का काम complete हो गया, यहने के मेरा day count हो गया है, कि इस दिन मैं office में present था, यहने उस चीज़ पर काम करना बंद कर दिया है, stop working on something, be on the bread line, अगर bread, bread को हम समझे, कि रोटी, जो bread को आदमी announce करे, कि मैं यहाँ bread बांट रहा हूँ, रोटी बांट रहा हूँ, तो वहाँ उस line में बहुत सारे लोग लग हैं, तो वो लोग कौन से होंगे, कौन से लोग होंगे, जिसके घर पे 56 भोग बना हुआ है, अच्छा खाना बना हुआ है, क्या वो उस line में होगा, कौन से लोग उस line में होंगे, कौन से लोग उस line में होंगे, यहाँ पर बोला जाए, कि यहाँ मील मिल रहा है, रोटी मिल रही है ब्रैड मिल रहा है तो क्या होगा तो लोग जो गरीब है जिनके पास पैसे नहीं है बिचारे वही लोग ही उस लाइन में आएंगे जो पैसे जो जिनके पास पैसे हैं जो हर तरह से सम्रिद्ध है तो क्या वह उस लाइन में जाएंगे नहीं जाएंगे सो डाइट आंसर क्या हो जाएगा बहुत ज्यादा गरीब होना stake in the grass दिख रहा है grass लेकिन उस grass में क्या है snake याने कि जो दिख रहा है जो है बट दिखाई नहीं दे रहा है क्या होगा student क्या होगा छुपा हुआ दुस्मन a secret enemy क्या होगा hit एक जो snake कहां पर चुपा हुआ है? grass में mean person, suspicious person, sleepy person, क्या होगा? deceitful deceitful या suspicious नहीं suspicious नहीं deceitful दोखा देने वाला जो दिखने रहा लेकिन वैसा है a person who pretends to be your friend but who cannot be trusted विश्वास घाती through thick and thin इसको समझेंगे England में क्या था? कि बहुती thick forest echolocation हम use करते हैं forest जो थे वो बहुती dense thick forest थे कहीं पर तो बहुत thick forest थे और कहीं पर जो है वो घास थी कहीं पर बहुत घास थी कहीं पर बहुती घने जंगल थे woods थे तो अगर कोई आदमी जा रहा है अगर कोई आदमी travel कर रहा है वहाँ पर England में उन गाओं में तो उसको हर जगे से गुजरना होगा उसको forest जो है वहाँ से भी गुजरना होगा उसको घास से भी गुजरना होगा मतलब थिक से भी गुजरना होगा और थिन से भी गुजरना होगा मतलब यहां उसको हर circumstances से गुजरना होगा उसको सारे circumstances से गुजरना होगा तो वो क्या होता है through thick and thin मतलब सारे circumstances under all circumstances सारे circumstances से गुजरने के लिए क्या होगा through thick and thin grin from ear to ear grin हो सकता है smile हो सकता है बीम हो सकता है ना ग्रिन की जगे ग्रिम, स्माइल और बीम ये तीनों आपको मिल सकते हैं इनमें कभी कन्फ्यूज मत हो ना स्टूडेंट्स जब हम किसी चीज पे बहुत ज्यादा खुश होते हैं जो ऐसी चीज हमें पता चल रही है जिससे हमारा खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं है ठीक है तो जो एक तो हमस्ते हैं ऐसे तो अब यहां से आपको इतना असना है कि यह जो आपका जो लिप्स वाला पार्ट है यह यहां तक चला जाना चाहिए तो स्माइल वाइल ली बिल्कुल वाइल स्माइल करनी है कि यह पार्ट आपका कान तक पहुंच जाए ठ को बोलते हैं green clear smile wildly ऐसी smile हम कब करते हैं जब हम बहुत ज्यादा खुश होते हैं जब हम बहुत ज्यादा किसी चीज पर खुश होते हैं तो हम क्या करते हैं green from year to year अब देखो यह वा क्या नहीं यह भी नहीं होगा क्या होगा to smile a lot because of happiness खुशी की वज़े से बहुत ज्यादा smile करना trying to find my low string in the college is like looking for a needle in a hashtag hashtag क्या होता है ही होता है घास तो हेस्टेक होता है घास फूस का जो बहुत बड़ा धेर होता है जो आप देखते होंगे गाउं में जो गाइबहसों को चराने के लिए बहुत धेर सफ लगा होता है घास का उसको हम बोलते हैस्टेक अब उस हेस्टेक में अगर सूईEr चली जाये तो या आप उस सुई को ढून सकते हैं, कैया आप कितनी में अनरजी लगाएं? आप उसको ढून सकते हैं? मतल demographics अगर वह ढून लेते हैं, उस एक नम इंपासिबल चीज आपने पासिबल कर दी हैं, ये माण सकते हैं, कि आपने इंपासिबल को पासिबल कर दी हैं, बाकी इतने बड़े घास के धेर से बूसे के धेर से नीडल याने सुई को डूना नामुंकिंग होता है तो नामुंकिंग क्या हो गया डूइंग सम्थिंग इंपॉसीबल tach and go एक ऐसी कंदिशन इसको समझ से हैं फैले स के ओरीजन से जो शीप होती है शीप रही है फीच कहीं जा रही है और अचनक से उसके सामने को चटान आ जाए ठीक है चटान पेख़र इस a नुकीला पाठ है शिप है श्यप इससे ज़स्त टकराई और पीछे चले बहुत कि जास्टर सो सकती थी या तो बिल्कुल क्या ओ जाती डी स्टरक्ट वह जाती फूरे से खतम हो जाती ठीक है डिस्ट्रक्शन नहीं ऊवा चाल कि बच गए बसकी टच हो कर और फिछे चली गई लिए क। से कंदिशन देखो तीक है यह शिप है इस देदर से की थोड़ा साथ टाच हुई और पीछे हट गई याने के वो बच गई ऐसी कंदिशन जो बहुती अनसर टेंट थी बहुती संकट जिसमें था जैसे यूसे तो से दागा था रिजल्ट फूट फूटेशन इस अनसर टेंट and that there is a possibility that something bad or unpleasant will happen कोई बहुत बुरा या बहुती unpleasant हो सकता है clear she is fine now इसकी बात हो रही है कि बहुत अब ठीक है but it was touch and go for a while मतलब कुछ time के लिए कैसी condition बन गई थी touch and go याने कि बहुती uncertain condition थी बहुती uncertain condition थी कि वो जिंदा रहती या मरती याने कि there was a possibility that she might die मतलब एक बार के लिए ऐसे उसकी धड़कन रुख गई थी यह मान लो ठीक है और वो ऐसी condition हो गई थी कि सब कुछ uncertain था क्या था uncertain और uncertain के लिए क्या idiom यूज किया हमने touch and go याने कि जो ship है वो touch है ऐसी condition बन जाए कि touch किया और निकल गई the whole nine yards का मतलब होता है the entirety of something पूरा completeness completeness को बताता है कौन whole nine yards ठीक है completeness कैसे हुआ इसका origin यह है कि जो पहले अब भी आता है जैसे थान में जो कपड़े आप देखते होंगे जो हम material लेते हैं कपड़े का तो वो एक थान सा होता है एक लकडी का डंडा होता है उसके चालों तरफ कपड़ा लिपेटा होता है और हमें दो मिटर चाहिए चार मिटर चाहिए या दस मिटर चाहिए हम उससे बोलते हैं यह कपड़ा मुझे अच्छा लग रहा है इसका इतना मिटर दे दो ठीक है लड़की अपने सूर सिर्वाती है बोई अपने शर्ट पैंट जो भी स्टिच करवाते तो पहले क्या होता था कि उवह यह कपड़ा वह आज़ा चाहिए वह यह बेंदल छार्ट के लिए पैटन के लिए तो पूरा का पूरा थान ही खरी लेते हैं तो पूरा का पूरा जो थान खरी लिया मतलब उसने सब कुछ complete ले लिया उसमें से कोई measurement अलग नहीं किया थोड़ा कम नहीं किया पूरा ले लिया तो वो क्या हो गया the whole nine yards मतलब complete पूरा ठीक है यह देखो सब कुछ जिसमें सब कुछ शामिल है तो वो यूज होने लगया whole nine yards जिसमें सब कुछ included है जो अपने आप में पूरा है अपने आप में complete है वो क्या हो गया whole nine yards इसा मानते हैं कि इसी में जो चेंज आते हैं वो किसकी वज़े से आते हैं वेदर के वज़े से वेदर की वज़े से सी में बहुती फास्ट बहुती एकदम noticeable change आ जाता है एकदम completely change आ जाता है जैसे see change generally example अगर हम देखें तो ऐसे हम sentences में लेते हैं लाइक कि उसने जब से job करना start किया तो उसके अंदर see change आ गया मतलब बहुत ज्यादा drastic change उसके अंदर आ चुका है बहुती radical change उसके अंदर आ चुका है वो होता है student see change clear देखो पहले cake जो है आजकल हमारे लिए cake बहुती common है ठीक है cake खाना कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन पहले की बात करें तो cake जो है वो अपने आप में बहुत बड़ी treat होती थी क्योंकि refined sugar उस time बहुत ही expensive थी और cake खरीदना हर किसी cake expensive चीज़ों में आता था और हर कोई cake नहीं खरीद सकता था तो जब खाने के लिए cake मिलता था तो वो अपने आप में ही एक अच्छी treat थी और अच्छा फील होता था कि हाँ cake मिल रहा है और cake के उपर जो एक milk cream की जिए लेयर होती है उसको बोलते है icing या frosting ठीक है तो एक तो simple cake है और उसके उपर जो sweet liquid सा है जिससे वो decorate किया जाता है उसके लिए बोलते है icing या frosting तो cake cake तो मिला ही मिला और उसके साथ में icing भी मिल गई ठीक है cake तो मिला ही मिला साथ में icing भी मिली याने कि सोने पर क्या हो गया सुहागा हिंदी में क्या बोलते हैं ठीक है हिंदी में सीडियम को बोलते हैं सोने पर सुहागा तो सोना ही अपने आप में अच्छा था ठीक है वैसे ही cake अपने आप में अच्छा था उपर से क्या मिल गई icing मिल गई याने कि जो situation पहले से थी याने good situation को क्या बना दिया और better यह देखो यह देखो यहाँ पर इस बंदे को पहली icing on cake क्यों हो गया क्योंकि पहले से ही वो अपनी pay hike he was already happy with his pay hike पहले से ही pay hike से बहुत खुश था और उसके बाद में उसको क्या मिल गया एक large bonus भी मिल गया है दोनों चीजे मिल गई है तो पहले ही पहले ही हाइक से खुश खुश था और large bonus भी मिल रहा है याने कि जो अच्छे situation थी उसको और क्या बना दिया बैटर बना दिया वो क्या हो जाएगा icing on cake the something that makes a good situation even better it's Greek to me it's Greek to me हां यह मेरे लिए Greek है Greek क्या होता है क्या है Greek मैं बोलती तो रहती है कि यह Greek से आया है यह Latin से आया है यह होता क्या है यह हमें को बताओ तो जरा हां मैं बोलती तो रहती है यह Greek का है यह Latin का है तो देखो ग्रीक language ग्रीक यहाँ पर ग्रीक लाग्विज के लिए students ठीक है आपने अरस्टोटल का नाम सुना मुगा आपने तोच्छे काना मुगा जो philosopher थे जो scholar थे तो तो उनको Greek language बहुत अच्छे से आती थी और यह उन लोगों को आती थी जो language को translate करते थे ठीक है? क्योंकि पहले Greek language थी उसके बाद में Romans आये Romans का Empire फैला तो Latin language भी Latin language भी famous होने लगी तो ज़्यादा लोगों को Latin समझ में आती थी बट Greek उनी लोगों को समझ में आती थी जो scholar होते थी या जो translate करते थे language को योगि Greek language में math, science, इनके बहुत सारे symbols भी है तो उसको comprehend करना easy नहीं होता है तो वहीं से idiom बना it's Greek to me याने कि यह मेरे समझ से बाहर है मैं इसको नहीं समझ सकता जैसे for example जैसे मैं हूँ ठीक है मैं English पढ़ाती हूँ लेकिन अगर मेरे को मुझे आप computer की coding से related कुछ दोगे तो फिर मैं बोलूगी भाही है मुझे यह क्या quotes है यह तो मुझे समझ नहीं आ रहा है इस Greek to me, right? और जैसे for example कोई इंसान बिचारा नहीं पढ़ा लिखा है और उसके सामने ले जाकर आप English का The Hindu newspaper रख दोगे कोई भी चीज और उसको बोलोगे इसको पढ़ने के लिए तो बुलेगा नहीं भाही है मेरे समझ से बार है मुझे समझ नहीं आ रहा है यह इस Greek to me यह मेरे लिए incomprehensible है इसको मैं comprehend नहीं कर सकता हूँ clear है? ठीक है? तो क्या आ जाएगा? incomprehensible देखो जैसे यह जो idiom है यह खाने की table से आया dining room से आया है आप किसी के घर डीनर पे गए आप अपने घर भी में डीनर पे और आपके इतनी सारी चीजे परोष दी जाए इतनी सारी चीजे परोष दी जाए कि आपको समझ नहीं आए कि यार मैं क्या खाऊं क्या नहीं खाऊं ठीक है? इतना तो मैं कैसे खा पाऊंगा जितना मैं खा सकता हूँ जो मेरी capacity है उससे तो यह बहुत ज्यादा है having many responsibility ठीक है students जो मेरी capacity है उससे बहुत ज्यादा है तो क्या होगा? वहीं से आपकी plate में खाने से ही यह आगे modify होकर क्या बना? कि आपके पास में बहुत सारी responsibility है तो क्या होगा? having many responsibilities mellow mellow देखो mellow मैंने पहले भी बताया है m e l mal क्या होता है? मीठा, हनी, शहद ठीक है? तो शहद, melody जहां से बना melody ठीक है? mellifluous भी हमने कर लिया था तो जो बहुती sweet सा है मीठा sweet, madhur अब mellow out जो है वो एक phrase के रूपे हो गया? अब इसका answer इससे कैसे लगा हो गया? वो बताओ color हो सकता है, कोई sound हो सकता है mellow जो soft है rich है, pleasant है sound के लिए भी आ सकता है, mellow music भी होता है, mellow fruity wine भी हो सकता है mellow color भी हो सकता है तो mellow में देखो mellow out याने बैठ के अराम से मीठा मीठा music सुनना music सुनते हुए music सुनता अराम से बिना कोई काम के हुए enjoy करना music सुनना, soft music सुन रहा है अराम से खा रहा है क्या हो जाएगा? mellow तो enjoy oneself without doing much, बिना कुछ के हुए बस अपना enjoy करना ठीक है? इसमें देखो relax हो जाना, काम हो जाना अराम से उसको क्या बुलेंगे? mellow out, run wild wild animal होते है wild क्या होता है? wild होते है, जंगली wild animal तो जब कोई बिलकुल जंगली हो जाए out of control wild animals को क्या हम control कर सकते हैं? बहुत मुश्किल है उनको control करना ठीक है? उनको time करना बहुत मुश्किल है, तो जब जंगली हो जाए, जैसे कोई बच्चा होता है especially एक child एक बच्चा, जो कई बार इतना ज़्यादा wild हो जाता है कि वो किसी की सुनता ही नहीं है, वो control में ही नहीं आता है, तो उस condition के लिए, क्या idea हम use होता है? run wild, ठीक है? to grow without any control, eat like a bird हमारे घरों में भी बहुत बार जब हम खाना अच्छे से नहीं खाते हैं, या कुछ बहुत कि उस केसे में हमारे घरवाले बोलते हैं यार सूई जैसा मूँ है तुमारा सूई जैसा मूँ हो तो नहीं हो सकता लेकिन उसके साथ में कमपेर करते हैं उसके साथ में क्या करते है harám है सूई जैसा मूँ कैसे हो सकता है हम तो हसते जोटे थे तब की मुमा ऐसे बोल रही है सूई जैसा मूँ है वो किस सूए में बोलना चाहती थी और यहे जैसे सूई में कुछ खायी तरह के जो फ्रेस होते हैं इनमें दो बिल्कुल डिफ्रेंट चीजों को जैसे बर्ड और खाना इन दोनों बिल्कुल डिफ्रेंट चीजों को अंपार करते हैं और वह बहुत इंट्रस्टिंग लगता है ठीम्हीड एथ लाइग बर्ड ठीक ए as white as snow तो इनको जो constructions हैं इनको हम बोलते हैं simili क्या बोलते हैं simili समझ में आ रहा मतलब हम दो बिल्कुल different चीजों को interesting way में compare करके बताते हैं तो यहां तो clear हो गया eat like a bird मतलब eat very little और इसी का opposite इसी simili का opposite जो है बता है eat like a horse eat like a horse मतलब बहुत ज्यादा खाना lili liver middle ages में ऐसा मानते थे कि जो liver होता है उसको मानते थे jigar जिगर सुणे आपने jigar jigar यार इसके तो jigar नहीं है jigar नहीं है मतलब डिरपोव है यार उसका jigra है jigra मतलब जिगर मतलब बहुत ही बहादूर है आप इंसान के emotions से relate करते थे, यानि कि अगर आपका liver weak है, अगर किसी इंसान का liver weak है, यानि मैंटनी और फिजिकली, वो weak है, अब liver weak है, या liver strong है, वो depend कर रहा है कि उसके blood supply पर, अगर blood supply अच्छी है, तो liver red red रहेगा, यानि कि वो बहुत ही क्या रहेंगे, उसके गाल एकदम र प्रॉपर ब्लड का flow नहीं होगा, जैसे आप देखते हैं बहुत बार, कि कई बार इंसान के, जब खूण की कमी हो जाती है, तो उसका फेस थोड़ा white हो जाएगा, या यलो पड़ जाता है, इसकी वज़े से, खूण की कमी की हो ज़े से, तो वैसे ही, जब liver में खूण की क याने white, जो bright होता है, जो flower है, ठीक है, अब आप फटा फट मुझे बता दो, समझ में आ गया कि lever white है, मतलो जिग्रा नहीं है, जिग्र में खूण नहीं जा रहा है, जितना lever में खूण का अच्छे से supply होगा, उतना ही lever strong होगा, लिवर stronger यानि आदमी strong है, यानि आदमी के ज जिग्रा है, जिग्रा नहीं है, तो क्या हो गया, लिवर्ड, clear, जैसे देखो, यहाँ जिग्रा नहीं है, इसके हो, समझ में आया, to vote with your feet, देखो, अब तो बहुत ज्यादा सिस्टेम हो चुका है, voting and all का, कि यह इस तरह से voting होती है, लेकिन मालो पहले की बात करें कि एक, आ और पांच लोग इस ग्रूप में हैं, आपको यह जो है, आपको बोला कि यह ग्रूप इस चीज़ का, यह ग्रूप इस चीज़ का, आप कौन सी तरफ हो, तो आप अगर इस ग्रूप की तरफ हो, तो आप चल कर क्या हो जाओगी, यहाँ पर, मतलब जो voting है, आपने क्या किय यहाँ चल कर कहां चले गए, दूसरे ग्रूप में चले गए, यहाँ आपने अपना vote किसी दूसरे को दे दिया, clear, यहाँ यहाँ क्या किया, आपने एक opinion को express किया, यह इसका reason है, to express a particular opinion, dirt cheap, मतलब देखो, जो dirt के जितना सस्त, dirt जितना है, मतलब जो dust dirt है, तो dirt cheap क्या हो catch extremely cheap, person के लिए नी, extremely cheap, extremely cheap क्या हो जाएगा, dirt cheap, कोडियों के भाव, कोडियों के मूल जो है, वो क्या हो जाएगा, dirt cheap. नेक्स्ट केस्टिन है वापल डाइरिया वो लगे मैं डाइरिया भी पूछोगे क्या डाइरिया जैसी बीमारी तो हमें कई बार हो जाती है क्या हो जाती है डाइरिया हम बार बार टॉयलेट की तरफ भागते हैं ऐसा होता है ना सभी के साथ हो सकता है ऐसा जुरूरी ऐसा न होती है कि हम बार-बार ट्वाइलेट की तरफ भागते हैं हमें बार बार फोटी आती है ठीक है तो ड chauffeur कंटीशन हमें का एक्सक्रीशन जितना होना चाहिए उससे बहुत जयादा हो जाता है कशुआ जब हमें डायरिए हो जाता है तो नौर्मली जितना जाई या जितना पहलते हैं ठीक है उससे बहुत ज्यादा बोलना क्या हो जाएगा वर्बल डाइर्या तोचले होगे की माम इन्मीज को भी पकाया जायेगा क्या कुक दक जै goes क्योंकि लेटरल तो यही होता है ना क्य पाहने जैससे के वार ऐसा पलकर बोलते हैं कि क्या बात है वही क्या खषिचदी قडी लोनी सभी लुटे में हम गुछ बात इस तरह के डियर होते हैं को पर को स्टोरी बनाने के लिए लिए आता है को कर अप ते किआ आता है कुक कुद कप कुक क्प स्टोरी जिसका सिननेम कॉनकॉक्ट भी होता है ठीक है तो वहाँ पर हमने ये चीज क्या समझी कि कुक का जो खिचरी पकाना है वो कुक का वहाँ पर अगर हम लिटरल मिनिंग देखे तो वो नहीं है ठीक है लिटरल मिनिंग तो पकाना होता है जाता है उसके लिए भी क्या वर्ड यूज होता है बोक्स जो कई बार जो अकाउंटेंट्स होते हैं वो दहीं बही खाते में अपना औरीजनल प्रॉफिट छुपाने के लिए ठीक है पूरी सही एंटरी नहीं करते हैं और फॉल्स इंफोर्मेशन एड़ करते हैं उसके रची होगे है ना वो अच्छे से समझ पाएँगी नहीं किया तो आज एक बार करन पर करके देख लेना भई आलू की सब्जी बना लेना बोईल करके क्या होगा ठोलेंगी थे लगेगी तो जब पोटाटो था हैं जब उसको बॉइल करते हैं तो उसके बाद में जब उसको हाथ लगाते हैं तो उसको हैंड़ नहीं कर पाते हैं थोड़ी देर तक छोड़ते हैं करना मतलब उसको मैंटेज करना उसको पकड़ के रखना या इसे उपर की कवरिंग हटाना possible नहीं है, बहुत ही difficult situation है तो वही से यह जो origin इसको समझेंगे कि ऐसे situation, ऐसी controversial, ऐसी awkward situation जिसके साथ में deal करना बहुत मुश्किल होता है उसको बोलते हैं hot potato clear? क्या answer आएगा? A controversial situation which is awkward to deal with The gift of the gap Gap की बात करें, तो gap का origin देखें तो gobe, gobe जो है, वो mouth के लिए generally use करते थे, gobe, अभी भी करते हैं और specially यह gobe बोलना, एक rude way में बोलना होता है मुँ को, अगर यह बोले shut your mouth तो अब भी ठीक है, और अगर यह बोले shut your gobe मतलब किसी को बहुत ही rude way में बोलने rude way में mouth को बताएं, तो क्या word आता है, gobe shut your gobe, मतलब तुम अपना मुँ बन करो, ठीक है तो gobe से क्या बना, gab बना, gab और gabल भी जो बाते करने के लिए, बोलने के लिए unnecessary, unimportant बाते करने के लिए तो वहीं से बना gift of the gab, मतलब gift of the gab है याने कि उसके पास में बोलने की कला है वो बहुत अच्छे से बात करता है, बोलने की कला है eloquent है, वो जाएगा gift of the gab ability to speak, इस पैक नहीं है, यह speak easily and confidently, easily, confidently बोलना क्या होता है, the gift of the gab walk a tight rope, जो tight rope होती है जैसे आप देखते हो, जो लोग acrobatics करते हैं acrobat होते हैं, जो उनके पास कला होती है acrobat करने की, that is acrobatics, ठीक है ठीक है, वहाँ पर चलने चलता है अगर कोई, मतलब tight rope पे, trad भी बोल सकते हैं walk भी बोल सकते हैं, हाँ तो उस पे जो चलेगा, उस पे जो चलेगा, तो उसको कैसे चलना पड़ेगा, ये देखो उसको बहुत ही सावधानी से चलना पड़ेगा अगर थोड़ी भी सावधानी हटी, तो दुरगटना घटी ठीक है, तो सावधानी से बहुत ही carefully उसको वहाँ पर चलना है तो वहां से ही वर्ड क्या आया यह इडियम क्या बना वो का टाइट रो मतलब तु एक्ट वेरी केरफुली बहुत केरफुली एक्ट करना quit banging the drum for that candidate he is simply not qualified for the job banging उसके लिए banging the drum छोड़ दो क्योंकि वो क्या है वो qualified नहीं किया उसने job को उस candidate कही बारे उसको बोलना बंद कर दो beat the drum भी हो सकता है back the drum भी होता है आप बोलता है उसके डोल बजाना बंद करो कई बार हम हिंदी में भी बोलते हैं मारवडी में कि रहता किसी के पास है डोल किसी और के बजा रहा है लेकिन सपोर्ट आपके दुष्मन का कर रहा है तो आप बोलने है जопर्ट मेरा है और डोल उसके बजा रहा है चोणा डोल बजाना मतलब सपोर्ट करना जैसे किसी भी चीज को सपोर्ट करें से पॉल्यटी तो डोल पीटना ठीक है डोल किसले पीटे जाते थे कि वो लोग support करने के लिए ठीक है तो डोल पीटना तो यहां क्या हो गया banging the drum मतलब twice once support bite of more than you can chew इसका और इसका जो रीजन है वह वह आता टोबैको से टोबैको जो चैसे तंबाकू आज कल तो तंबाकू जूरन में ऐसे अलग लग तरीके से आते हैं जो लोग तब आपको खाते हैं पहले जो टोबैको आता था वो solid cakes की form में आता था कैसे solid cake तो वैसे ही वह tobacco है जो आपके शरीर को नुकसान पहुंचाने वाला है solid cake solid cake की form में बटकी लगाई बाइट किया और उसको जैसे जो लोग मुह में रखते हैं जो नशा करते हैं ठीक है उसको रख लिया अब वह solid cake थोड़ा ज्यादा चला गया मुह में जितना जितना चबा सकते हैं उससे ज्यादा तो वह क्या करेगा अदमी एक तो वह ज्यादा चला गया तो पेट में जाके स्टमाख को अपसेट करेगा बिमार करेगा हो सकता है कोई और बड़ी प्रॉब्लम भी क्रियेट कर दे डेथ भी हो जाए ठीक है तो वहीं से यह इडियम बना bite of more than you can chew याने कि उतनी ज्यादा चीजे ले लेना उतनी ज्यादा responsibility ले लेना जो आप handle नहीं कर सको जैसे अपन खाने से भी relate करो ऐसे जो बच्चे होते छोटे बच्चे वो कई बार बहुत बड़ा bite ले लेते हैं मुह में जिसको वो चबा नहीं पाते तो या तो उनका गला चोको जाता है कई बार तो बहुत ऐसी situations बन जाती है इसमें बच्चे को बहुत ज्यादा प्रॉल्टा लटका के उसको था पेडना पड़ता है death तक हो सकती है ठीक है तो वहीं से word क्या बना idiom क्या बना bite of more than you can chew अब देखो something considered too significant to create an impact नहीं taking credit for someone else achievement नहीं being treated the same unpleasant way you have the treated others बिल्कुल नहीं राइट अंसर होगा B to take on a project that you cannot finish ऐसा project ले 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 ना जो आप finish नहीं कर पाओ जो आपके बस की बात नहीं हो might की बात करें तो might हम सभी पढ़ते है might model verb है है ना might क्या है model verb है ठीक है might का एक might parts of speech में noun भी होता है noun भी होता है might है ना जैसे might जब noun होता है तो इसका मतलब होता है power क्या होता है power तो अपनी जैसे मैंने अपनी पूरी power लगा दी मैंने अपनी पूरी ताकत लगा दी तो क्या होता है might with all my might मैंने उस पत्थर को अपनी पूरी ताकत से पूरी ताकत से धक्का दिया with all my might ठीक है with all my might समझ में आया ठीक है उसी तरह से आपने देखा होगा एक idiom भी बनता है जिसकी लाठी उसकी भैस श्यांने आपको सुना होगा आपने बचपन से जिसकी लाठी उसकी भैस के लिए क्या idiom बनता है Might is right क्या बनता है Might is right तो Might is right जो है वहाँ पर भी इस idiom में भी Might जो है वो क्या है? Power है Students Power है अब आपको यहां समझ में आ गया होगा तो अपनी पूरे एंथुजियाज, पूरी ताकत के साथ में जब हम कोई चीज करते हैं उसके लिए क्या आएगा? Might and main क्या आएगा? Might and main So right answer is B With all enthusiasm अपनी पूरी उड़ जाके साथ Go down like a lead balloon क्या होगा? देखो, बच्पन में आपने भी balloon से खेले होंगे आप बैलोन से खेले होंगे? ठीक है और समझ टाइम ऐसे balloons भी आपको दिलवाए होंगे घरवालों ने जो ऐसे छोड़ते ही उपर चले जाते हैं उपर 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 और फिर हम जो छोड़ बच्चा होता है वो रोने लग जाता है है न? क्योंकि उसको differentiate वो नहीं कर पाता है कि कौन सा बैलोन उपर जाएगा या कौन सा बैलोन नहीं जाएगा तो उस टाइम जो balloon हाँ उपर जा रहा है ठीक है अप जा रहा है उसका reason क्या है कि उसमें helium या hydrogen gas भरी होती है ठीक है जब आप उसले वो उपर जा रहा है कि कि वो हलकी होती है air से भी अब जो अगर उस balloon में आप lead जो एक heavy metal है heavy metal है जिसका periodic table में देखेंगे PB जो उसका atomic table में ठीक है तो symbol होता है अगर उस balloon में lead को डाल देंगे तो क्या होगा वो उपर जाएगा या धडाम से नीचे गिरेगा बिल्कुल धडाम से नीचे गिरेगा क्योंकि वो क्या होगा heavy होगा clear तो lead balloon lead balloon go down like a lead balloon का मतलब होता है कि ऐसी जैसे कोई speaker है या कोई writer है उसने कोई performance दी कुछ बोला और उसको ओडियंस ने बिल्कुल पसंद नहीं किया उसको बहुती बुरा response मिला वो क्या होगा go down like a lead balloon लेकिन जैसे उसने परफॉर्म किया वह सीधा ही दीचे गिर गया मतलब उसको audience ने बहुत badly receive किया answer क्या हो जाएगा इसमें to be received badly by an audience जिसको पसंद नहीं किये जिसको बहुती बुरा feedback मिले that is go down like a lad balloon चीक है बेट चल रही थी दिदा डिबेट वस गोई पूरली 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 चल रही थी and his strikingly uncouth uncouth का मतलब होता है student rude ठीक है और अचानक से ठीक है उस strike किया उसने uncouth comments simply उस uncouth comment ने simply क्या कर दिया simply chilled him to the bone chilled him to मतलब क्या हुआ chilled यह बिल्कु लट्रल है seemed a child's play यह तो हम बच्पन से सुनते ही आ रहे हैं कि यह कोई बच्चों का खेल नहीं है मतलब बहुत ही easy task नहीं है ठीक है तो इस sentence में क्या यह fit better है कि uncouth comment ने simply बच्चों का खेल परतीत करवा दिया नहीं हो सकता ठीक है held his horses held his horses held his horses का मतलब होता है थोड़ा wait करना wait for a moment मतलब आप अपने दिमाग अपन बोलते हैं जैसे कई बार कोई इंसान कोई भी situation होती है और उसमें बहुत सारे हमें ऐडिया देने लग जाता है और इंदमाग कोड़े दोडाने लग जाता है थोड़ा सा अर्त आथे तब मतलब और थोड़ा से अर्या इतना तेज सावार मतों धो थोड़ा क्या होता है कि किसी situation में घबरा जाना फ्राइटेन हो जाना ठीक है तो फ्राइटेन हो जाना जैसे शादी बिल्कुल शादी का टाइम आ गया और जब बिल्कुल फेरे होने वाले होते हैं तब भाग जाते हैं मैंने एक्जैंपल भी दिया था शुशान सिंग राजपूत की जो मूवी आई थी शुद्देशी रोमैंस है ना फैंड फ्लेम फैंड फ्लेम का मतलब क्या होता है कि किसी situation को और जादा और जादा बढ़ाना मतलब फैंड फ्लेम मतलब फ्लेम फ्लेम मतलब ज्वाला ज्वाला को और ज्यादा भड़काना तो उसके जो अनकूत कमेंट्स थे उसने क्या कर दिया फैंड फ्लेम्स clear? So right answer क्या आजाएगा? D. बोल फ्रोम दा ब्लू. ब्लू जो चाए है उसमें अचानक से ठीक है? अचानक से कोई ऐसी news आजाए यह तो simply है जो बिजली गिरना अचानक बिजली जो होती है वो हमें पूछ कर नहीं गिरते है अचानक से गिर जाती है अभी न्यूस पेपर में भी कुछ दिन पहले आया वा था कि बिजली गिरने से जो लोग फोर्ट पे सेल्फी ले रहे थे और विचारे सेल्फी ले थे उनको क्या पता था कि फोर्ट की सेल्फी इतना हमारे लिए डेडली हो जाएगी कि मरना ही पड़ेगा तो वहाँ पर अचानक से बिजली गिरी और वो उनकी डेथ हो गई तो अनेक्सपेक्टेड जो डिजास्टर होता है अनेक्सपेक्टेड डिजास्टर के लिए क्या एडियम आता है अबोल्ट फ्रोम दा ब्लू पीस ओफ केक ठीक है अपीस ओफ केक की मैं आपको औरीजन बता पारिका है वहाँ पर स्लेवरी थी स्लेवरी लीगल थी वहाँ पर तो जो स्लेवरी जो स्लेव के जो ओनर्स होते थे वह उन स्लेव के लिए प्रोग्राम अरेंज करते थे कोई डांस प्रोग्राम इस तरह के प्रोग्राम अरेंज करते थे वहाँ पर वो लोग आते थे और ब में से जो सबसे अच्छा होता था उनको वह एक देते थेhrlich as a prize ठीक है जो competition में कोई姐àng जीत जाता है तो जैसे उसको जो prize मिलता है व्यश्मकौ के सब्सक्राइब तो यह वहर श्रूड्ड उसकी और इस डियरै अब जो है अब आज की दिन को a piece of cake का मतलब क्या होता है something easy कैसे हुआ ऐसे हुआ कि जो चीज जो मिली है जो cake मिला है उसके लिए कोई मैनत तो करनी नहीं पड़ी कुछ नहीं करना पड़ा बहुत ही सब्सक्राइब करना तो बहुत असान है लेकिन खुद से कुछ बनाना बहुत मुश्किल होता है आप देखो न कोई भी कॉंसेप्ट होते हैं लोग नकल तो फटाफट कर लेते हैं मेरे साथ भी हुआ है लेकिन खुद वो चीजे करना कितना मुश्किल लगता है तो पीस ओफ के कैसा होगा सम्थिंग इजी सेम केक वॉप का भी यहीं मतलब है यह भी एक एडिया में है एक्शन स्पीक लाउडर दैन वर्ट ठीक है इसका मतलब यह है कि आप बोल मुझ से चाहे कितना भी बोलो मैं ऐसा हूं मैं वैसा हूं मेरा दिल बहुत बड़ा है मैं बहुत अच्छा काम करता हूं लेकिन जब आप एक्शन नहीं करेंगे ठीक है तो हम जैसे हैं वो हमारे एक्शन बता देते हैं तो इसका अंसर हो जाया है वाट यू डू रिवील रिवल रियल यू जो आप करते हैं वही आप देंगे वाट अपर्शन एक्शुली ड़ाज मींस मोर दैन वाट देश से ताकतवर होती है काउच पोटैटो पहले भी एक् छपकर जब कोई इंसान लगाता टीवी देखता रहता है और पोटैटो चिप्स खारा है यह खाते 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 वह अब cubby पोटैटो जैसा हो गया है ठीक है तो आसे परसन च्यायों अच्छेलोड़् बहाथी लेजी बस करना होता तो lazy person के लिए आता है, couch potato, a lazy and inactive person, lazy है, inactive है, तभी तो कैसा हो रहा है, देखो, मोटा, don't mind, ठीक है, यह कैसा हो रहा है, potato जैसा हो रहा है, तो couch potato, clear, ठीक है, next, there are concerns that young children are eating too much fatty junk food, young children, आज़ को बहुत ज्यादा, घर पे खाना कितना भी अच्छा बना हो, लेकिन बाहर के जो junk food है, ठीक है, डोसा, चाउमेन, इडली, यह सब खाना है, and adopting couch potato lifestyle, a dime, a dozen, a dime, dime मतलब होता है, दोलर का 1 बटा 10, मतलब 10 cents, 10 cents को बोलते हैं, dime, ठीक है, तो ऐसी चीज़, जो 10 cents में, 10 हिस्से में, यह 10 पैसे हम बोलें, उसमें, डर्जन आ रही है, मतलब 10 cents में कितनी मिल रही है, 12, तो वो क्या होगी student, बहुती सस्ती होगी, बहुती common होगी, ऐसा तो नहीं कि बहुत अच्छी चीज़ें हैं, जो 10 cents में आपको 12 मिल जाएगी, नहीं, बहुती cheap, सस्ती चीज़ें, common चीज़ें होगी, जो आपको इतने में मिलेगी, तो आप बता दो क्या अंसर होगा student, very common, expensive उल्टा हो गया, uncommon भी उल्टा हो गया, अब देखो, common and not special, अब देखो कोई ट्रक भरके लाया है, तो ऐसी चीज़ चो ट्रक भरके ले जाई जा सके, कम पैसे में, कम पैसे में आप ट्रक भरके कुछ लेकर जा रहे हो, it means, वो क्या है, बहुत ही सस्ता है, बहुत ही cheap है, बहुत ही common है, example, plastic toys like this are a dimer doesn't, clear, like talking to a brick wall, ठीक है, हम generally use भी करते है, दिवारों से बात कर रहे हूं क्या मैं, जिसे कई बार हम किसी परसन से बात कर रहे हैं, और वो परसन कोई reply नहीं दे रहा है, और अपने ही चीज में busy है, या हमें को कर बेठा है, तो हम बोलते है कि भी तर से बात कर रहे हूं, दिवारों से थोड़ी कर रहे हूं, है ना, उसके लिए क्या आएगा, inattentive, curious मतलब जिग्यासू नहीं हो सकता, frightened मतलब दरा हुआ, नहीं होगा, fascinated मतलब आकर्षित करना हो भी नहीं हो सकता, ठीक है, यह देखू I have tried to discuss my feelings with him, लड़कियों को specially यह problem रहती है कि मैंने उससे अपनी feelings share करने की कोशिश की, बट वो उसको तो कोई ध्यान ही नहीं था, बट इस like talking to a break, मतलब वो बिल्कुल inattentive था, उसने मुझे भाव नहीं दिया, ठीक है, next, It took Rohan a long time, Rohan को लंबा टाइम लगा, to get the hang of the machine in the new factory, नई फैक्टरी में यहाँ पर इस idiom का meaning पूचा है, get the hang of, get the hang of का मतलब समझने के लिए, इसका origin समझेंगे, ठीक है, यह नया idiom SSC ने इस बार पूचा था, इसका origin समझते हैं अपर, origin, देखो, इसका origin, origin में बहुत सारे कहानियां होती है, एक कहानी यह है, कि जब भी कोई इनसान, फासी, जब भी किसी इनसान को फासी पर लटकाया जाता था, तो जो जो इनसान, जो जलात, ठीक है, परफेक्ट होता था फासी देने में, वो क्या करता था, एक ही बार में, क कि फासी में क्या होता है, कि यहां पर जो रसी होती है, वो हमारी जो एक वेन होती है, जो जगलर वेन होती है, उसको प्रेस कर देती है, जो हैड से हार्ट को ब्लड सप्लाय करती है, अगर वो यहां पर उसको प्रेस कर देने से, उसको ब्लॉक कर देने से, वो इनसान बहु तो इंसान परिशान होकर मता है तो वहां से यह जो हैंग है यह वहां से अरीसन है यानि कि जब आप जीज़ सीख जाते हो कैसे कैसे प्रैस करने से कैसे जलाद है वह पर्फेक्ट तब होता है जो उसको एक में फ्रीयतार में ने जो आदमी है उसको प्रेशान हूएि उसके बिना तोड़ो फोटी кол बहुत ईजी वे में वो काम कर दे तो वहां पर वो यह इडियम बनता है है गैट जा है है यानिके आप किसी भी चीज को कैसे करना है कैसे उसको यूज करना है कैसे उसके हल करना है वो चीज़ आप सीख जाते हो तो उसके लिए इडियम गाता है get the hang of clear तो क्या आ जाएगा learn how to use देखो इमेज से समझ में आ रहा होगा ओमपुरी की बात यह जो हमने की थी ओमपुरी जी इसलिए आये हैं यहाँ पर ठीक है to learn how to do something specially if it is not obvious or simple किसी चीज को सीखना समझना की कैसे operate होगा कैसे function होगा ठीक है कैसे deal होगा वो जो चीज़े है उसके लिए आता है get the hang of और यह नया एडियम था स्टूडेंट SSC ने यह नया एडियम पुछा था ठीक है जैसे for example closest seems difficult at first closest start first अगर आप एडियम देखते हो तो closest difficult लगते हैं but you will soon get the hang of it लेकिन आप बहुत जल्दी इसको सीख जाते हैं कब if if अगर आप मनीशा मैम की close test book से पड़ते हैं तो आप बहुत जल्दी इसको सीख जाते हैं to have a gut feeling to have a gut feeling gut gut क्या होता है students बताओ जो stomach area होता है उसको gut बोलते है biblical time से ऐसा belief है कि हमारे emotions होते हैं वो इस area में होते हैं अभी तो अगर हम देखे तो यह बुद्द्ध की सारे emotions mind की है mind से ही है ठीक है लेकिन तब जो लोग थे यह मानते थे कि जो gut होता है stomach area जो होता है belly intestine वहां हमारे emotions develop होते हैं वहां emotions generate होते हैं जैसे आप देखो जूले से उतरते हो तो जैसे जूला नीचे आता है तो पेट में अजीब सा dogizenी कि ढर्रीक है तो उस वही से यह गर्ट बना है तो छीक है कट कर्फीलिंग बनाया और भी बहुत सारे डियलिवर से इंसां सब्रे다가 होना लेवर से डिसाइड होता है जैसे हिंदी में बी में बोलते है जिगरा है क्या है मतलब जिगरा नहीं है मतलब कायर है तो इस पर भी हम इडियम करेंगे लिली लीवर्ड एक्जाम में भी आया हुए है लीवर्ड से बहुत सारे अच्छे इडियम बनते हैं पहले इस पर आते हैं गट फिलिंग याने के जो कुछ इंट्यूशन है जिनका कोई लूजिकल रीजन नहीं आपके पास बस इंट्यूशन है आपको लग रहाएगी ऐसा होगा ठीक है उसके लिए आता है टू हाव अगट फिलिंग तो देखो यहां पर टू एक्सपेरियंस डिसकमफर्ट नहीं त दो फ्रीज़ ऑन इंस्टेक्ट और इंट्यूशन जो आप अंदर से आपको इंट्यूशन हो रही है कि ऐसा होने वाला है बोलते हैं यार को लॉजिक नहीं है पर मुझे असा लग रहा है तो उसको बोलते हैं गट फिलिंग और सम्टारिम्स जो हम बिना सोचे समझे बस र reaction ठीक है examples देखो यह इंसान mind बोल रहा है mind क्या बोल रहा है यह यह पेड से आवाज आ रहा है इधर mind बोल रहा है इधर तो mind तो कुछ और बोल रहा है पेड कुछ और बोल रहा है An immediate or basic feeling or reaction without a logical rationale. उसको क्या बोलेंगे? Gut feeling. ठीक है? Example, I have a gut feeling that something bad is going to happen when we go there. मुझे ऐसे कोई gut feeling है कि अगर हम आजाएंगे तो कुछ बुरा होने वाला है. बहुत बार हमें ऐसा लगता है, ऐसे intuition होते हैं, उसके लिए idiom क्या बनेगा? Gut feeling. ठीक है? Next, idiom, take the heat. Example, देखो. Akshay is likely to take the heat for having miscalculated the expenses. Akshay ने क्या किया है? Expenses को miscalculate किया है. तो उसको take heat मिलने वाली है. Take the heat. ठीक है? Take the heat को समझेंगे. Heat को आप यहां समझें. तो heat का मतलब है, intense या severe pressure. Intense या severe pressure. Severe pressure. इसको एक example से समझते हैं. ठीक है? Generally, यह जो word जो बना है heat वाला, यह बना है इस example से. If you can't take the heat, get out of the kitchen. अगर आप heat सहन नहीं कर सकते हो, तो kitchen से बाहर चले जाओ. मतलब, kitchen तो वैसे भी हम आज की time बोलें, या पुराने जमाने की बात करें, चुले के पास रहना गर्मी तो लगेगी. जो हम drawing room में, living room में, इसी चल रहा है, वहाँ जितनी cooling है, वो kitchen में तो नहीं हो सकती. अगर आप वो चीज नहीं सहन कर सकते हो, तो वहाँ से चले जाओ. अब यहाँ heat को हम severe pressure से समझते हैं. जैसे for example, pressure से, criticism से, कि जो आदमी kitchen में काम करता है, वो सब के लिए खाना बनाता है, ठीक है, heat में. और फिर उसको criticize भी किया जाता है, appreciate भी किया जाता है, लेकिन अगर हम वो responsibility नहीं ले सकते, वो criticism को accept नहीं कर सकते, तो हमें वहाँ से चले जाना चाहिए. तो heat को हम यहाँ पर pressure से, criticism से समझेंगे, या punishment से समझेंगे, ठीक है, तो यहाँ देखो, take the heat की, उसने जो expenses को miscalculate किया है, इसके बदले में उसको criticize किया जाएगा, criticism मिलेगी, punishment मिलेगी, वो क्या होता है, take the heat, ठीक है, right answer क्या होगा, receive criticism, receive punishment, clear, to start his cash strapped company, he decided to apply for a bank loan, उसने bank loan के लिए apply किया, अब loan के लिए, किसी आदमे के पास बहुत पैसा है, तब तो लोन नहीं लेगा, लोन के लिए हम जब जर्रत होती है, तब हम लोन लेते हैं, हमारे पास पैसा नहीं होता है, तब ठीक है, तो expensive तो नहीं हो सकता, ठीक है, improving और expanding, अब देखो, cash strapped company, cash strapped का मतलब होता है, जब आपके पास में cash नहीं हो, strap हम जो एक leather, strap हम use करते हैं, कोई belt, strap बोलते हैं, पट्टी होती है, वर्ब में भी उसको fasten कर देना strap होता है, याने कि cash आ रहा था, पहले तो अराम से आ रहा था cash, पर फिर बाद में उस cash को band दिया गया, अब हमारे पास cash का flow नहीं है, तो वो situation होती है, cash strapped, याने कि पैसा नहीं होना, पैसा नहीं होना, इसके लिए word आता है क्या, impoverished, clear, power जो है, यहाँ पर poor है, जैसे poverty में होता है, क्लियर, cash strapped जो है, वो एक ऐसी situation होती है, जिसमें आपके पास में cash नहीं है, अब यह एक insolvent bankrupt से थोड़ा सा अलग है, insolvent bankrupt destitute उसमें क्या होता है कि आप पूरी तरह से दिवालिया हो चुके है, कुछ में नहीं है, आपके पास, right, cash strapped थोड़ा temporary होता है, कि आज आपके पास में पैसा नहीं है, clear, right answer क्या हो जाएगा, impoverished, यह देखो, lacking sufficient money, पैसा नहीं है, right, every penny counts for cash strapped students, so it makes sense to ensure money not given and needlessly, कहने का मतलब है, कि जो cash strapped students है, जिनके पास cash की कमी है, उनके लिए हर पैसा, every penny important होता है, क्योंकि इससे यह चीज़ पता चलती है, important होता है, क्योंकि अगर आप पैसे को, इसलिए यहां से पता चला है, कि आप sense होना चाहिए, पैसे खर्च करने में, और आप जो पैसा खर्च कर रहे हो, वो needlessly खर्च नहीं होना चाहिए, कहने का मतलब, कि आप already cash strapped हो, और आप पैसे को योई खर्च कर रहे हो, तो वो सही नहीं है, आपको ensure होना चाहिए, कि आप जो पैसा खर्च कर रहे हो, वो सही तरीके से करो, जो खूब पैसे वाला है, जिसके पाँ खूब पैसा है, वो needlessly खर्च करें, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो already cash strapped है, वो अगर needlessly खर्च करेंगा, तो कोई sense ही नहीं बनेगा, यह sentence का मतलब हो, pull yourself together, इसका मतलब होता है, regain composer, ठीक है, regain, यानि आप अपने calmness को, composer को दुबारा प्राप्त कर रहे हो, regain कर रहे हो, उसके लिए आता है, regain composer के लिए, pull yourself together, ठीक है, कई बार composer को lose कर देते हैं, इसको कैसे समझेंगे, इसको ऐसे समझना है, कि sometimes क्या होता है, कि हमारे actions जो है, वो हमारे जो सभाव है, हमारा, जो हमारी calmness है, उससे अलग हो जाते हैं, याने हम गुस्से में आके कई बार ऐसे actions कर देते हैं जो हम बाद में सोचते हैं कि हमें नहीं करने चाहिए थे क्लियर तो उस टाइम हमारे actions और हमारा mind एक साथ नहीं होते हैं ठीक है वैसे तो हम शान सबाव के लेकिन कई बार एक माइंड अलगी हावी हो जाता है उस टाइम और actions कुछ दूसरे हो जाते हैं तो जब हम वापस वह composer गेन करते हैं अपने आपको वापस पुल्य और मीनिंग वापस एक साथ कर लेते हैं हम अपने composer को वापस पा लेते हैं उस टाम हम वापस क्या हो जाते हैं शान्त हो जाते हैं clear तो यह क्या हो गया pull yourself together माने regain composer composer को वापस ले लेन वापस प्राप्त कर लेना शान्त हो जाना control of one's emotions ठीक है न? example क्या है she was unable to put yourself together after she lost his entire family in the plane crash अपनी पूरी family को plane crash में उसने खो दिया तो वो unable वो क्या है अब unable हो चुकी है उसके बस की बात नहीं है कि वो अपने composer को वापस प्राप्त कर ले add insult to injury ये वीडिया में आपने सुना भी होगा हिंदी में हम बोलते हैं जले पर नमक शिरकना याने कि कोई कोई इंसान पहले से injured है injured है उसको चोट लगी हुए है और उसके उपर से उसकी insult की जाए ठीक है तो पहले एक unfavorable bad situation में वो है क्या है वो bad situation वो injured है उपर से हम उसकी insult भी कर दे तो वो क्या हो जाएगा और ज्यादा वर्स हो जाएगी situation clear तो bad situation को क्या बना दिया है worse to make a bad relationship with somebody worse by offending them ठीक है first example क्या है the bathroom flooded पहले तो क्या था कि bathroom flooded था और बाद में क्या हुआ टू है इंसल्ट इंजरी अटाप started leaking टैप भी लिक करना स्टार्ट करने तो पहले तो flooded तो थाई उपर से टैप भी लिक कुना स्टार्ट हो गई तो यह डबल नुक्सान हो गया डबल अबलम एड़ों वेल ओफर टाइम वेल तो आपने सुना होगा मैमल्स की केटेग्री में जो सबसे बड़ा प्राणी है ब्लू सुना होगा तो टाइम जिसे में बोलते हैं कि यार मेरा अच्छा टाइम जल रहा है मतलब इस टाइम को इंजॉयं हों और वह इंजॉयमेंट कितना हो वेल जितना हो वेल जितनी बड़ी है जो emotionally बहुत बहुत जीट होती है तो उसका मतलब है स्टूडिंस इंजॉय वेल और टाइम याने वेल ऑफ टाइम का मतलब बहुत ज्यादा इंजॉय करना जब कोई इंसान कोई जीत हासिल करता है तो वो जीत हासिल करता है तो उसके पास में ट्रॉफी होती है उस ट्रॉफी को लेकर रहता है कि मतलब जो इस इंसान जो जीता हुआ उसके वो क्या कैरी करेंगा trophy को carry करेंगा है आफ तो carry कर रहा है जो trophy वह कुछ इने क्या कि पर शहीं है कोई जीत हादील करने की बाद में जब enjoyment के लिए party होती है तो बहुते आज की शाम आज का दिन किसके नाम है आज जिस परसन ने जीत हासिल कई किये ठीक है तो वहीं से carry the day का मीनिंग क्या हो गया? win a victory, जीतना, to gain victory और be successful, जीत असिल करना या successful होना, तो पर होता है एक तरीके का कोई sharp pointed object होता है, आप इसको net पर डाल कि अभी देख लेना, ठीक है, जो generally जो riders होते थे, horse riders, वो अपने boots में रखते थे, ताकि वो जो horse है, उसको fast दोडाने के लिए, ठीक है, encourage करने के लिए, वो उसको spur को use करते थे, ठीक है, spur एक तरह से motivation के लिए भी आता है word, motivated को भी spur बोलते है, ठीक है, तो on the spur of the moment, मतलब बिना सोचे समझे, कि अचानक से, जब कोई आदमी बहुती, suddenly, बिना किसी planning के कोई चीज़ करता है, कि एक time पे, एक moment में वो spur हो गया, मतलब एक moment के लिए motivated हो गया, पर आगे नहीं, ठीक है, वो घोडा है, उसको एक बार उस object से encourage कर दिया, लेकिन हमेशा के लिए नहीं, मतलब बिना कोई पहले तयारी के अचानक से act करना, ठीक है, तो acting impulsively without thinking, बिना सोचे समझे, suddenly, suddenly, without any previous preparation, क्या हो जाएगा, on the spur of the moment, यह देखू, ततकाल, occurring or done without advanced preparation or deliberation, extemporaneous, extemporary तो आप जानते होंगे, जो speech के लिए use करते है, ततकाल, on the spur of the moment, she decided to enter the race that he had come to watch, जो वो रेस देखने आया था, वहाँ पर उसने उस moment में decide कर लिया, कि मैं इस रेस में दोडूंगा, मतलब पहले तो वो सिरफ रेस देखने आया था, फिर वो दोडने, उसी रेस में वो दोडने भी लग गया, clear? तो on the spur of the moment क्या हो जाएगा, बिना किसी पहले तैयारी के, अचानक से act करना impulsively on the spur of the moment. The threat of the pandemic, it is not just a cry in the wilderness, कि जो threat है, ठीक है, किसकी pandemic, pandemic जैसे कोरोना अभी pandemic बन गया है, ठीक है, तो वो क्या है, वो जो से cry in the wilderness नहीं है, क्या होगा, cry in the wilderness, wilderness बना है wild, wild जंगल, जंगल से ही, जंगल जैसी जगह है, जहां पर फसल नहीं उग सकती है, जो जंगली है, वो जंगल जैसी उसके लिए क्या आएगा wilderness, तो वहां पर अगर कोई भी आवाज देगा, किसी भी चीज के लिए, वहां पर चिलाएगा, रोएगा, तो उसकी आवाज किसी को भी नहीं सुनेगी, तो वो जो आवाज है, वो जो बात है, वो क्या है, cry in the wilderness है जैसे हम बोलते हैं कि इसको में कुछ भी बोलो, कोई फाइदा नहीं है, कोई attention देने वाला नहीं है, जैसे हिंदी में बोलते हैं, कि भैंस, बीन बजानी है, वो भैंस के आगे, तो भैंस के आगे बीन बजाने से कोई फाइदा नहीं है, तो actual में इसका सही meaning, जो हिंदी से अगर हम देखें तो cry in wilderness क्या होता है भैस के आगे बीन बजाना ठीक है तो क्या हो जाएगा an unheeded warning heed का मतलब क्या होता है student ध्यान देना attention देना care देना notice करना ठीक है जिसको कोई notice ही नहीं करें ऐसी warning जिसको कोई क्या होता है बताओ lively and energetic कहानी क्या है कहानी यह है कि बीन्स अगर हम बोले देशी बाशा में चने बोल सकते है घोड़ों को पहले फूड के रूप में चने खिलाए जाते थे ऐसा माना जाता था कि जितना ज्यादा चने खाएगा इतने ज्यादा बीन्स खाएगा वह उतना ही energetic होगा ठीक है तो वहीं से क्या बन गया full of beans क्या हुआ lively और energetic ठीक है अभी modern theory यह बोल रही है बीन्स के लिए कि जो कॉफी बीन्स होते हैं कॉफी बीन्स को यहां से रिलेट किया गया है क्योंकि कॉफी बीन्स कॉफी पीने से हमें क्या होता है lively महसूस होता है तो वो भी एक theory है clear तो दोनों आप याद रख सकते हैं cry my eyes out यह तो समझ में आ रहा है cry my eyes out मतलब रो रो के आंखे बाहर आ जाना याने बहुत ज्यादा रोना weep bitterly बहुत ज्यादा रोना ठीक है तो I was able to कि मेरी आंखे बाहर आ गए ऐसा नहीं होगा ठीक है bark of the wrong tree मतलब गलत गलत to be wrong about something किसी चीज़ के लिए गलत होना इसका भी origin है जैसे देखो bark मतलब पेड की चाल भी होती है bark मतलब चीखना जो डोग है यह मालो ट्री है यहाँ पर नीचे कुत्ता है और यहाँ पर यह एक ट्री है ठीक है बिली जो म्याउ है जो कैट है वो यहाँ है लेकिन जो डोग है वो इस इस ट्री के उपर भोक रहा है तो ऐसी situation से यह word idiom बना है bark up the wrong tree तो गलत ट्री के उपर यह चला रहा है तो यह नहीं होगा ran out of stream अब अचानक से suddenly निकल जाना अभी किसी काम को कर रहे हो stream में हो अचानक से उस stream को छोड़ दिया निकल गए run out of stream होता है तो I was able to run out of stream नहीं यह तो नहीं हो सकता तो क्या होगा right answer होगा wrap my head around it मतलब कोई चीज जो मुश्किल लग रही थी ठीक है फिर भी उसको समझने में मैं काम्याब हो गया इसमें यह बोला गया कि final paper को करना बहुत ही difficult task लग रहा था लेकिन फिर भी मैंने last May मैं इसको कर पाया factory owners are protesting because they think that the government has filling the blank of plastic manufacturing companies by closing their factories in big city made no bones to hesitate नहीं हो ना अपनी बात को कहने में वह होता है made no bones तो नहीं होगा ठीक है नहीं होगा made no bones अपसेट the apple cart क्यों होगा यह देखो जो विचारा apple बेचने वाला था उस अराम से अपनी रेडी पे apple बेच रहा था apple उसने लगा रखे थे अराम से apple sale कर रहा था अचानक से कोई ट्रक वाला कोई भी आया और उसके सारे apple जो है वो गिरा दिये याने के बिचारे को क्या हो गई क्या हो गया इसको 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 आदमी को क्या हो गई है बहुत जादा बहुत जादा परिशानी हो गई है ठीक है किसी के प्लान को स्पोइल कर देना किसी के प्लान को स्पोइल कर देना खराब कर देना क्या होता है अपसेट द में आया हर यह में to a new house जूस्त आ मंथ बारिड keeping गार्डनिंग प्लांट्स लोक्त क्या होती है उनके हाथ किया हते है how do Ellia green ? उनके हाथ कैसे लगेंगे हमेशा ग्रerta इंगे और इसको WILL been Jamie ग्रीन थम भी आ जाए तो भी इस पर confused मत हो ना ग्रीन थम और ग्रीन फिंगर दोनों सेम है ठीक है क्या होता है बागवानी में निपुन होना ठीक है दा एबिलिटी तूप मेक प्लांट्स ग्रो माई मॉम कैन कीप एनी प्लांट अलाइव इवन वन्स दे आधा आ हैं नियरल लंगडो के चलता है ठीक है तो जैसे ही जब हमारे क्रैंप अते हैं अग्डम से पर इसे हो जाता है हुल बेसबोल से ही आया है तो उनमें इस तरह के क्राम्प आते थे तब उसको बोलते थे कि यार तु तो चार्ली होर्स की तरह चल रहा है ठीक है यहां देखो क्रैंप यह जनरली इस पाइट में आता है बॉड़ी के कई बार यहां पर भी आ जाता है I just got a Charlie horse in my leg just got a Charlie horse मतलब मुझे क्या आगया at the drop of a hat में देखो इसका जो origin है वो इस तरह से है कि किसी भी fight या किसी race को start करने से पहले जो hat होती थी उसको गिराते थे तो जो hat गिरती थी वो एक signal होता था कि अब वो race क्या हो गई है fight क्या है start कर देनी है तो तुरंत उसके बाद में क्या हो जाए दोगी वो चीज स्टार्ट हो जाएगी इसके लिए आंसर हो जाएगा instantly instantly instantly